हाँ जी, गुद मॉनिंग, स्टार्ट करते हैं इंकम टाक्स को, जीस्ट हमने टोटली कम्प्लीट कर लिया है, जल्दी साब को एक बार बाइपर्गेशन दिखा देता हूँ, कि कितने माक्स का क्या होता है, आपके सिलिबस के अंदर, and then we'll start with income tax, देखेजी, टाक्सेशन, जो इंकम टाक्स की, इसको कैसे कवर करने वाले हैं, पूरो का पूरा 1200 पेज़स का मोडियूल है, इसको मैंने कनवर्ट कर दिया है, 238 पेज़स के अंदर, जिन में होगा क्या, इतना कैसे कम कर दिया गया है, ऐसे क्या काट दिया मैंने, क्या मैंने font size को छोटा करा है, नहीं, proper पर font size है, यहाँ पर आपको देखने को मिल भी रहा, यही books आपके पास बहुच भी गई होंगी, यहाँ पर font size में बिल्कुल भी cut down नहीं करा गया है, चीजों को cluttered नहीं बनाया गया है, अच्छा खासा space है, सारी चीज़े properly laid down है, बस questions को हटा दिया गया है, क्यों? क्योंकि questions की practice directly, ICA के study mat से मैं आपको करवाऊंगा, इससे आपका confidence भी बनेगा कि class में आपको जो भी बढ़ाया चारा है, उसमें coverage अच्छी हो रही है, और आपको यह भी लगएगा कि आपने सारे के-सारे questions कर लिया, ICA के material से, उससे भी अलग level का confidence ने कलके आता है, तो सी वज़े से इससे हम directly questions की practice करेंगे, और एक और चीज होती है, paper से कर आप date पहले की बात करते हैं, तो 1.5 days मिलते हैं, आपको पूरा का-पूरा syllabus revise करने के लिए, उस time पे questions आपको read नहीं करने होते, तो अगर आपको मैं यहीं से पढ़ाऊंगा, तो आपको बार बार pages flip करने पड़ेंग बगेर बगेर, तो यहां से आप सारी चीज़े पढ़ेंगे, मेरे साथ class के अंदर हर चीज की बीचे logic बताऊंगा, जैसे हमने GST में discuss करा था, चीज़े को learn करने की techniques, वो भी आपको कुछ जगवा पर बताई जाएगी, सारी चीज़े अच्छे से समझेगा, learn करेगा, और महनत आपकी बहुत ज़्यादा असान हो जाएगी, क्योंकि आपको सीधा पहली बार में ही section को पढ़ते बढ़ते उसका best version बता दिया जाएगा, कि इसको आपको इस तरीके से पढ़ना है, इस तरीके से interpret करना है, चीज़ों की बीचे logic यह है, उन चीज़ों में आपकी महनत अभी भी लगानी पड़ेगी, और वो अगर आप लगा देते हैं, कोई भी mark नहीं है, कोई भी rank नहीं है, जो कि आप अचीव नहीं कर पाएंगे, इतना अपने उपर confidence रखिए और मुझ पे भी रखिएगा, तर चली, income tax को चालू करते हैं, यहां से चालू करने वाले हैं with this, chapter number one, overview of income tax law, यह comparatively आपका income tax की जगर आप बात करते हैं, तो double निकल के आता है size में, GST से, और marks की बात करते हैं, तो सब 1.5 times निकल के आते हैं, यह 40 का था, यह 60 का था, इसे लिए सबसे पहले में आपको यह कवर करवा दिया, ताकि छोट इसी जो भी चीज थी, इसको बड़ी असान हो जाती है, तो यहां से consume करना शुरू करेगा पूरे के पूरी इंकम टाक्स को, this is the latest patch which is going on for May 21 and November 21 attempts, तो जो material है, पूरा amended है उसे साब से, चलिजी, स्टार्ट करते हैं इस पूरी के पूरी जर्नी को, Chapter No.1, Overview of Income Tax Law, सबसे पहले जानते हैं, इंकम टाक्स के बारे में कुछ छोटी मोटी चीज़ है, कुछ basics, जो कि जानने के बाद हम आगे बढ़ पाएंगे, पहली चीज, इन टाक्स लेवी क्यों करने पड़ते हैं, सरकार लेती क्यों हैं, हमसे टाक्स, इनको किसले of the society, like defense, education, healthcare, infrastructure बगएरा बगएरा, और इस सारी ही खर्चे करने के लिए, चाहे आप education की बात करिए, government schools चलाया जाते हैं, खर्चा हमेशा जादा निकल के आता है, revenue से, क्यों, फीस कितनी होती है, 1 रुपे, 2 रुपे, 10 रुपे, 100 रुपे, इतनी निकल के आती है, महीने की क्या उतना में खर्चा निकल जाएगा, school के infrastructure गा, teachers की बीस का बगएरा बगएरा, नहीं निकल पाएगा, तो सरकार को subsidize करना पड़ता है, अपने पैसे से, और वो अपना पैसे सरकार के पास आएगा, कहां से, लोगों से आएगा, कैसे, taxes के थू, profits के थू, बगएरा तो उस case में, ये सारी services provide करने के लिए, जोकि सरकार का खर्चा होता है, common welfare का expenditure है, लोगों के welfare के expenditure है, उसके लिए सरकार को पैसे की जरुद पड़ेगे, और taxes आज के ताइम पर अगर आब बात करते हैं, तो these are one of the major sources of revenue for the government, उनकी अपनी entities भी हैं, जासे वो profit कमा के कमा सकती ह पैसे, but mostly government की entities profit making नहीं होती, तो वो taxes भी depend करते हैं अपने revenue उजाने के लिए, ताकि वो खर्चे कर पाएं, जहां पर भी उनको खर्चे करने पड़ते हैं, 20 लाख करोड से जादा की collection होती है सरकार को taxes के नाम पे हर साल, ठीक है जी, अब ये तो समझ गए इनकी जरूरत क्य आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि ये भी आपने पड़ा नहीं है ना, इसके बारे में, तो मैं आपको theoretically चीज़े बताऊंगा, मजा आएगा नहीं, तो क्यूं बढ़े उस चीज़ को इस तरीके से, जिसमें मजा ना है, अभी इसको pending करते हैं, जैसे हि मैं पूरा syllabus complete करव होंगा, ताकि मैं भी ना भूल जाओं, उसको मैं भी लिखतार होंगा, और end में सारी के सारी चीज़े आपकी complete करवाती जाएंगी, अचे कोई चीज धियान रखिएगा, कुछ students हो सकते हैं, जिन्होंने सिर्फ income tax के lectures लिया हों, तो आप GST का lecture number 1, online एक बाज जाके देख ल इसके अंदर भी follow करिएगा, वो सारी की सारी चीज़े आपकी class अच्छे से होने वाली है, classes से ना दिमाग में एक impression आ ले जाता है, हमको सब कुछ आ जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है, आपको खुद की भी मेहनत करनी पड़ेगी, तब ही जाके चीज़े समझ आएंगी, मैं गाड़ी चला रहा था, और मेरे को हवलदार ने रोक लिया, उसने बोला भाई साब, आपना गाड़ी के स्टेरिंग पे एक हाथ रखके गाड़ी को चला रहते है, दोनों हाथ रखने चाहिए थे, निकालो 5000 रुप्य का चलान, मैं क्या बोलूँगा, ओ भाई, कहां प पूछा जिसको आप income tax देते आ रहे हैं, कि तुम्हार पास power कहां से income tax collect करने की, जिस बेकुछ तुमने बोल दिया income का 30% तुम्हें tax की तरह देना पड़ेगा, तो मैं क्यों दूँ, power कहां से आई तुम्हार पास, तो सरकार को जब भी आप एक question पूछेंगे, तुम्हार कहां से आई, वो आपको दिखाएंगे एक सुनहरा सा document जिसको बोला जाता है constitution, constitution के अंदर power आती है किसी भी सरकार के पास, चाहे central government के पास, चाहे state government के पास, कोई भी काम करने के लिए जब आप power की बात करते हैं, तो इस document से आती है, और इस document के, अगर आप इस article को देखते ह by authority of law, यानि कि उपर मैंने आपको लिखा short में, law needs to be framed to do so, यानि कि आप income tax करना चाते हैं, किसी भी इनसान से, और कोई भी type का tax करना चाते हैं, किसी भी काम पे, पहले आपको law बनाना पड़ेगा, कोई ने कोई act pass करना पड़ेगा, जब आप वो कर देते हैं, and authority होने के बा करी गई है, इसी यान भी JST में दे रखा है, इसी चीज़ को module के अंदर, and income tax के module में, वहाँ पे भी starting में आपको same चीज़ दे रखी है, क्योंकि दोनों को लगाने की power अलग-अलग तरीके से निकल के आती है, पड़ते हैं, 7th schedule to the article 246 of the constitution of India, यहाँ पे देखिए अलग-अल इसमें तीन लिस्स निकल के आती है, which enumerate the matters on which parliament and the state legislatures have authority to make laws, parliament का मतलब क्या होता है, तीन चीज़े मिला के हमारा parliament बनता है, मैंने लिखके बताया आपको, यहाँ पे देखिए, लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, प्रेजिदेंट, तीनों मिल ली चलते हैं, state के अंदर, similar काम होते हैं, जैसे के इनके होते हैं, वैसे ही states के अंदर, उनके same काम निकल के आते हैं, तो उनको तीनों को मिला के बुला जाता है, state legislature, तो आपको यह वाले जो है, 7th schedule to the article do 46 of the constitution of India, उसके अंदर तीन list निकल के आती हैं, जो की बताती है, कौन स काम होगर respect में, state को right होने वाला है, कोई भी act बनाने का, और जिस काम के लिए, जिसको right दिया गया है, वो ही act बना सकता है, कोई और इंसान, वो आपके पास authority हुए बना, गराप act बना देंगे, इसे को मननी की जरूरत होगी, नहीं होगी, example दूँगा, पहले इसको पढ़ देखे, list in the 7th schedule, कॉंसर 7th schedule, जो कि article 246 के अंदर contained है, तीन list आएंगी, union list, state list and concurrent list, यहां पे क्या होगा, नाम से बता चल रहा है, union का मतलब क्या होता है, central government, parliament के पास होगी exclusive power to make laws on the matters, जो भी contained होंगे, इस वाली list के अंदर, यान कि यहां पे अगर हमने कोई भी चीज़ दी जाएगी और वो भी कैसी exclusive, state legislature has the exclusive power to make laws on the matters, जो भी contained होंगे, इस वाली list के अंदर, अब आती है, तीसरी concurrent list, नाम से के बता चल रहा है, दोनों ही बना पाएंगे, concurrent मतलब दो चीज़ जब collide करती है, साथ में आती है, both the parliament and the state legislature can make laws on the matters contained in this list, अब पता नहीं आपकी दिमाग में question आया नहीं है, मेरे दिमाग में तो आ रहा है, और आपकी दिमाग में आने से पहले, मैं clarify कर देता हूँ, दिमाग में question आया का सर, यहां पर जो भी काम आया, मानलों उस पर parliament ने भी law बना दिया, और state legislature उसने भी law बना दिया, और conflict निकल के आ गया, central government कहती है, इस काम को आपको ऐसे करना होगा, अपना आग बना के, और state government opposite काम बोल देती है, दोनों opposite क्यों बोल रहे है, दोनों भीड़ते हैं इक दूसरे से, center में BJ भी बैठी है, state में लेटे से आप बैठी है, तो दोनों ने ही conflicting चीज़े बोल दी है, लोगों को किसकी बात माननी होगी, एक इ हैं और आपको ग्यान देता जा dug, आपको क्यान देता जाओँगा, अपकी curiosity मेटाने के लिए, आपको आपको के लिए, सिर्षी बैठी हरा, उसे की बात इस् assault का मानी पुट नहीं है, और को भी मत देता जाओंगा, आपकी curiosity मिटाने के लिए, आप questions भी बूछेंगे, syllabus से बाहर के पूछेंगे, बिल्कुल solve करूँगा, लेकिन material के इंदर नहीं दूँगा, because material के इंदर आपको वो ही चीजे मिलनी चाहिए, जो कि आपको learn करके जानी है, मैं आपको necessarily आपकी knowledge बढ़ाने के ल देखिए, entry number 82, entry मतलब यही जो list के अंदर matters आते हैं, उनको entries में divide करा गया है, अगर आप entry number 82 देखते हैं कि इसकी union list की, तो इस union list की entry number 82 ने parliament को power दी है, कौन सी power, power to make laws on taxes on income other than agricultural income, यानि कि इस income को छोड़ दीजेगा, इसको बख़ दीजेगा, इसके लावा जितनी भी income निकल के आती है, किसी भी इनसान की, उस पे अगर आप tax लगाना चाते हैं, लगा सकते हैं, कौन लगा सकता है, पारलेमेंट लगा सकता है, क्यूं, यह matter आपकी entry number 82 of this list यहाँ पे contained है अब सोचे देखे, कल को, लेटर से, डेली गर्मेंट अपने legislature के इंदर, state legislature के अंदर, यह law पास कर देती है, कि डेली के जितने भी residents हैं, उनकी income पे हम बस 1% के rate पर tax लेना चाते हैं, दिक्कत हो रही हो COVID की वज़िसे, क्या ले पाएंगे, नहीं ले पाएंगे, उन्होंने अगर जतने भी matters हैं, उन पे सिर्क central government law बना सकती है, तुम बना ही नहीं सकते थे, अगर तुमने बना दिया, तो इस act को बोला जाता है, एक term होती है legal, ultra-wires, मतलब आपके पास power नहीं थी, power के beyond, power के आगे जाके आपने कोई ना कोई काम कर लिया है, जो कि लोगों को मानने क ज़रत नहीं है, क्यों constitution आपको power ही नहीं देता था, तो आप वो ही काम करीगा, जिनके respect में आपको काम करने की power दी गई है, center, आप वो ही काम करीगा, जिनके respect में आपको power दी गई है, और यहां पर जो भी काम निकल कि आता है, दोनों आपसी सहमती से law बना लीजेगा, same ची in the 7th schedule to the article 246 of the constitution of India, ऐसे भूल लिएगा, कि 3 idiots के चतुर आप ही लगे, यह ठीक है वई, तोती की तरह रटके बैठा है, अब यह छोटी से चीज़ रट नहीं पड़ेगी, इसमें कोई logic थोड़ी, कि entry number 82 के अंदर क्यों आया, लेकिन यह सारी चीजों के पीछे जो logic था, व फोर्थ रूल फॉलो करते रहिएगा, सारी चीज़े करते रहिएगा, क्लास के साथ-साथ चीज़े आपको learn भी हो जाएगी, और जैसे हमारा syllabus complete होगा, वो complete होते ही, मैं आपके test भी conduct करवा दूँगा, quizzes होंगे, MCQ quizzes होंगे, उसके साथ-साथ mock test होने वाला है, 100 marker, अलग-अ अगे बढ़ते हैं, हमने 2-3 चीज़ों की बात कर लिए, पहले दूसरी चीज, तुम्हार पास taxes collect करने की power कहां से रही है, अब बढ़ते हैं आगे towards the third point, components of the income tax law, यानि कि यहाँ पर आप term देख रहे हैं, उपर term थी income tax act, नीचे बात हो रही है, income tax law की, अगर आप इस term की ब समझने की कोशिश करिए, जिस भी word पे, मुझे आपका emphasis दलवाना था कि इस word को ध्यान से पढ़ना, इसको भूल मत जाना, यही पूरे paragraph की जान है, वहाँ पे मैं आपको markings करवाता था class में, और बोलता था यही words मां करना और कुश मां कर लेना, लेकिन जब आप income tax की बात कर रहेंगे, grammatically बात करते हैं, this is incorrect, बीच में accept को ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन मुझे यहाँ पे आपकी English नहीं सुधार नहीं, मुझे बस आपको बताना है कौन सी चीज़ आपको emphasis के साथ पढ़नी है, paper में आप ऐसे थोड़ी लिखेंगे, लेकिन पढ़ने के time पे आपक चीज़ों पर किया, आप ये mark करो, वो mark करो, सब कुछ already marked है, charge बने है, बने हुए है, जितनी महनत होनी थी material पर मैंने कर दी है, आपको छोटी सी महनत करनी है, चीज समझिये, learn करिये, paper में बैठिये, that's all that you need to do, लेकिन वो चीज़ देखे, आपको judiciously करनी ही पड़ेगी, नहीं तो marks नहीं आने वाले, अपने आप से नहीं आएंगे, चीज़े समझिये, learn करिये, questions की practice करिये, paper में बैठिये, और एक और चीज़ का ध्यान रखियेगा, आपको speed अच्छी होनी चाहिए, अगर speed अच्छी नहीं होगी, आपको सब कुछ आता होगा, 100 marks का paper अटेंट 70 marks का करेंगे, marks आएंगे कहां से, पूरे 100 marks का paper अटेंट भी करना है, speed भी अच्छी होनी चाहिए, वही मैं आपको बोड़ना, वह एक वीडियो देख लीजे, उस वीडियो के अंदर मैंने ऐसी multiple चीज़े mention कर रखी है, जो की गलतियो की तरह students कर जाते हैं, classes लेने के अलग-अलग documents बनाए क्यों है, मैं rules भी देखता हूँ, circular, notification, legal decision, जो भी court के निकल के आते हैं, act, सब कुछ पढ़ना पढ़ता है, सब कुछ इतने-इतने अलग-अलग documents पढ़ने पढ़ते हैं, सब मिला के बनता है income tax law, तो सारे documents जब मैं पढ़ूंगा, तभी मेरे को समझ अलग-अलग documents बनाए क्यों, क्या उसके बीचे कोई purpose है, बिल्कुल है, अब चाहूं तो मैं आपको सीधा बता सकता हूँ, act ये बोलता है, rule ये बोलता है, रट के चले जाओ, लेकिन मज़ा का आएगा, और हमें क्या करना है, हमें समझना है subject को, हमें बस रटना नहीं है, क अलग-अलग documents है, क्यों, समझना शुरू करिए, बहुत चांदा reason इसके बीच है, देखेजी, income tax act 1961, पहली बार कब enforce हुआ था, it came into force on 1st April 1962, यानि की अगले साल की पहली तारीक से, and इसके इंदे sections है, section 1 to section 298 and 14 schedules, मतलब, अगर आप act को खोल के देखेंगे, multiple sections देखने को मिल तो 1 to 298, multiple sections देखने को मिलेंगे, and जैसे ही sections खतम हो जाते हैं, कुछ schedules आते हैं, जो कि साथ में अगर आप पढ़ेंगे, आपको पता चलेगा, income tax law बोलता क्या है, ठीक है जी, सब पढ़ेंगे, syllabus के दौरान पढ़ेंगे, it is amended annually by the finance acts, and also by multiple other acts, like taxation laws amendment act, अब इसको समझने की को हर साल 5 मन्त के अंदर हमारा आता है प्यार सा एक document जिसको बॉला जाता है budget, जिसमें बताया जाता है, finance bill के बारे में हलस अला आता है, इसको finance bill क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये amendment करता है, changes लेके आता है, कि इसमें हमारे financial documents में financial सारे सारे statutes केंदर, statute मतलब act की बात हो भी है, और ये क्योंकि सिर्फ taxation laws केंदर change नहीं लेके आता है, बहुत सारे acts केंदर change लेके आता है, यसलिए इसको Taxation Laws Amendment Act नहीं बोला जाता, Finance Bill बोला जाता है, क्योंकि Finance Related Multiple Acts को अमेंड करता है, जिन में से एक Income Tax Act भी है, GST Act वो भी इसी से मेंड होता है, Customs Act वो भी इसी से मेंड होता है, Companies Act वो भी इस एमेंड होता है Multiple Acts साल में एक बार में यहाँ पेमेंड होते हैं 5 मत के इंदर पहले पेप के Last Day में हुआ अगरते थे आज के टाइम पे First Date पे होते है ठीक है जी वो सारी चीज़ आपको लेरन करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन क्या लेरन करने की ज़रूरत है क्या दमाग में डलना है अब भी बताने वाला हूँ मैंने उकको बताया था ना कोई भी चीज़ को Act बनने के लिए कोई भी Law पास करने के लिए आपको अगर Parliament को वो Law पास करना है तो तीनों ही जो भी प्रपोस करेगा किसी भी डॉक्यमेंट को कि मैं इसको पास करना चाता हूँ Act बनाना चाता हूँ जब तक वो Act नहीं बनता इसको बोला जाता है बिल वो यहां भी प्रपोस हो सकता है यहाँ भी हो सकता है, कब, कहाँ पे होता है, प्रपोस आपको जानने की ज़रुत नहीं है, वो Constitution की details में जैसे ही आप जाएंगे, तब पते चलेगा, और वो आपको जानने की ज़रुत नहीं है, आपके syllabus का समझ लेगा, नहीं तो, वैसे ही अपनी पार्टी की मेंबर्स को देखके, यस या नो, वोट कर देगा, तो चो भी होने वाला है, यहाँ पर वोटिंग होगी, पहले चर्चा होगी, डॉक्यमेंट पर उसके बाद वोटिंग होने वाली है, अगर वोटिंग में मिजॉरिटी को मना नहीं करते, लेकिन यह भी एक स्टेज की तरह बनाई ज़रूर गई है, कि यहाँ पर अगर सिगनेचर नहीं लगेगा, प्रेजिटेंट का किसी भी बिल पे, वो आक्ट में कनवर्ट नहीं हो पाएगा, क्यों, यह भी पार्लेमेंट का ही पार्ट है, तो तीनों ही ज सिगनेचर लगने के बाद, वो ही डॉक्यमेंट कहलाएगा आक्ट, और जैसे ही वो आक्ट बन जाता है, वो आक्ट बन जाता है, और लोगों को मानना पड़ता है, प्रॉसस समझ में आ गया, दिमाग में बैठ गया, अब बढ़ते हैं आगे, अच्छे को चीज देखिए, ये पूरा प्रॉसस होने के लिए, होना क्या पड़ेगा, सारे MPs को साथ में बैठना पड़ेगा लोगसभा में, सारे MPs को साथ में बैठना पड़ेगा, राज्यसभा के अंदर, President का Signature आना होगा, क्या ये हरूस बैटते हैं, इन particular Assembly सके अंदर, साल में तीन चार बार करने होंगे क्या इतनी असानी से पास हो जाते हैं नहीं इस तीज को अपने दमाग में रखेगा समझने हम हेल्प करेगा कि अलग-अलग documents क्यों बनाये गए बढ़ते आंगे देखिए annual finance act हर साल आने वाला finance act finance bill क्या होता है दोनों houses of parliament यह पास करते हैं यानि कि यह दोनों पास करते हैं और उसके बाद and it receives the ascent of the president ascent मतलब हामी वो इंसान कहता है मेरे साब से यह भी convert होना चाहिए act के अंदर और अपना signature लगा प्रेजडेंट तीनों ही चीज़े होने के बाद क्या होती है यह bill act में convert हो जाता है यह सिर्फ finance bill की बात नहीं हो लिए किसी भी act की बात हो लिए किसी भी बिल की बात हो लिए हर एक के लिए same process चलता है it amends multiple acts including income tax act अगर आप finance bill की बात करते हैं जो कि हर साल आता है 5 मंत के अंदर यह multiple acts को अमेंट करता है जिन में से एक निकल के आता है income tax act ठीक है जी यह वहला जो पार्ट है के लिए यहां पर रेट पता चलता है उनके लिए यहां पर रेट पता चलता है वगयरा वगयरा मैं आपको रेट बता रहा हूंगा आपको यह नहीं पता टीडियस क्या होता है तो अभी समझ नहीं आएगा इसको भी हम पेंडिंग करते हैं page number 1.2 इसको भी करेंगे कब कोई sense ही नहीं बनती, आपको समझ नहीं आना बलग है कैसे finance act से जो कि मैंने आपको बताये कब आता है वेब मंत के अंदर आज कल फॉर्स वेब को आता है तो यहां पे finance bill proposed करा जाता है लोग सभा के अंदर उसके बाद वो राज्य सभा जाता है प्रेजडेंट के पास जाता है chartered accountants के लावा भी ठीक अभी सबको बताऊने सारी चीज़ों के बारे में आपकी लाइफ को एफेक्ट करने वाला है कोई दिक्कत नहीं हो उसमें आगे देखिए पहले तो income tax act को कैसे अमेंड करा जाता है finance act के दुरू लेकिन also by multiple other acts जैसे की taxation laws amendment act यह क्या बोल दिया गया समझे मैंने आपको बताया ना यह जो act है जो भी पास करा जाता है हर साल पेब मन्त के अंदर यह तो हमारी एक रीत है एक प्रथा है जो की चलते आ रहे एक custom है कि हर पेब मन्त के अंदर यह budget आने ही वाला है जिसमें multiple changes आएंगे multiple acts के अंदर कम changes हो स changes पास करेंगे नहीं रुका जा सकता मुझे अभी के अभी कोई ना कोई चेंज करना है या फिर माली जे एकॉनमी धर्ड़ा धर्ड किसी नगीसी तरीके से गिर रही है GDP बहुत जाद गिर रही है changes अभी के अभी करने होंगे November मन्त चल रहा है पर तक वेड नहीं करा जा सकत या फिर आप एक दम से emergency session बुलाते हैं या फिर ordinance के दुरू अलग-अलग तरीके होते हैं अगें फिर constitution में घुष जाओंगा कोशिश करके मुझे रोक लीजेगा अपने घर पर बैटे बैटे रोक लीजेगा जितना मैं constitution में घुषने लग जाओंगा I'll dive into quality जो कि आपको syllabus क पार्ट है नहीं आईएस के लोग पढ़ते हैं civil service की preparation करने वाले लोग पढ़ते हैं आपको पढ़ने की ज़रूरत भी है तो still मैं आपको कम से कम पढ़ा के ज्यादा से ज्यादा पढ़ा दूगा जो कि आपके syllabus को impact करता है आपको जानने की ज़रूरत है सो basically what is going to happen is मुझे साल के बीच में किसी भी particular date पे अगर changes लाने की ज़रूरत है तो मैं लेकि आउँगा लेकिन क्यूंकि अब जो मैं change लाने की बात कर रहा हूँ इस particular date पे यह सिर्फ taxation laws के अंदर change लेके आने वाला है अब जो भी मैं act pass करूँगा यहां पर उसका मैं नाम भ tax act को target कर रहा हूँ सारे acts को target नहीं कर रहा कि companies act भी change करूँगा customs भी change करूँगा income tax भी change करूँगा और बाकी अदर जो भी acts निकल के आते हैं उनको भी change करूँगा वो तो साल में एक बार करता हूँ और finance act के ध्रू करता हूँ यहां पर जब targeted taxation laws act को करा जा रहा है तो taxation laws के act को amend करने के लिए जो भी act बनाया जाता है साल के बीच में जो निकाला जाता है उसको बुला जाता है Taxation Laws Amendment Act ये हरसा नहीं आता लेकिन जब भी साल के बीच में ज़रुत पढ़ जाती है Tax Evasion करने के सरकार उनको रोकने के लिए amendment ला दी गई ताकि लोग Tax Evasion ना कर पाए और amendments 1961 से इस पटेलर Act में जो लाई जारी है वो कैसे लाई जाती है एक तो annually हर साल 5 मंत के अंदर Finance Act के थू लाई जाती है और उसके साथ-साथ कभी-कभी Taxation Laws Amendment आकि यह भी पास कर दिया जाता है जो कि साल के दौरान पास करा जाता है छोटी-छोटी चीज़े देख रहे हैं हल चीज के बीच लोजिक है इन का नाम ऐसा क्यों है इन का नाम ऐसा क्यों है बगएरा बगएरा बस logic जानने की बीचे आपकी इच्छा होने चीज़े की मुझे logic जानना है मेरा मन है यह नहीं की मुझे तो बस रटवा दो मैं सारी-सारी रट के चीज़े आगे बढ़ जाऊंगा रटने लग जाएंगे तो इतना सारा से लिप ऐसे CE course के अंदर रट नहीं पाएंगे और एक बस CE बन भी गए ना तो सामने वाले इंसान को समझा पाओगे ना ही खुद समझ पाओगे तो practice कैसे करोगे उसका पाइदा कैसे उठाओगे उस knowledge का जो की आपने consume करी है CE का certificate कीसी भी इंसान को ना तो काम दिला पाया है ना ही दिला पाएगा वो बस एक जरिया होगा job fetch करने का फिर business start करने का उसके बाद आपकी knowledge ही काम आईगी चाहे आप job में चले जाएं चाहे आप business में चले जाएं तो knowledge पे महनत नहीं करेंगे तो टंगाते रहो certificate जितने भी आपको दिवारों पे टंगाने है पायदा कुछ नहीं होने वाला on certificates का because at the end of the day knowledge matter करती है तो उस पे काम करिए मेहनत करिए और अभी तो आपने start करिए journey CE intermediate level पे taxation पढ़ने की जितने interest से पढ़ेंगे जितने logic के साथ चीज़े पढ़ेंगे उतना ही मजा आने लग चाएगा कल को मन करेगा इसमें career बनाने का ये नहीं हो गए यार्स ये बन गए लेकिन कोई भी subject समझ ही नहीं आया पसंद ही नहीं आया आप कुछ औरी काम रूमते हैं वो नहीं होने वाला चली जी आगे बढ़ते तो ये दोनों चीज़ों के बारे में हमने बात कर ली अब हम जाने वाले हैं किसके बारे में income tax rules के बारे में जानने वाले है income tax rules 1962 में पास करे गए थे कौन निकालती है क्यों निकालती है वगएर वगएर डिस्कस करते हैं CBDT यानि की Central Board of Direct Access घख लीचे Direct लीचे लीचे खियर रावा रिक्त की जगा यह देखे एक body बनाएगी इस सरकार के द्वारा क्यों बनाएगी समझने की कोशिश करिए सरकार ने कहा MPs ने specifically कहा कि भाई सब हम law तो चलो बना देंगे IAS या बागी सारे जो भी knowledgeable officers है उनसे जान की कि कौन से tax के law बनाने की ज़र होता है क्या provision बनाना है बगेरा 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 बिल पास करेंगे बिल को सब जगाओ पे पास करवा के act बना देंगे लोगों को मानना पड़ेगा आपको indirect taxes के लिए बताया था ना एक board होता था Central Board of Indirect Taxes and Customs CBIC उसी के parallel direct taxes के लिए board बनाया गया है CBDT तो इसमें क्या होंगे इसमें professionals बैठे होंगे जो की daily basis पे administration के लिए income tax act को implement करने के लिए जो भी चीजों की requirement होंगी वो चीज़े निकालते रहेंगे कहाँ पे rules के अंतर और उन rules को collectively के अब बोल हो जाएगा income tax rules 1962 जो की again act की तरह meant होते चाहेंगे daily basis पे monthly basis पे जब भी जो भी ज़रुत पड़ीगी कर देंगे तो यह body उस purpose के लिए बनाई की पढ़ते हैं इसके बारे में CBDT is empowered to make rules for the proper administration of the income tax act these rules जो भी यह बनाती है can not take away the provisions of the act nor whittle down its effect again ICI के छोटे शेशी धरूर दुबारे काम करने लग गए टेड मेरे words यूज करने लग गए tension मत लिएगा मैं आपको बताऊंगा इसका मतलब क्या है so basically example लेके बताता हूँ आपको बोला जारे मालीज इंकम tax act में बोला गया है कि किसी भी इंसाने कोई भी बिजनस से इंकम कमाई है तो उसको हम 40% की रेट पर टाक्स करेंगे CBDT कल को रूल बना कि यह नहीं बोल सकती कि बिजनस से इंकम कमाई है कोई दिक्कत नहीं है बोल सकते हो, खुद भी कुछ उल्टा बोलने लगा है अगर तुम कोई भी conflict अगर निकल के आगया है rules में and act में, किस की माने जाए कि act की क्योंकि act उपर आता है, क्यों MPs, CBDT के जो भी officials होते हैं उनके उपर आते हैं power wise, अकल के हिसाब से नहीं तो यहां पर बोला गया CBDT, जो भी rules बनाती है, they can not take away the provisions of the act यानि कि act में जो भी provide कर रखा है, वो ही लोगों को मानना पड़ेगा rule में कोई भी conflicting चीज़ बोल दी, तो it will not be applicable similarly, you cannot whittle down the effect of any act मतलब, act के अंदर हमने बोल रखा था, आपकी income को 40% के rate पर tax करा जाएगा आपने यह नहीं बोला कि tax करा ही नहीं जाएगा, आपने यह बोल दिया 40% नहीं, 20% के rate पर tax करा जाएगा अपर तुमको इतनी power दी किसने, यह तो बताओ हमने अगर act में बोल दिया है, 40% के rate पर tax करना है तो तुम कौन होते होए बोलने वाले कि नहीं, 40% के rate पर tax दे देना तो हमारे पास इतनी power नहीं है in short, act में हमने जो भी काम बोल रखा होगा जो कि हम कैसे बोलते हैं, हम ऐसे बोलते हैं और rules में बता रखा होगा, यह चीज़ कैसे होने वाली है example के तोर पर, act में आपको लिखा मिलेगा कि आपने जो भी income कमाई है, उसके लिए आपको return file करनी पड़ेगी in prescribed form तो जो भी आपको form use करना पड़ता है कि form 1, form 2, form 3 यह वाला form in logo को use करना है वो सरकार नहीं बताती हैं, MPs नहीं बताते हैं वो कहते हैं, CBDT तुम्हें बता देगी कैसे? हमने act में लिख दिया, तुम्हे return file करनी पड़ेगी एक document file करना पड़ेगा, जिसमें तुम बताओगे तुमने कितनी income साल में कमाई, कैसे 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 उस पर tax कितना दिया है वगेरा वगेरा, लेकिन कौन सा form number तुम्हारे लिए होने वाला है वो CBDT बता देगी, और उनको हमने power देदी है, कैसे? Act में लिखके कि ये चीज प्रिस्क्राइब कर देगे उनके पास power आई, वो power को use करके क्या गरेंगे रूल्स मनाएंगे और रूल्स में बता देगे कौन सा form यूज करा जाएगा, कौन से return file करने के लिए तो ये power इनको देदी गई, दो reasons rules बनाने के सबसे पहला हम सारे चोटे-चोटे काम नहीं देख सकते, act में provide नहीं कर सकते, दूसरा reason rules बनाने का ये जो rules होते हैं, ये notification की तुरू pass करे जा सकते हैं, act की तरह इतना लंबा rigorous process नहीं होता, लोग सभा में pass करो, राज्य सभा में pass करो, President का signature डलबाओ, नहीं, छोटी सी notification online डालनी है, डालते ही rules आपके applicable हो जाते हैं, क्यूं? छोटी-मोटी चीज़े आती हैं, बड़ी चीज़े नहीं आती है, administration की छोटी-मोटी चीज़े आती हैं, तो इनको pass करने के लिए process जादा लंबा नहीं है, और ये daily basis पर administration के लिए कुछ ना कुछ आपको pass करते रहना पड़ेगा, तो अगर इसके लिए बोल दिया गया CBDT को तुम्हे wait करना पड़ेगा कि हमारा session हो, तो CBD क्या करेगी, भाई हम काम नहीं कर सकते, क्योंकि तुम तो तीन मेने में एक बार बैठते हो, और तीन मेने में एक बार दिखते हो, हम तक तक wait करते रहेंगे, और सरकासरा जो administration के लिए requirement थी, कोई भी changes लाने की बहुत देर हो चुकी होगी, पूरा process हेल जाएगा, तो सरकार ने बोला तुम्हे जो भी changes लाने हैं, बिंदास लेके आओ, rules pass करने का तरीका क्या होगा, notifications pass करके, वो bg's मैंने नीचे लिख रखी है, आपको कई लिखने की जरूरत नहीं है, तो आगे पढ़ते हैं, अभी तक हमने तीन चीज़ा पढ़ी है, income tax act जो की 1961 में pass करा गया था, तब से अभी तक हम इंड करा गया है multiple times, annual finance act जो की annually आता है, हर साल आता है, income tax rules जो की 1962 में पहली बार आय था, अभी तक कापी बार हम इंड कर चुके हैं, सरकार हम इंड कर चुकी है, next हम दिखने वाले हैं, circulars notifications यह भी आपको पढ़ने पढ़ेंगे, तब ही आपको समझाएगा income tax के provisions आज के टाइम पर क्या है, prevailing provisions क्या है, तो इसमें circular notifications, दोनों की बात होगी, circular की यहां पर बात कर लेते हैं, notifications की यहां पर बात कर लेते हैं, circulars जो होते हैं, कौन इशू करते हैं, they are issued by CBTT, यही इशू करती है, Central Board of Direct Taxes इशू करती है, किस चीज के लिए, to guide the assesses, assesses में तब taxpayers की बात हो दिए, Income Tax Act में multiple times आपको यह word देखने को मिलेगा, और इसका मतलब क्या होने वादा है, taxpayers, GST में यह word मत use करिएगा, वहां पर assesses कोई भी term नहीं है, वहां पर आपको taxpayer यही term यही term यूज करनी है, लेकिन यहां पर assesses यह term यूज करी जाती है, मतलब दोनों का exactly same है, आपको इंटरपेट नहीं करना आ रहा, हम यही चीज़ बोलनी थी जो भी हमने बोली है, लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है, यहां पर बोला क्या गया है, तो वह समझाने के लिए clarifications निकाली जाती है, पूरी industry बोलेगी कि हम compliance करना चाते है, हमें कोई दिखकत नहीं है, लेकिन समझता है, तुमने बोल किया दिया, तो मैं खुद को समझा रहा है, तुमने क्या लिख दिया, तो इसमें सरकार क्या बोल सकती है, कोई दिखकत नहीं है, हम CBDD के थुरू, clarification निकलवाके, circular के थुरू, इस particular provision की compliance आपको करनी के ऐसे है, तो कुछ कीसे में circulars इनकामोगल इशू करे जाते हैं, कैसे इशू करे जाते हैं, practically देखने बाले हम course के अंदर, multiple circulars में आपको read कर वाऊंगा, समझ आएगा कभ इशू करे जाते हैं, क्यों करे जाते हैं, उपर-उपर से मैं आपको यहां पर बता गीती है, अब बात करते हैं, binding होते हैं, लोगों पर यहां पर नहीं होते हैं, तो देखिए, department is bound by the circulars, but the SSE is not, मतलब, कोई भी चीज मान लीजे, यहां पर एक paragraph हमने बताया था कि ऐसे interpret करना है, ठीक है, मैं ऐसे interpret करके ऐसे compliance करने लग जाता हूँ, कल को income tax officer बोलता है, आपने गलत interpretation बढ़ ली, हमारा जो circular था, वो गलत बोलता था, यह interpretation नहीं होनी चाहिए, तो SSE क्या बोलेगा, taxpayer क्या बोलेगा, अपर तुम कुछ सोच लो बैटके, तुमारे department की ही circular ने बोला था यह interpretation होनी चाहिए, और department का इंसान ही मेरे को अपतंग कर रहा है यह बोलके कि वो interpretation गलत थी, मेरे सबसे कोई और interpretation होनी चाहिए, तो तुम बैठके अपने आप में सोच लो कि ऐसे तो मैं खेलने नहीं वाला, अगर तुम ऐसे करोगे तो यह cheating होगी, मैं गेम नहीं खेलने वाला, तो सरकार क्या बोलती है, अगर सरकार नहीं कोई circular निकाला है, कोई ने कोई interpretation बताई है, किसी भी चीज़ की, तो वो चीज़ department को तो माननने ही पड़ेगी, कोई भी officer आपको यह नहीं बोल सकता, यह तो interpretation गलत थी, क्यूँ आपके ही department ने यह circular निकाला था, लेकिन अगर act में कोई चीज़ की interpretation देने के लिए department ने, CVDT ने एक interpretation निकाल दी, कि हमारे साबसे यह interpretation होनी चाहिए, आपको सही नहीं लगती, क्या आप court में जाके challenge कर सकते हैं उस interpretation को, मेरे साबसे तुमने गलत बोल दिया है, यह interpretation बनती नहीं है, act में MPs ने कुछ औरी बोला था, क्या आप ऐसा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्यूँ circular आपने नहीं निकाला है, तो circular में अगर आपको लगता है, कोई गलत interpretation हो गई है, आप उल्टा काम करीए, कोई दिक्कत नहीं है, court में आपको जाना पड़ेगा, court में जाके लड़ना पड़ेगा department से, लेकिन अगर court को भी लगा आपका stand सही है, आप जीट सकते हैं, आपके पास court में लड़ने की option होती है, लेकिन department court में नहीं जा सकता, वो ये नहीं बोल सकता, मेरे साब से यहाँ पर गलत interpretation ले ली भी है, क्यों अपे तेरे department नहीं बोला है, ये interpretation होने चीए, तू बहस नहीं कर सकता, तू bound है circular से, हम bound नहीं है, tax base bound नहीं है, तो ये चीज न है, और उस पर interest पे कर रहा होता है, मालीजे ये इनसान है, यहाँ पर borrower है, और यहाँ पर कौन है, lender है, तो lender क्या करता है, ये पैसा देता है, और ये क्या करता है, बद्दे में पैसे के साथ-साथ interest भी वापस करता है, तो यहाँ पर income कौन कमाएगा, ये कमाएगा, सरकार कुछ cases में section में लिखके बोल देगी कि अगर इस इंसान ने, किसी भी notified इंसान ने interest की income कमाई है तो उसकी income बे हम tax collect नहीं करने वाले क्यों? incentivize करने के लिए कि तुम पैसा दो इस इंसान को दो, हम तुमें incentive देगे interest पे tax collect नहीं करेंगे तो language act में क्या use करी गई है? अगर किसी भी notified इंसान ने कोई भी पैसा lend करा है, हम interest पे tax नहीं collect करने वाले और सरकार ने ऐसा क्यों करा? act के अंदर ही नाम क्यों ने लिख दिया इंसान का? क्योंकि act के अंदर अगर तुम नाम लिख दोगे तो दिक्कत क्या हो जेगी? बार-बार तुमें act को ही amend करना पड़ेगा यह पूरा का पूरा पूरा लंबा process लगा के किसी भी नए इंसान को exempt करने के लिए या फिर किसी भी पुराने इंसान से exemption छीनने के लिए और daily basis पे हो सकता है आप नए लोगों को exempt करना चाहें या फिर पूराने लोगों को हटाना चाहें तो बार-बार आपको यह पूरा process लगाना पड़ेगा act को change करने लिए simple सा तरीका है act में लिख दो कोई भी notified इंसान जो भी होगा उस इंसान को यह फायदा मिल जाएगा क्या आपकी interest income will not be subject to income tax अब आपको क्या करना है अब आपको बस notification निकाल ली है जो की रात और रात निकाली जा सकती है central government के तोरा बस online update करनी है यह पूरा process करने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ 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 टीनों से भास करवाओ तो कितना असान हो गया मेरे लिए अब मैं रात और रात किसी इंसान की interest income को exempt करना चाता हूँ notification निकालूँगा exempt कर दूँगा अटाना चाता हूँ exemption को notification निकालूँगा बोलूँगा आज से income exempt नहीं है कौन से चीज नोटिफिकेशन में लिखी जारी है more importantly क्यों लिखी जारी है सारी चीज़े act के अंदर क्यों नहीं भर दी गई हर चीज के बीचे reason है तो मैंने आपको example दिया practical की notifications के थूँ central government क्या कर सकती है act ये जो भी provisions हैं उनको effect दे सकती है जहां पर भी act में आपने लिखा है ये काम notification से होगा central government वो काम notification से कर सकती है similarly कुछ cases में notification CBDT ये भी issue करती है कब करती है क्यों करती है to make or amend the income tax rules आपको पता था न rules जब भी बनाए जाते हैं कैसे बनाए जाते हैं notification निकाल की कौन निकालती है CBDT निकालती है तो ये क्या करेगी कोई भी notification निकालेगी बोलेगी आज से ये वाला काम जो भी करने के लिए हमारे पास power थी क्योंकि act बोलता था ये वाला काम होगा prescribed तरीके से वो काम ऐसे होने वाला है administration आट की ऐसे होने वाली है कैसे हमने बोल दिया है notification निकाल के और notification निकालने के लिए भी लंबा process नहीं है चोटा सा process है तो आप कोई भी चीज़े कर notification निकाल के बोलते हैं ऐसे होने वाली है rule बना दिते हैं तो वो rule effective हो जाएगा क्यों CBTT ने notification निकाली है बनाए भी जा सकते हैं and amend भी करे जा सकते हैं change भी करे जा सकते हैं उसके लिए notifications ये निकालती है and act के provisions को effect देने के लिए कभी-कभी notifications निकाली जाती है CG के तवारा कौन सी notifications practical issue करी गई है कौन से rules बनाए गए हैं सब पढ़ने वाले हैं chapter 1 में बस आपको धाचा बताया जा रहा है structure बताया जा रहा है कि बाई सब ये सारे documents आपको देखने को मैं लेंगे अभी जो हम पढ़ाई करेंगे मैं आपको बताऊंगा act के section में ये लिखा है rule case rule के अंदर ये लिखा है circular ये निकाला गया था इस इस number के circular ने ये provide करा था इस इस notification ने ये provide करा है तो एक तो तरीका में आपको बस बताते जाओं आप रटते जाएं दूसरा तरीका ये है आपके दिमाग में साथ साथ click करें कि अच्छा ये चीज notification में इसलिए डाली गई है ये चीज act के अंदर इसलिए डाली गई है अच्छा rule निकाले गए है तो CBTT ने निकाले होंगे MPs ने नहीं निकाले होंगे बगएरा बगएरा structure आपके दिमाग में होना चाहिए और चीजों के बीचे reason भी आपके दिमाग में होना चाहिए ठीक है जी नोटिफिकेशन की बात करते हैं किस पर banding होते हैं ये दोनों पर ही banding होते हैं department पे भी and assessi पे भी दोनों को ही मानना पड़ेगा notification में जो भी mention है कोई भी इंसान ये नहीं बोल सकता कि मुझे तो ये सही नहीं लग रहा notification में जो भी बोला गया है similarly मानलीज़ act में कोई भी चीज़ लिखी है आप court में जाके बहस नहीं कर सकती है मेरे साब से ये नहीं होना चाहिए अगर वो चीज़ illegal है constitution right नहीं देता आपको करने की आप बहस कर सकते हैं court में जाके बट अगर legal तरीके से MPs ने कोई भी चीज आप court में जाके बहस नहीं कर सकती है अब बात करते हैं फाइनली किस पे legal decision of courts पे ये भी income tax law का पार्ट पॉर्म करते हैं किसी भी इंसान को आपको law समझाना होगा ये भी पढ़ना पड़ेगा उसके बाद ही समझा पाएंगे अब ये क्यों आई समझी जब भी MPs ने law बनाया प्लस CBTT ने rules बनाया उसी चीज़ को समझाने के लिए या फिर administer करने के लिए उननना का भाई साब इंडिया के आबादी का एक बार ख्याल रखें अपने दिमाग में सोच के रखना फिगर कितनी है 130 करोड़ लोग है 130 करोड़ लोग लाखो टाइप की income कमाते हैं लाखो तरीकों से tax evasion करते हैं हर एक का गरम provision बनाने लग गए कि इस field में income को ऐसे tax करा जाएगा हमें कोई दिक्कत नहीं है 50,000 पेजिस का document मन जाएगा पढ़ लेना और see is तुम पढ़ लेना इस चीज को उसके बाद समझाने की कोशिश कर लेना practically possible नहीं है तो हम हर चीज को provide नहीं कर सकते हैं आपको कुछ से interpret करने पड़ेगी कि आपकी case में कैसे लगने वाला income tax act और वहाँ पे जहाँ पे भी चुपी साधर की हमने हमने silence observe कर रखा है वहाँ पे doubt निकल के आएगा कि apply करा कैसे जाए act को तो हो सकता है आपकी कोई opinion हो act को ऐसे apply करना है income tax department उसकी उल्टी opinion हो और जहाँ पे भी conflict of opinion निकल के आएगा दोनों में लड़ाई होगी taxpayer बोलेगा मेरे साब से कम tax बनता है इस interpretation के हिसाब से department बोलेगा हमारे साब से ज़ादर tax बनता है इस interpretation के हिसाब से और दोनों की interpretation दोनों में से कोई भी सही हो सकती है क्यों act silent है act नहीं provide कर रहा था इस case के बारे में तो क्योंकि act कुछ नहीं provide कर रहा था यहाँ पे आएगा कौन court और court में ए case जाने के बाद जट साब का काम होगा कि वो बताएं कि यह जो act में चीज silent थी act नहीं बता रहा था इस चीज के बारे में कि यहाँ पे क्या होना चाहिए यहाँ पे tax department की जो भी assumption थी उनकी जो भी opinion थी, interpretation थी वो सही है या पे taxpayer उसकी interpretation सही है दोनों में से जिसकी interpretation को सही बोला जाएगा court के द्वारा वो ही सही मानी जाएगी अगर act को change ना कर दिया जाए तो अभी act को change करने वाली बात अभी दमाग से निकाल दीजे आगे आपको बता दूँगा but court को उस case में बताना पड़ता है कि act या पर law पूरो को पूरा ये सारे documents मिला के जो भी सरकार नहीं निकाले हैं जिस सब मिला के इस case में answer नहीं दे पार है कि क्या होना चाहिए तो court को बताना पड़ेगा इस case में actually क्या होना चाहिए इंको बोला जाता है legal decision of the courts only those matters go to court on which the law is silent or ambiguous ambiguous मतलब तेड़ी में डीची से बोल रहा है सीधा जवाब नहीं दे पारा कि इस case में क्या होने वाला है अगर कोई चीज law clearly provide करता है तो उस case में आप court में जाके बहस नहीं कर सकते है मुझे तो ये सही नहीं लग रहा नहीं उस case में आपको वो ही follow करना पड़ेगा चाहे logical लगे चाहे नहीं logical लगे लेकिन अगर law silent है किसी भी चीज़ पे ambiguous है आपकी interpretation अलग निकल के आ रही है department की अलग निकल के आ रही है दोनों जाके लड़ सकते हो और ये लड़ाई होने के बाद court का decision आएगा कि दोनों में से कौन सही है और वो दोनों को ही मन आपड़ेगा otherwise आप क्या कर सकते हैं higher court में जाके दुबारा लड़ाई चालू रख सकते हैं तो देखिए वो ही matters court में जाने वाले हैं जहां पे law यानिकी income tax law वो silent है या फिर ambiguous है decision of the supreme court उसको consider करा जाता है law of the land क्यों supreme court judgment is as good as something written in the law किसी भी चीज़े पे law silent था case में आप लड़ते लड़ते district court, high court, supreme court बगएर बगएरा एक ही कर करके supreme court तक पहुच चुके हैं supreme court ने बोल दिया इस case में जहां पे law silent था ये interpretation होनी चाहिए तो supreme court की जो jurisdiction होती है वो कहां की होती है दिल्ली की, महराष्टर की, राजस्सान की कहां की, पूरी country की होती है supreme court पूरी country का एक ही होता है, डेली के अंदर है लेकिन उसकी jurisdiction पूरी की पूरी country की है तो उन्हेंने जो भी चीज़ बता दी, पूरे इंडिया को माननी पड़ेगी तो इसलिए बोला जाता है, इन्होंने जो भी decision सुना दिया है उसको बोला जाता है, law of the land ये माना जाएगा, act का ही part अब बन चुका है unless सरकार act को modify करके, कोई उल्टी चीज़ बोलते है अगर सरकार ने ऐसा कर दिया, supreme court की ruling को वो हटवाना चाते हैं, कर सकते हैं, कैसे? इनके decision आने के बाद, अगर आपको वो सही नहीं लगता act को change कर दीजे, और act में provide कर दीजे अपनी वाली interpretation, जैसे ही वो कर देंगे इनकी decision बिकार हो जाएंगे, लेकिन जब तक आप कोई भी contradictory चीज़ law in the provide नहीं करते हैं, इनके जो भी decisions होते हैं, उनको बोला जाता है law of the law सब को मानने पड़ेंगे, पूरे की पूरी country को मानने पड़ेंगे, similarly अगर आप high court के decision की बात करते हैं मानने जे डेली high court तें कोई भी decision सुनाया है, कि इस case में ये होना चाहिए, लॉस हाई court की बात करते हैं, इनके रिस्पेक्टिव जिरिस्डिक्शन में ही applicable होते हैं, इनके decisions, supreme court की decision की बात करते हैं, पूरी पूरी country पे लगते हैं which is why इनको law of the land बोला जाता है ठीके जी, चली, आगे बढ़ते हैं, notes, in the case of any act, किसी भी आग की अगर आप बात करते हैं, अच्छा ये वाला पार्ट भी न, आप ऐसा करिए, डेपर करिए क्योंकि again, जैसी मैं आपको पढ़ा दूँगा पूरा का पूरा income tax act, ये आपके लिए पढ़ना, समझना बहुत आपको समझाने में थोड़ी दिक्कत होने वाली है, तो उसको pending कर देते हैं, pages में लिखने की ज़रूत नहीं है, because this page की already pending चीज़ हमने लिख रखिये हैं आपके document में, तो यह हमें आद रहेगा, आगे देखें, in general income tax act जो होता है, वो amend करा जाता है annually, हर साल अमेंड करा जाता है, finance act के त्वारा, जो की parliament पास करता है, however sometimes government क्या करती है, taxation laws amendment act, यह भी लेके आ जाती है, for amending the provisions of income tax act, यह चीज़ हमने ऊपर पढ़ी ली थी, तो नीचे काटी भी जा सकती है, सेम चीज़ आपकी नीचे रिखी भी है, आगे देखें, यह चोटी सी चीज़ लिख लीजेगा, anything can be changed in the same way it was introduced, hence pass an act to change an act, यानि कि कोई भी act के अंदर आपने कोई भी चीज़ प्रोवाइड कर रखी थी, लेटर से income tax act 1961 इसकी बात करते हैं, यहाँ पर मैंने कुछ भी लिखा था, मुझे change करना है, कोई नई चीज़ यहाँ पर डालनी है, कोई पुरानी चीज़ यहाँ पर delete करनी है, या फिर substitute करनी है, कोई भी पुरानी चीज with a new provision, तो उस case में मुझे क्या करना पड़ेगा, act में change लिखे आना है न, नया act क्या बोलेगा, इस पुरानी act के इस section के अंदर यह change करना है, या फिर यह नया section इस वाले act के अंदर introduce करना है, बगेरा आगे आपको practically में दिखा भी दूँगा, similarly, आप बात करें नोटिफिकेशन की, कोई पुरानी notification में अगर मुझे change लेके आना है, किसी भी पुरानी notification या rule में अगर change लेके आना है, I will have to pass the notification, क्यों कोई भी notification या फिर rule notification के through ही pass होते हैं, तो इनमें अगर change लेके आना है, similar चीज़ आपको pass करनी पड़ेगी, notification लानी पड़ेगी, नई notification में पुरानी जो notification थी, उसमें ये, ये change आने वाला है, अब से, so again, same चीज़ करनी पड़ेगी, जिस तरीके से किसी भी चीज़ को pass करा गया था, उसी तरीके से उसको change करा जा सकता है, इसको change करने के लिए में आग pass नहीं कर सकता, इसको change करने के आपको नया circular pass करना पड़ेगा, चलीज़े, आगे बढ़ते हैं, तो concept of income, under the income tax act 1961, income का मतलब क्या होता है, जानना क्यों important है, क्योंकि उसी पे तो tax लगेगा, नाम क्या है आक्ट का, income tax, income पे लगने वाला tax, तो पहले ये तो जानलो income का मतलब क्या होता है, यहां पर, even irregular और casual incomes जैसे की binnings from lotteries, crossword puzzles, वगेरा वगेरा, they are taxable, क्यों, पूरे आक्ट में ऐसा कहीं नहीं लिखा कि आपने business income कमाई है, या फिर employment में salary value income कमाई है, उसी को tax करेंगे, हमने बोल दिया, इंकम कमाई है न, उस पर tax लगने ही वाला है, which is why, यह जो irregular incomes होती है, जो कि आप regularly पूरे साल में नहीं कमाते है, कभी एक बार बैट गए, lottery लगई, पूरे साल में हो सकता है, एक ही लगई हो, crossword puzzles, एक बार दिवाली पर बैटके game खेला था, अची खासी income निकल के आगी, कोई फर्क नहीं पड़ता, irregular income है, casually कमाली, serious income कमाने के attitude से पैसे invest नहीं करा था, कोई फर्क नहीं पड़ता, income निकल के तो आगी न, क्योंकि निकल के आगी है, it will be taxable, अपने दिपांग में ही मत सोचेगा है, चो normal incomes होती है आपकी business वाली, उन्हीं पर income tax लगता है, नहीं, हट टाइप की income पर tax लग सकता है, आप पढ़के देखिए, कब लगता है, कैसे लगता है, next, bulk purchases followed by bulk sales, और a series of retail sales, और retail purchases जो भी followed हों by bulk sales, दोनों अगर आपकी निकल के आती हैं, during the previous year, it can constitute business if there was intention to resell and earn profits, मतलब, यहाँ पर हो क्या रहा है, एक इंसान ने बोला, भाई साब मैंने एक बार में एक लाग TVs करी दे थे, और एक लाग के एक लाग एक बार में ही बेचती हैं, यानि कि single transaction खरीदने की पूरा साल में single transaction बेचने की, तो इससे जो भी income निकल के आएगी, इसको तो tax नहीं करोगे न, नहीं, सरकार ने बोला, क्यों करेंगे हम tax, income यह तो आपकी irregular तरीके से निकल के आई है, और हमने irregular में तो आपको border गाता हम tax नहीं collect करेंगे, ऐसा हो अधा गया, नहीं, पूरा act में कहीं पे नहीं लिखा है, regularly income कमाऊगे, तो ही tax collect करा जाएगा, तो यहाँ पर example के तरीके सी भी explain कर दिया गया, आप एक बार में सारी purchases कर लो, एक बार में ही सारी sales कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरी की पूरी income आपकी इंडिया में tax होगी, चाहिए आपने एक बार में एक लाख pieces खरीटके, एक लाख के एक लाख, एक लाख, एक ही transaction में बेच दी हो, करने की जरूरत नहीं है, इस से बस idea ले ले लिजे, कौन सी income इंडिया में tax होती है, कौन सी नहीं होती है, वो तो detail में हम पढ़ने ही वाले हैं, आगे जाके main chapters में, इस chapter का नाम क्या है, overview of income tax law, start करने से पहले से journey को, थोड़ा सा जान जाईए act के बार में, थोड़ा सा बसस के बारे में एक gist ले लीजे, अपने दिमाग के अंदर बिढ़ा लीजे, उसके बाद main details में जाने बाले हैं, ठीक है ची चली, आगे बढ़ते हैं, transactions which are entered in the course of business with the intention of earning profit or called revenue receipts, मतलब अगर आपने कोई भी transaction करी और वो करने से पहली आपके दमाग में क्या था, मैं profit के लिए transaction कर रहा हूं, खरीदी kis trees के लिए रहा हूं, बेचने के लिए, तो वो मेरी, क्योंकि ये business transaction निकल के आती है, इसको बोला जाता है revenue receipts, जो भी income निकल के आई है, उस वो इसकी income होती है, तो क्योंकि आपने business activity करी है, जितनी भी income निकल के आईगी, वो होगी revenue receipt and it will definitely be chargeable to income tax, बात करते हैं दूसरे इंसान की, जो की transactions कर रहा है, जो से income निकल के आ रही है, but these are entered into outside the normal course of business और इनको बोला जाता है capital receipt, example के तोर, sale of shares by a real estate broker, यानि की उपर भी shares ही ख खरीदना बेचना, shares खरीदना बेचना, इसका main business नहीं होता, तो इसने जब भी shares खरीदे थे, investment purposes से खरीदे होंगी, कि पैसा थोड़ा multiply हो जाएगा पड़ा पड़ा, waste नहीं होगा, तो इसने जब भी shares खरीद के बेचे हैं, इसको भी income निकल के आएगी, ये भी tax हो सकती है बट कि ए capital receipt कहलाएगी, revenue receipt नहीं कहलाएगी, क्यों इसके main business का बाट नहीं था, ये वली receipts, और जैसे capital receipt कहलाएगी, इनके लिए taxability का थोड़ा सा different rule निकल के आता है, these are generally not chargeable to income tax, unless they are specifically taxed by the income tax act, मतलब अगर आप normally बात करते हैं, इन पर income tax नहीं लगने वाला, अगर हमने income को tax करने की बात करते हैं, तो तो इन पर tax लग जाएगा, otherwise normally इन पर tax नहीं लगता है, revenue receipt जो भी निकल के आती है, हमेशा taxable होगी, capital receipts normally नहीं tax होने वाली, specifically लिख के बोल दिया है कि tax करना चाहेंगे, तो होने वाली है, और इनके examples क्या के निकल के आ जाते हैं, sale of the shares by real estate broker, receipt of liquidated damages on delayed procurement of a capital asset, अब ये क्या होता है, liquid का मतलब क्या होता है, money form, और liquidated damages का मतलब क्या होता है, आपने कोई भी contract enter into करा, for the procurement of a capital asset, let us say, मैंने किसी इंसान को बोला, मुझे machinery चाहिए, 10 करोट रुपेगी, मेरी factory में लगाने के लिए, और ये तो मुझे 2 महने तक तियार करके द प्राट होने में, दो मेने के अंदर दे देगा, उसने बोल दिया, पक्का दे दूँगा, दो मेने क्या, 10 दिन पहली दे दूँगा, आप पैसे दो, पैसे मैंने दे दिया, बाइस सामने तीन महने तक machine त्यार कर गए नहीं दी, और जिसको मैंने inauguration के लिए बुलाया था, वो अब आने भी नहीं वाला, तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको सू करने वाला हूँ, लीगली, कि तुने contract के एसाब से काम नहीं करा है, तुझे मुझे penalty देनी पड़ेगी, पहला तरीका तो क्या होगा, contract में मैं नहीं लिकू penalty की बारे में, तो हम court में लटते रह जाएंग damages, क्यों, मैंने money form में बता दिया कितना पैसा लेने वाला हूँ, तो यही liquid damages दो करोड़ गे, जब मुझे मिल जाते हैं इस इंसान से, क्योंकि इसने time पे contract नहीं करा, फुल फिल, तो यह जो receipt हुई है, क्या मेरी business receipt है, नहीं, मेरा यह business नहीं है, लोगों के साथ contract entered into वरता machine खरीदने के लिए, फिर वो time पे काम नहीं कर पाते हैं, मेरा पास income आजाती है, वो मेरा business नहीं है, which is why मुझे receipt हुई है, income आई है, लेकिन इसको बोला जाएगा capital receipt, not a revenue receipt, because this receipt is outside the normal course of my business, अभी जो receipt है, यह capital receipt है, इस पर logic क्या लगने वाला है, अगर specifically कोई section मिल जाता है, ज otherwise it will not get taxed, कौन से tax होती हैं, कौन से नहीं होती हैं, देखेंगे capital gains वाले chapter में, next, compensation on the termination of agency, आप किसी इंसान की agent है, और लेटर से आपको दो साल का contract मिल रगा था, कि दो साल तक आपकी मेरी agent रहेंगे, आप से ही हम माल बुकिवाएंगे आगे जाके, लेकिन वो इंसान क्या कहता है, दो मेने के अंदर ही बोलता है, मैं contract को terminate करना चाहूंगा, किसी भी x, y, z reason से, तो आप उससे compensation demand कर सकते हैं, आपको जो भी compensation मिला on the termination of your agency, उस compensation को भी बुल जाएगा capital receive, बिकुस ये compensation receive करना वो आपका business नहीं होने बाला, तो ये भी जो आपको मिला, ये taxable होगा, लेकिन कब, जब specifically कोई ने कोई provision हो, जोकी इसको tax करता हो, income tax act के अंदर, similarly, माली जाप को gift मिल जाता है, पूरे साल में मिला के आप कहते हैं, मुझे 3 करोड रुपे की gift मिल गए, इस इस इंसान ने दिये हैं, बदले में मैंने कोई काम नहीं करा, तभी इसको gift बोला जा रह यह हमेशा taxable होने वाली है, PGPB head में होती है, section 28 में होती है, अभी मतलिकिए गए इस सारी चीज़ों को, आगे detail में देखेंगे, और यह जो होती है, capital receipts, अगर कोई specific provision है tax करने वाला example के तोर पे इस सारी के सारे sections, जो की tax करते है capital receipts को, तो ऐसा को specific provision होगा, तो यह tax हो आयर चीज़ के बीछे, next चीज़ देखिए, illegality of a business does not exempt its profit from tax, example के तोर पे, मैं मानली जए एक नया business start करता हूँ, कल से teaching और consultancy के साथ, मैं आपको cocaine बेचना शुरू कर देता हूँ, तो मैं जो आपको cocaine बेचूँँगा, उससे भी मुझे income आईगी, जितनी भी income आईगी, क्य येवल income से भी tax होंगी, लेकिन होगा क्या, जो भी illegal income कमा रहे है, वो कभी declare नहीं करेगा, वो बताएगा नहीं सरकार को cocaine की income मेरी इतनी है, मैं ठीक है गलत काम कर रहा हूँ, पुलिस के लिए गलत काम कर रहा हूँ, लेकिन हमारे जो income tax department है, उसको मैं cheat नहीं कर सकता, मैं proper income tax पे करूँगा, अरे तुने किसी भी साल में अगर पे कर दिया इस पे income tax, सरकार को पता चल जाएगा अगले दिन तु जेल में होगा, तो practically कोई भी इंसान डेकलेर नहीं करेगा, लेकिन एक बार पकड़ा जाए, तो उसको जेल में भी डाला जाएगा, बिसनस करने के क्योंकि आपकी illegal incomes पे भी income tax लग जाता है, as simple as that, ठीके जी चली, थोड़ा तो जाने हम income tax act 1961 के बारे में, और detail में जानेगे आने वाले chapters के अंदर, आगे बढ़ते हैं towards the next heading which is some of the important definitions, अब definitions की अगर आब बात करते हैं income tax act में, तो multiple definitions आपको देखने को मिलेंगी, अब multiple definitions में क हो सकता है पूरा पूरा act पढ़ने के टाइम पे आपको कुछ words देखने को बेले, जिनका मतलब आपकी दिमाग में कुछ ना कुछ हो, already हो, जैसे की income, अब आपको पता है income का मतलब क्या होता है, जो भी पैसा आपने कमाया, revenue minus expenditure, ये तो normal understanding है हमारी, हो सकता है act में वो चाते word को ऐसे interpret करिएगा, तो हमें ऐसे ही interpret करना होगा, हम खुद की interpretation नहीं लगा सकती कि अरे भाई, income हमें पता है क्या होता है, ये थोड़ी होता income का मतलब, उन्हेंने जो बोल दिया income वो ही मानना पड़ेगा, अगर उन्हेंने बोल दिया आपने जो खर्चे करे हैं, उनको income ब कोई और interpretation आप नहीं ले सकते with respect to that word, however, if the word has not been defined in the whole act, कोई word आपको समझ नहीं आ रहा, पूरे के पूरे act में defined नहीं है, आप क्या कर सकते हैं, अब general clauses act, या तो इसको देख सकते हैं, या पे dictionary meaning इसको देख सकते हैं, अब ये क्या है अतरंग की चीज, सरकार ने एक act बना रही है, तो generally, जो भी हम multiple acts के अंदर words ये use करते हैं, सारे हमने यहाँ पे define कर रखे हैं, तो basically मेरे दमाग में process क्या चलेगा, पहले मैं चेक करूँगा, कोई भी word, income tax act में, उसकी definition है क्या, अगर है, तो वैसे ही मानना पड़ेगा, नहीं तो, मुझे उस word की definition चेक करनी पड multiple acts के अंदर, चाहे आप GST act की बात करिए, चाहे और भी multiple acts की बात करिए, आपको section 2 एक section देखने को मलता है, जिसके अंदर multiple words की definition आती है, for the whole act, तो पूरे act में आपको कहीं पे भी ये word देखने को मिल चाहे, तो section 2 का clause 7 आपको बताता है, इस word का मतलब क्या होने बाला है, त income tax act में, SEC का मतलब क्या होता है, मोटे मोटे तौर पे, कोई भी taxpayer, SEC means, means मतलब यहाँ पर देखे, मैंने highlight करा, मैंने आपको ये GST में भी बताया था, यहाँ पर दुबारे बता देता हूँ, कोई भी definition में, अगर आपको word मिलता है means, तो इसका मतलब होता है exhaustive list है, और अगर SEC means, तो आगे आपको जो भी चीज लिखी मिलेगी, यही मतलब होने वाला है SEC का, ना ही इस से जादा, ना ही इस से कम, इंपक्त, दूसरे example से बताता हूँ, जाद अच्छे से दिमाग में बैठेगा, मैंने आपको बोला, car means, Mercedes, ऐसा गई लिखा नहीं है, लेकिन example ले रहे ह हो सकती है, Mercedes हो सकती है, Audi हो सकती है, कोई भी brand हो सकता है, लेकिन क्योंकि उन्होंने लिखके बता दिया, हमें यही मानना पड़ेगा, अब वैसे तो Audi भी गाड़ी है, माननो क्या Audi भी गाड़ी है, नहीं मान सकते है, क्यों, उन्होंने exhaustive meaning दे दिया, मतलब इसको तो गाड़ी बोला जाएगा, इसके आगे इससे कम कुछ नहीं, तो exhaustive meaning यह है और यही है गाड़ी, example के तौर में मैं दूसरी चीज़ लिख देता हूँ, मान लिजे, car includes a Mercedes, तो इसकी interpretation क्या होगी, यह कह रहा है, भाई सब गाड़ी के अंदर Mercedes तो आती ही आती है, इस पर बहस ही हो सकती, taxpayer, tax department, दोनों में से कोई भी यह नहीं बोल सकता कि Mercedes तो गाड़ी नहीं है, यह तो मानी ही जाएगी, क्यों हमने लिखके बता दी, लेकिन इसके अलावा, क्या बाकी brands की गाड़ीयों को भी, car बोला जा सकता है, बिल्कुल बोला जा सकता है, क्यों, this is just an illustrative list, जो क illustrate करें कि यह तो गाड़ी होगी ही होगी, इसके अलावा भी बाकी vehicles, गाड़ीयों बोले जा सकते हैं, वो इचीज़ आपको यहाँ पर बताई जा रही है, तो हमें क्या करना होगा, इसको मानना पड़ेगा, illustrative, इसके अलावा भी बाकी गाड़ीयों हो सकती है, Audi, उसके जाए, this is an exhaustive list, यही, and this is an illustrative list, बस example बता रहे थे, बाकी चीज़े भी गाड़ीयों के इंदर आ सकती है, तो यहाँ पर हमें कौन सी definition देखने को मिल रही है, means, मतलब exhaustive definition है, इसी इंसान को बोला जाएगा SSC, किसको बोला जा रहा SSC, the person by whom, any tax or any other sum of money, जैसे की penalty, interest, वगएर इस payable under the income tax act, आपको कुछ भी अगर income tax act के तहत, चाहे एक रुपे भी देने है, किसी भी नाम से देने हो, tax के नाम पे, interest, penalty, किसी भी नाम से, आपको बोला जाएगा SSC, क्यों, आपके ओपर assessment होने वाली है, किस चीज़ की income tax की, तो आपको बोला जाता है SSC, तो आपको बो जाता है, assessment करके, तो इसको बोला जाता है procedure, जिससे पता चलेगा कितनी income पे, कितना tax देना होगा, किसी भी इनसान को, वो determine करा जाता है, तो income कितनी निकल के आएगी कि किसी भी इनसान की income tax act के हिसाब से, assessment से बता चलता है, ये normal assessment भी हो सकती है, या फिर reassessment of an income, previously assessed, वो भी हो सकती है, normal assessment का मतलब क्या निकल के आता है, आपने बस assessment करी है, determine करा है, कि Mr. A को कितना पैसा देना पड़ेगा, हो सकता है, 12,00,00 रुपे निकल के आ गया, बाद में हो सकता है, आपको और कुछ चीजे पता चले, कैसे, और खुद आई हुई, भाई साब की और चीजे निकल क आई, और details पता चली, पता चला कि भाई साब ने 50,00,00,00 रुपे की इंकम छुबा के रखी वी थी, तो आच्छली इंकम 12,00,00 की नहीं थी, 62,00,00 की थी, तो बाद में जब आपको पता चला कि इस इंसान की 12,00,00 की इंकम नहीं थी, पहली बार तो आपने assessment करी थी, तब इ assessment हुई, जादे income निकल के आगई है, तो assessment, reassessment, दोनों ही तरीकों से आपने निकाला क्या है, इंसान की income निकाली है, which is why this whole process is called as assessment, खीके जी, आगे बढ़ते हैं, income की बात करते हैं, बिकार definition, क्यों बिकार है, समझाता हूँ, section 224 के अंदर contained है, जो की बोलता क्या है, section 4, income tax act के जितने भी sections हैं, सब बेकार हो जाएंगे, क्योंकि ये के बोलता है, किसी ब इंसान ने पूरा साथ में, जो भी income कमाई है, उस पे income tax लगने वाला है, अगर इतनी छोटी सी बात आपने नहीं बोली, ये होने ही नहीं वाला, क्या नहीं होने वाला, income tax act जितनी भी tax उसको पे करना पड़ेगा, which is why छोटा सा section है, लेकिन बहुत बड़ी चीज कर जाता है, तो उसको बुला जाता है charging section, पढ़ेंगे भी आगे जाके, तो section 4 क्या करता है, charge लगाता है किसी ब इंसान पर, उसकी liability बनाता है कि तुम्हें income tax पे करना पड़ेगा, और यहां पे income पे लगाया जाता है tax, किसके थूरू section 4 के थूरू, अब income का मतलब क्या है, आपको define करा गया section number 224 के अंदर, however, since the definition is inclusive definition and not an exhaustive definition, we need not learn it separately as even those incomes not specifically mentioned under section 224 can be construed to be income, अब यहां पे क्या बोल दिया गया, मैंने बोला भाई साब income की, अगर आप definition देखने लग जाएंगे section 224 की काफ taxable बनाया गया है, यहां पे definition में क्यों डाल दिया गया है, ताकि बहस ना हो पाए, taxpare यह ना बोल पाए, कि यह तो income है ही नहीं, तो इस पर तुमने जो भी बोला income को ऐसे compute करो, यह rate apply करो, इतना income tax दो, मैं तो कहता हूँ, यह income ही नहीं है, परकार नहीं बोला, clarify कर देते ह किस तरीके से inclusive definition मना के, तो उन्होंने इस तरीके से बोला, income includes all of these, और all of these में लंबी से list पनाती, उन सारी incomes की जो कि आने वाले chapters में हम देखने ही वाले है, कौन सी कौन सी income stacks होती है, ताकि कोई भी इंसान उन taxability के ओपर doubt ना raise कर पाए, कि यह जो taxability है, जो भी तुमने किसी इंकम की बताई है, मैं तो कहता हूँ, यह income ही है, वो ना हो पाए, तो inclusive definition दे दी, लेकिन definition में क्या क्या चीज़े आती है, क्या आपको रटनी चाहिए, नहीं रटनी चाहिए, क्योंकि जो चीज़े नहीं भी आती, वो भी income बोली जा सकती है, because this is an inclusive definition, Mercedes तो गाड़ी है ही, Audi भी है, मारूती भी है, वाकी भी हो सकती है, अगर आपने exhaustive definition दी होती है, तो तो मुझे सारी चीज़े रटनी बढ़ती, यही चीज़े income बन सकती है, यही चीज़े tax हो सकती है, लेकिन inclusive definition है, बहुत बड़ी है, ignore करना चाहिए, कर सकते हैं, कोई देखकत नहीं होगी, which is why what I done is, material में यहाँ पर आपको provide नहीं करी गई है, लेकिन अगर आप ICA के material खोल के देखते हैं, 224, detail में आपको provided है, एक एक definition के अंदर कौन सी कौन सी चीज़े आती है, खोल के देख लीजेगा, कोई देखकत नहीं है, कहीं भी doubt आता है, पूछ लीजेगा, paper में आने के chances almost negligible है पूछाई नहीं जा सकता है कि क्या क्या चीज़े आती है, क्यों, आगे बले chapters गंदर यह सारी चीज़े आ ही जाती है, जो भी tax होने वाली है, अब मैं आपको एक और चीज़े दिखाना चाहूंगा, कि bear act, मालीज आपका मन करता है, 224 आप खोल के देखना चाहते हैं, कि bear act में कैसा दिखता है, चेक करना चाहते हैं, इसे एक material खोले बिना, कभी भी कोई भी section को देखना चाहते हैं, कि latest position है कि आज के time पे, कोई देख सकते हैं, आपके पास कोई source है, resource बिल्कुल है, वो दिखा देता हूं, देखेजी, यह देखे, यह आपकी income tax की website खुल गई है, taxindia.gov.in, यहीं पर आपको जाना है, pop-up दिख जाएगा, unaption, आप चीज़े दिख रही होंगी, सब को ignore मारीगा, थोड़ा नीचे आईएगा, यहाँ पर देखी, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, देखे, मैं कहाँ पर गया हूँ, समझ कर, तो यहाँ पर होती है, act क्या बोलता है, हमें interpretation बाद में देखेंगे, हमें तो bare language देखनी है, सरकार ने क्या बोला था, act के अंदर, देख सकते हैं, कैसे, देखे, खोल के दिखाता हूँ, मैं आपको, act खोला मैंने, जैसे ही, इस पर क्लिक करूँगा, थोड़ा time लगेगा, क्योंकि internet यहा income tax act पर, जैसे ही क्लिक करा है, इसके बाद window खुलेगी, खुल जा, खुलने के बाद देखिए, यहां पर, left में, income tax act 1961, as amended by this, this finance act, इतना precisely आप इससे पूछ सकते हैं, जैसे की, मान लीजे, मैं देखना चाहता हूँ, section 2, वो आपका 2013 के बाद कैसे देखता था, उसके बाद हैं, हर साल आते हैं, finance act से, मुझे 2013 के बाद जितनी भी amendments आई हैं, वो नहीं देखनी है, मुझे client का case solve करना है, जहां पे 2013 में उसका कोई case खुला था, department के रहा, उसने गलत income offer करी थी, taxation के लिए, मैं देखना चाहता हूँ, act उस time पर क्या बोलता था, क्या मैं देख सकता बिल्कुल, मैं हाँ पर जाँगा और डालूँगा मैं, कि 2013, वो वलजब finance act था, उसने जो भी amendment करी थी, वो करने के बाद act कैसा देखता था, वो मुझे देखाओ, तो जैसे ही मैंने वो click करा देखे, पूरी की पूरी window change हो गई, और सारे sections वैसे दिखने लग जाएंगे, ज देखे, in this act, first line पढ़ी है, टॉप वाली, unless the context otherwise requires, यानि कि जो भी हमने section में provide कर रखा है, अगर section कोई और interpretation require करता है, आप कोई और interpretation ले सकते हैं, कोई दिखकत नहीं है, otherwise हर word जो भी यहाँ पे explained है, आपको इसी तरीके से interpret करना पड़ेगा, जैसे कि देखे, close one आपको बतात है, advance tax, इसका मतलब क्या होगा, close one आपको बताता है, agricultural income, इसका मतलब क्या होगा, सब पढ़ेंगे, आगे जाके syllabus के अंदर, लेकिन अभी जो मैं आपको दिखाना चाहा रहा था, वो एक बार देख लीजे, यह देखे, two clause 24, top पे देखे, अपने screen के, income की definition बताता है, और कैस इसे के material में भी आपको सेम चीज़ देखने को मिलेगी, यहाँ पे भी सेम चीज़ देखने को मिल रही है, क्यों रटना सेंस नहीं मनती मैंने आपको बता दिये, सारी incomes, जिनकी भी taxability आपको बताई जारी है, इन सबको income बोला जाएगा, respective chapters में हम देखेंगे भी, तो आपक tax collect कर रही है, practically assesses अगर इस चीज़ को challenge करना चाते हैं, यह तो income ही नहीं है, उनको list check करने चाहिए, लेकिन paper के लिए आपको कुछ check करने की ज़रती है, but still, कभी भी मन करता है, bear act को पढ़ने का, देखने का, कि यह चीज़ section के अंदर कैसे provided है, यहाँ पे आईएगा, check करिए है, ऐसे ही आप practically consultancy देंगे अपने clients को, तो यह सारी चीज़े भी मैं आपको धीरी-धीरी करके सखाऊंगा, one step at a time, लेते जाएगा मेरे साथ, सारी चीज़े रसानी से समझा जाएगी, next definition पे आते हैं, जोकि हमें बताता है, इंडिया का मतलब क्या होने वाला है, यानि कि act में हमने जहां पर भी बुला है कि इंडिया, यह word को आपने ऐसे ऐसे interpret करना है, इस पर आपको यही चीज़े लगानी है, example की तौर पे, पूरे इंडिया में जो भी income किसी भी इंसान ने कमाई होती है, जूकि इंडिया की income निकल के आती है, उस पर आपको इंडिया में income tax तेना होता है, तो इंडिया हमने जहां भी word use कर दिया है, उसका मतलब क्या होने वाला है, exhaustive meaning, यानि कि यही चीज़े इंडिया के अंदर आएंगी, इसके इलाबा कोई चीज़े इंडिया में नहीं आ सकती, और यही चीज़े तो आएंगी ही आएंगी क्यों, हमने लिखके बताती है, तो किनको बोला जाता है, इंडिया का पाट, territory of the India has referred to in article 1 of the constitution, constitution कोलने की ज़र अतनी है, मोटे मोट तोर पे land की बात करी चालिये, हमारे territorial waters, seabed, subsoil underlying such waters, continental shelf, exclusive economic zone, और any other maritime zone which is referred to in this particular act, यहां से लेकि यहां तक act का नाम चल रहा है, land करने की ज़र अतनी है, and any airspace above its territory and the territorial waters, हमारे land के ओपर जितना भी airspace है, हमारे waters के ओपर जितना भी airspace है, वो भी बोला जाएगा इंडिया का ही पार्ट, अभी पूरी definition में हम जादा time नहीं लगा रहे, क्यों नहीं लगा रहे, क्योंकि GST को जब पढ़ रहा था, वहां पे detail में पढ़ लिया था, इंडिया कर रहा था, वहां से आप दोबार एक बार देख सकते हैं, लेकिन इसको हमने detail में देख रखा है, तो हम आगे बढ़ सकते हैं, next word पर आते हैं, which is assessment year, पहली बार आप देख रहे हैं इस word को, GST में नहीं बढ़ आते हैं, इसके बारे में हमने कुछ भी, this is something which is very specific to income tax, बढ़ जिसमें होती क्या है, assessment होती है, यानि कि किसी भी इंसान की income compute करी जाती है, जिस पे income tax उस इंसान को देना होगा, interlinking छोटी सी मैंने आपकी करवाई, income जो भी कमाई जाती है, किसी भी previous year के अंदर, यहां पर देखेंगे, जो भी income आप कमाते हैं, किसी भी previous year के अंदर, वो tax करा जाता है, compute करके इस पर tax दिया जाता है, एक साल income बिंदास तरीके से कमाईए, आगले साल assess करके कि कितनी income पिछले साल में आपने कमा ली थी, उस पर properly सारे सारे taxes पही करिएगा, जितने भी आपने अभी तक पे नहीं करे हैं, उतने, तो इसको बोला जाएगा assessment year, इसको करी जाएगी, तो हर साल आपको देखने को मिलेगा, वो कभी नगभी previous year भी बनेगा, कभी नगभी assessment year भी बनेगा, जब इस साल की income पे tax में compute कर रहा हूँगा, इसको मैं बोलूँगा previous year, इसको बोलूँगा assessment year, जब इस साल की income को tax करने के लिए सोच रहा हूँगा कि कितना tax निकल के आएगा, इसको बोला जाएगा previous year, इसको बोला जाएगा assessment year, अब तर चीज़े clear हो गई होँगी, थोड़ी और clear हो जाएगी जब previous year पढ़ेंगे यहाँ पर, अब इसकी जो definition है, section number 2 के अंदर नहीं है, एक और section के अंदर है, which is section number 3, तो क्या एक general rule है कि हमेशा सार सारी definition section 2 के अंदर ही होंगी, नहीं, कहीं पर भी हो सकती है, लेकिन आपको देखना होगा, वो कहां के लिए applicable है, तो चाहिए section 2 की definitions की बात करी, या फिए section 3 की definitions की बात करी, इस सारी ही जो भी definition है, पूरे के पूरे act के लिए होती है, लेकिन अगर आपको आगी जाकी किसी भ तो सिर्फ उस section के लिए उस word की वो definition होने वाली है not for the whole act तो हमें ये भी दिखना पड़ेगा definition कौनसी जो भी दे रखी है वो किस के लिए रखी है पूरे act के लिए दे रखी है या पर किसी particular provision के लिए दे रखी है और जब किसी particular provision के लिए दे रखी है ऐसा क्यों कर रखा है अगर आप इस साल की बात करते हैं तो उससे पीछे ये वाला साल भी आता है उससे पछला साल भी आता है सारे ही preceding years हैं लेकिन immediately preceding का मतलब क्या होता है ये साल उसके लिए immediately preceding अकेला ये वाला साल है बाकि कोई साल नहीं है Immediately preceding का मतलब जस्ट पेचला वाला साल तो assessment year हमने आपको बता दिया हर 12 महीने जो भी यहां से start होते हैं उनको बोला जाता है assessment year इस साल से immediately preceding जो भी साल होता है याने कि ये वाला साल उसको बोला जाएगा कि इस assessment year के लिए ये previous year होगा जिसमें previous year के दौरान कमाई गई income पे आपको tax देना पड़ता है कब assessment year के अंतर कुछ ना कुछ exceptions निकलके आती हैं इसकी जब आपको previous year में कमाई गई income पे previous year में ही tax देना पड़ता है लेकिन वो सारी चीज़े कहां पे पढ़ेंगे आगे जागे detail में पढ़ने वाले है So it means the financial year immediately preceding the assessment year लेकिन exception है exception मतलब normally तो ये ही होने वाला है कि ये साल आपका assessment year बोला जाएगा इस पूरे साल को previous year बोला जाएगा लेकिन कुछ cases में छोटे period को बोला जाता है previous year कब कैसे क्यूं पढ़ते हैं तब समझाएगा In the case of business or profession जो की नया नया setup करा गया है और a source of income जो की पहली बार existence में आ रही है यहाँ पर पहले समझे दिक्कत क्या होती है फिर आपको समझाएगा exception provide क्यों करी गई है देखीजे, let us say आप अभी अभी qualify होए हैं अभी अभी आप students एक chartered accountant में convert होए हैं अभी तक कुछ भी नहीं कमा रहे थे CA बनते ही कमाने लग जाएंगे hypothetically मान के चलते हैं आप convert होते ही कमाने लग जाएंगे अगर job करेंगे तो तो कमाने ही लग जाएंगे business में थोटा time लग जाता है मान के चलते हैं आप job करने वाले हैं तो latest से ही मेरा पूरा का पूरा साल चलना start हुआ था 1st April से यहां पे और उसके बाद after latest से 1st April में चाल हुआ था मैं Jan के इंदर chartered accountant में बना student से एगदम से chartered accountant में convert हो गया अब होगा क्या इन 2 महिनों के लिए Jan, Feb, March, 2-3 महिनों के लिए जब मेरे पहली बार chartered accountant की capacity में कोई income आनी शुरू होगी मेरी एक नई नई income आईगी into existence as the result of which मुझे income tax compliance करनी पड़ेंगी अब यहाँ पे एक चीज निकल के क्याएगी अभी तक आप student थे आपने कोई भी compliance नहीं करी होंगी आपको बोला गया होगा आपको advance tax देना है TDS काटना है यह वो वगरा वगरा multiple चीज़े निकल के आती है आपने क्योंकि पूरे साल में कोई भी income नहीं कमाई थी पतावीनेत आगे कब कमाएंगे आपने कोई compliance नहीं करी है पहली बार जैन में आपको बता चला है साल के दौराना की income निकल के आ जाएगी जिसकी विरस से compliance पूरे साल की निकल के आ सकती है सरकार ने बोला ये नहीं होना चाहिए नहीं तो ये इंसान जैसे ही कुछ भी income कमाएगा इतने period के लिए बोल दिया जाएगा आपने compliance नहीं करी है जिसकी विरस से fees, penalty, interest वगएरा वगएरा multiple complications निकल के आ सकती है तो सरकार ने बोला इस इंसान के लिए जिसने पहली बार मान लिजिए आप बिजनस स्टार्ट करा है साल के बीच में पहली बार या पर पहली बार कोई भी source of income existence में आई है चाहे वो salary income है, चाहे वो lottery income है, कुछ भी है basically मोटे मोटे तौर पर पहली बार आपने साल के बीच में income कमानी शुरू करी है the important word is पहली बार तो उस case में हम क्या बोलेंगे आपके लिए previous year यहां से start होगा, यहां से start नहीं होगा ताकि compliance की requirements आपके उपर यहां से ना आने लग जाए यहां से आने लग जाएं यहां से income कमाने लग गए है, compliance करनी चालू कर दीजेगा यहां पर compliance नहीं करी होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी तो assessment year क्या होने बाला है हमेशा 12 महीने का period होगा क्योंकि यहां पर बस assessment करी जाती है पिछले साल की taxation की respect में, पिछले साल की incomes की respect में तो इसके छोटे होने की बीचे कोई भी logic नहीं निकल के आता है कि इसको भी छोटा करा जाए बट कुछ cases में previous year को छोटा करना पड़ेगा सरकार करनी देती है तो normally assessment year हमेशा ही क्या होगा 12 महीने का period होने वाला है उससे कम कभी नहीं हो सकता उससे ज़्यादा कभी नहीं हो सकता previous year की बात करिए normally 12 महीने का होगा लेकिन दो cases में 12 महीने से कम का period हो सकता है कौन से दो cases पहला case आपने business पहली बार start करा है बीच में किसी particular date साल के बीच में या पिर पहली बार कोई भी source of income existence में आई है साल के बीच में दोनों ही cases में starting date जो निकल के आ रही थी 1st April वो starting date ये वाली नहीं होने वाली ये वाली date हो जाएगी but ending date क्या वो भी different हो सकती है नहीं ending date हमेशा होने वाली है 31st March previous year के लिए भी assessment year के लिए but starting date previous year के लिए change हो सकती है 2 exceptions वाले case में अब पढ़ लेते हैं exception को logic समझ आ गया है तो पढ़ने में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली in the case of a business profession जो भी आपने पहली बार नया नया setup करा है और a source of income newly coming into existence in the said financial year उस particular financial year के दौरान जिसको हम बोल रहे हैं previous year अगर ये वाला case आपका निकल के आ रहा था तो पहली बार जब भी date आपकी निकल के आती है on which the source of income newly comes into existence पहली बार जब existence मैं आई थी कोई भी source of income आपके example में जो कि मैंने लिया था पहली बार salary आप जिस date से कमानी शुरू कर देते हैं वहाँ से चालू होगा आपका previous year and not from this date which is 1st April तो वहाँ से चालू होगा respectively and खतम कब होने वाला है खतम तो उसी date पे होगा जो कि यहाँ पे हो रहा था यानि कि 31st March of the said financial year financial year का मतलब भी गो ही होता है 1st April से लेके 31st March का period ठीके ची, previous year, assessment year दोनों ही समझा गए है हर साल previous year भी बनेगा, assessment year भी बनेगा अगर इसकी income assess करी जारी है इसकी income देखी जारी है कितना tax लगेगा, कितना नहीं लगेगा तो इस साल को बोला जाएगा previous year इसको बोला जाएगा assessment year जब आप इस साल को देखने लग जाएंगे, इसकी income की taxability देखने लग जाएंगे, ये बन जाएगा previous year, ये बन जाएगा assessment year ठीके जी, अभी तिक थोड़ी थोड़ी चीज़े clear हुई, 50%, 70% रगा दिमाग में बैठ गई है, बहुत है आपके जाके और detail में आपके दिमाग में चीज़े बैठेंगी, अभी हो सकता है, थोड़ा effort डालना पट रहो दिमाग पे assessment year समझने में, previous year समझने में, थोड़ी देर में आपकी खून के अंदर गुज जाएंगे, ये सारी चीज़े, थोड़ी chapters करने के बाद, आपको सोचना पूछना चोटा है, पता नहीं सरको कैसा लगेगा, ये डाउट पूछना बनता भी है, नहीं बनता है, जो भी डाउट है, छोटे से छोटा, बड़े से बढ़ा, मुझसे पूछ लीजे, अगर वो छोटा होगा, तो भी मैं आंसर करूँगा, बड़ा डाउट होगा, तो से बाहर का होगा, तो मैं solve कर दूँगा, या फिर आपको बता दूँगा, इस चीज के बारे में आपको सोचने की जरुरत नहीं है, लेकिन अगर मैं आपसे expect करने लग जाऊँगा, कि आपको पता हो, कौन सा डाउट पूछने का मनता है, कौन सा नहीं बनता है, कौन सा syllabus का है, कौन सा नहीं है, आप शायद पूछने पाएंगे अपने doubts, तो उस चीज की tension आप मत लीजेगा, कि कभी भी किसी भी doubt को देखके मैं पूछूँगा, यह क्यों पूछ रोगी हो, तो syllabus से बाहर का है, आप बिंदास पूछिए, मैं आपको बता हूँगा कौन सी चीज syllabus के पहले, इस chapter का overview बोलने से पहले कि हमने पूरा का पूरा ले लिया, income tax law, ऊपर ऊपर से समझ आ गया है, कुछ और चीज़े बढ़ लेते हैं, section 4, charging section है, आप से कभी भी पूछा जाए, किसी भी MCQ के तूप, कि charging section कौन सा है, पूरे के पूरे income tax act का, तो आपको माग करना होग section number 4, क्यों, फेले देखे, charging section का मतलब क्या होता है, section that levies the charge of tax on the assesses, तो income tax act का charging section कौन सा है, section number 4, क्यों, ये provide क्या करता है, देखे, it provides that income tax is a tax जो भी levy करा जाता है, इनसान की total income पे, जो भी उसने previous year के दौरान कमाई होती है, हर इनसान ने, every year, every person ने, जो भी income कमाई होती है, total income, previous year के दौरान, उस पे लगने वाले tax को बोला जाता है, income tax, अब ये section अगर नहीं होगा, देखे, कितनी छोटी से line है, लेकन अगर ये ही नहीं होने वाला, तो आप कितना ही बताते रही है, इसको income बोला जाएगा, इतना tax rate लगेगा, बगेरा बगेरा, क्योंकि आपने ये ही नहीं बताया, income tax, जो कि आप करने की बात कर रहे है, उसका मतलब क्या है, तो line बहुत छोटी सी है, लेकिन इसकी significance बहुत बड़ी निकल के आती है, तो इसलिए इसको बोला जाता है, charging section, ये charge लगाता है, किसी भी इंसान की income पे एक liability बना देता है, कि उस income में से सरकार को आपको कुछ ना कुछ हिससा देना पड़ेगा, जिसको बोला जाता है, income tax, और जैसे ही income कमाल होगी, वो जितना हिससा निकल के आए, income tax का, वो तुम्हारा पैसा नहीं कलाएगा, सरकार का पैसा कलाएगा, जो कि तुम्हारे पास पढ़ा है, तो इसलिए बोला जाता है, इसको charging section, हाँ tax का charging section होता है, जैसे की GST के अंदर, हमने CGST के लिए कौन सा charging section बढ़ा था, section number 9 बढ़ा था हमने, अगर आपको याद आ रहो तो, IGST के लिए हमने कौन सा charging section बढ़ा था, section 5 बढ़ा था, जिसमें मैंने आपको बताया था, IGST वाले section learn करने की जरुद नहीं है, next चीज, as a thumb rule, remember that whenever anything is done by the authorities, कौन से authorities, tax authorities, mark कर लीजे, tax authority, अगर कोई भी काम कर जाता है, tax authority के दुबारा, which is against the interest of the SSC, SSC मतलब taxpayer, अगर taxpayer के खिलाफ आप कोई भी काम करेंगे, उसको बोलेंगे, आपने 12 रुपे का tax दिया था, नहीं, कम दे रखा है, 18 लाग देना चाहिए, यानि कि 6 लाग रुपे और दो, आप उसके against कोई काम कर रहे हैं, उस पर कोई penalty लगाते हैं, उस पर कोई interest लगाते हैं, कोई भी काम करते हैं, जो कि against निकल कि आता है किसी taxpayer के, उस case में, SSC will have to be given a reasonable opportunity of being heard before doing such act, यानि कि department को SSC के खिलाब कोई भी काम करने से पहले, कर लीजे, जो भी करना चाते हैं, कर लीजे, लेकिन एक बार बोलने का मौका आपको देना ही पड़ेगा किसको taxpayer को, कि तुम बताओ कि तुमारे against ये काम क्यों ना करा जाए, तो पहले notice आपको भीजना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा, कि हम ये काम तुमारे against करना चाते हैं, क्योंकि तुमने सही काम करा है, तो बातचीत तो कर लो, नहीं तो unnecessary तुम क्या करोगा, तुम सीधा order issue करोगे, department order issue करेगा, कि 6 लाग रूप extra दो, वो इनसान कहेगा, कहां के 6 लाग रूप extra दो, तू जो income मेरी बता रहा है, वो मेरी नहीं मेरे पड़ोसी की है, तो क्या आपका court में जाने वाला है, दोनों court में लड़ोगे, court का time खाने के बाद आपको पता चलेगा, ये order raise ही गलत करा गया था, तो पहले एक बर उसे पूछ तो लो, हो सकता है, वो उसी time पर तुम्हें बता देता, मेरी income नहीं है, पड़ोसी की है, पड़ोस के हलवाई को पकड ये तो आपको देना ही पड़ेगा, वो ही चीज़ आपके दिमाग में एक process की तरह बैठा भी होना चाहिए, कि ऐसा होता है, most cases में, ये general rule है, thumb rule है, हर case में लगेगा क्या, ने, जहां पे नहीं लगेगा, बता दूगा specifically, example, before passing कोई भी assessment order, या फिर penalty order, या फिर before resigning, any approval granted to assesi, resigning मतलब क्या होता है, कोई भी काम करने के लिए आपको approval दिया गया था, वो वापस लिया जा रहा है, अब आप वो काम नहीं कर पाएंगे, तो तीनों इसे कोई भी काम करने से पहले, जो भी against जाते हैं assesi, कि आपको क्या करना पड़ेगा, ये देनी पड़ेगी assesi को, reasonable opportunity of being होड, ठीके जी, आगे देखे, ये मैंने लिखा process of computing tax, उपर लिख लिजेगा, read after finishing the syllabus, because अभी आपको समझ नहीं आने वाला, इसको मैं जल्दी से read कर दूँगा, लेकिन समझ नहीं आने वाला क्यों, एक एक point के respect में पूरा-पूरा chapter है, जो कि हमें पढ़ना है, और तब ही करेंगे, एक एक चीज crystal clear होगी आपके दिमाग में कि पूरा process होता है, किसी भी इनसान का income tax निकालने का, तो दिखिए, act का नाम क्या है, income tax, यानि कि किस पर लग रहा है tax, income पे लगने वाला है, goods and services tax, GST, आपके syllabus का पाठ है, किस पर लगता है, goods and services, उनकी value पे लगता है, तो यहाँ पे income tax लगने वाला है income पे, income का मतलब क्या होता है, income equals to revenue minus expenditure, मैंने आपको 10 करोड रुपे का माल बेचा है, खरीदने में मुझे 3 करोड रुपे का खर्चा हो गया था, तो मेरी income कितनी होने वाली है, 7 करोड रुपे की, कैसे revenue 10 करोड का, minus expenses 3 करोड के, 7 करोड रु हो सकता है, पूरे 3 करोड को क्लेम करने दें, हो सकता है उतने भी अलाउना करें, जतने आप कह हैं कि आपने खर्चे करें, कौन से खर्चे अला होंगे कौन से नहीं होंगे, कैसे बता चलेगा, income taxad के provisions को बढ़ के बता चलेगा जो कि हमारे syllabus का part है, वह जर दो करना हमें, हम कौन सा rate apply करा जाता है जहांपे income multiplied by rate आपको income tax बता देती है कि कितना income tax निकल के आ रहे है this is the whole process that we will have to follow ये पूरा कपूरा आग पढ़ने के time पे तो करेंगे एक बार देखते हैं क्या क्या चीजे करी जाती है chronological order में यानि कि पहली ये होगा फिर ये होगा फिर ये होगा ऐसे नहीं पहली ये कर दिया उसके बाद ये कर दिया फिर ये कर दिया नहीं chronological order में आगे पढ़ना है सबसे पहले हम देखते है residential status क्या है उससी का यानि कि आप resident है non-resident है उस पर depend करेगा आपकी कौन सी income इंडिया में tax करी जाती है जैसे हलकास आपको advance में बताता हूँ अगर आप इंडिया के resident निकल के आ जाते हैं यानि कि मोटे मोटे तौर पर वो इंसान जो कि इंडिया में रहता है mostly उसको बोला चाता है आपकी global जो है चाहे इंडिया में कमाई है चाहे कहीं भी कमाई है इंडिया में खर्चा कर रहे हो इंडिया के इंफ्रस्ट्रक्चर को यूज कर रहे हो तो पूरे वर्ल्ड में तुमने जो भी income कमाई है उस पर इंडिया में फिर सारी चीज़ आपको इस चाप्टर में देखने को मिल जाएगी, जो कि हमारा अगला ही चाप्टर है, इस क्लास में स्टार्ट हो जाएगी अब दिमाग में आएगा क्लासिफिकेशन की ज़रुद क्या है, सारी इंकम बही इनकम टैक्स लगने वाला है, तो ग्लासिफिकेशन क्यों करी जाएगा, और इस चीज़ का अनसर आपको कहीं पर नहीं मिलेगा, आपको सीधा बता दिये जाएगा, पांच हेट्स में जाती है classification, अगर नहीं करूँगा तो क्या दिक्कत हो रही थी? सरकार को इतनी के जरूत थी classification करवाने की There is a reason behind that Because the government has identified different rules for the allowance of expenses under various heads to ensure that only genuine expenses are being claimed. सरकार को दिक्कत क्या हो रही थी? उन्होंने अलग-अलग incomes के लिए देखा कि जब भी खर्चे claim करने की बारी आती है इंसान करने की कोशिश क्या करेगा? income tax अगर उसको कम पे करना है तो income reduce करने की कोशिश करेगा जिसके दो ही तरीके निकल के आ सकते हैं. पहला अपना revenue जितना कम दिखा सकते हो सरकार को अतना कम दिखाओ या फिर दूसरा अपने खर्चे जितने ज़ादा दिखा सकते हो तने ज़ादा दिखाओ. दोनई तरीकों से अपनी income आप कम कर जाएंगे और income जैसे ही कम करेंगे corresponding income tax वो भी कम होने बाला है. तो इंसान जब अपने expenses inflate करने की कोशिश करेगा, ज़्यादा दिखाने की कोशिश करेगा. सरकार ने sections बना रखे हैं कि यह एक खर्चा ही आपको claim करने को मिलेगा लेकिन same rule हार टाइप की income पे नहीं लगाया चाह सकता. यानि कि आपने जितने भी income कमाई थी, जितने भी revenues कमाई थे सब पे मैं single rule से आपको बता ही नहीं सकता कि यह यह खर्चे ही claim करने देंगे तब जाके मैं शौर करवा लूँगा कि आप genuine खर्चे claim करें. सब के लिएक तरीका नहीं बन सकता. कुछ incomes में सरकार ने देखा हम खर्चा लाओ करना ही नहीं चाते हैं क्यूँ यह वाली incomes अलग head के अंदर classify होंगी और इस head के अंदर कोई भी खर्चा claim करना चाते हैं तो इन section से कर सकते हैं जो कि अलग rule बताते हैं similarly कोई और income निकल की आई जिसमें सरकार ने देखा कि आपको indexation का फायदा देना चाहिए हमें कोई जो भी आपने खर्चा करा था वो दस साल पहले करा था आज के time पे उस दस साल वाले खर्चे की दस साल पुराने वाले खर्चे की value अलग होने वाली है तो इस खर्चे को हम आपको increase करने देंगे आज की value निकालने के लिए यह capital gains head में करा जाता है और सिर्फ उसी head में करा जाता है क्यों वहाँ के खर्चे claim करने के लिए तरीका अलग है सरकार ने कहा हर head के लिए जहां पे भी हमने आपको classification करने के लिए बोली 5 heads बनाने के लिए बोले वो इसलिए बोला because इन heads के अंदर कौन सी income tax होगी किस तरीके से होगी and जो भी खर्चे अलाओ होंगे वो किस तरीके से अलाओ होंगे वो तरीका ही अलग है और वो तरीक आपको बताने के लिए अलग-अलग heads हमें बनाने ही पड़ेंगे otherwise आप इन genuine expenses जो भी genuine नहीं है जो भी आपको claim नहीं करने चाहिए थे वो आप claim कर जाएंगे अपनी income को कम कर जाएंगे income tax जितना आपको देना चाहिए उतना नहीं देंगे वो इससलिए क्या करा गया है revenues को split कर दिया गया expenses को split कर दिया गया under 5 heads तो आपने जो भी income कमाई है आपको देखनी पड़े की कौनसे head की है और उस head के हैसाब से कौनसे revenues वहां पर tax होने चाहिए कौनसे खर्चे आप वहां पर claim कर सकते है head की rules आपको देखने पड़ेंगे आगे देखे compute the income under each head as per the provisions of the act यानि की 5 head में classification करने के बाद देखिएगा कौनसे revenues यहां पर taxable है कौनसे खर्चे claim करे जा सकते है बूरा process लगा के income compute करिएगा कहाँ पर हर head के अंदर यह करने के बाद आपको clubbing करने के लिए बोला जाएगा set of carry forward यह करने के लिए बोला जाएगा अभी बिलकुल समझ नहीं आएगा बाद में ही देखिएंगे respective chapters के अंदर then आपकी एक income निकल के आ जाती है जिसको बोले जाता है gross total income यानि कि कोई चीज माइनस करने से पहले ही की income gross total income कौनसी चीज़ अभी तक minus नहीं करी गई है कुछ deductions जो कि आपको अलगे लग चीज़ों पर incentivize करने के लिए दी जाती है यहाँ पर invest कर दो यह खर्चा कर दो यह वाली income कमा रहे हो वगएर वगएरा तो आपकी income जो कि normally tax होनी चाहिए थी उसमें कुछ amount of tax नहीं करने वाले कैसे इसको reduce कर देंगे by the amount of deductions जो भी हमने आपको act में provide कर रखी है अब यह करने के बाद GTI में से deductions minus करने के बाद आपके पास निकल के आ जाती है total income जिसको कभी कभी net total income बोल जाता है बट वैसी कोई term होती नहीं तो आपको सही तरीके से बोलना चाहिए total income या पर GTI GTI मतलब deduction से पहले वाली income और total income मतलब इसके बाद वाली income यह subtract करने के बाद वाली income यह जितनी भी निकल के आ जाती है उसको round off करा जाता है section number 288 A के अंदर इसको mark कर लीजे बहुत important है क्यों यह आपको किसी भी chapter में देखने को नहीं मिलेगा यह यहीं पर आपको लिखा मिलेगा इस particular analysis के अंदर बाकी सारी चीज़े detail में हर chapter के अंदर हम explore करेंगे बट यह जो round off वाली बाते हैं 288 A वाली या 288 B वाली यह कहीं और नहीं लिखी है इसलिए इसको mark कर लीजे यहीं से आपको पढ़ना होगा section 288 A कहता है अगर आपकी total income जो भी निकल के आई है वो मान लीजे multiple of 10 में नहीं है ऐसी कोई figure निकल के आगी है मान लीजे 256892 256892 10 में क्या 0 है? नहीं is this a multiple of 10? No it is not तो उस case में आपको क्या करना होगा? round off करना होगा income को to the nearest multiple of 10 and for this purpose any part of the rupee consisting of payse shall be ignored यानि की मान लीजे यह figure निकल के आए थी 256892.89 तो पहले इस वाले portion को इसको तो इंग्नोर कर दीजे यहां पर जो भी figure दी चाहे 99 हो चाहे 0.01 हो दोनों को ही आपको ignore करके चलना है ठीक है जी इसको तो मैं काट देता हूँ उसके बाद क्या बोला जा रहे देखी देर आफ्टर अगर amount जो भी आपका निकल के आ रहे है वो multiple of 10 नहीं है which in our case is not a multiple of 10 तो फिर आप क्या करेंगे last figure check करिए यह जो निकल के आ रही है तो मैं क्या करूँगा पिछले multiple of 10 वहाँ पे round off कर दूँगा पूरी figure को which is why मेरा answer निकल के आ जाएगा यहाँ पे figure होगी 256 and 890 this is what my answer is going to be मान ली जो उपर निकल के आता 256,897 तो मैं round off करके पहुचा देता 256,900 वहाँ पे तो दोने examples लिक लिजेगा बस कोई rocket science वाली चीज़ नहीं थी basic सी चीज़ है यह rounding off आपको दो बार करनी होती है पहले जब भी आपने total income निकाली होती है उसको करना होता है round off इसको मत कर दीजेगा कि GTI आई है decimals में आई है या फिर units digit में आपकी 10 का multiple नहीं है जिसपे tax rate multiply करके आपका income tax निकल के आता है तो पहले इसको आपको round off करना है कहाँ पर section 288A के अंदर यह बताता ही कि ऐसे round off करना है उसके बाद आप क्या करते हैं जो भी income निकल के आ जाती है उसपे tax rates multiply करे जाते हैं जो करने के बाद क्या होता है आपको पता चल जाता है कितना tax निकल के आ गया जितनी भी tax liability निकल के आती है उसको increase या फिर decrease करा जाता है with the surcharge, rebate और marginal relief अगेरा अगेरा to arrive at the tax liability इतना tax था उसमें ये सारी चीज़े increase करिये या फिर ये चीज़े decrease करिये जितना भी amount निकल के आ जाता है उसको बोला जाएकर tax liability जितनी भी tax liability निकल के आ जाती है उसमें से आप minus करेंगे जितना भी tax आपने already साल के दौरान pay कर दिया है क्योंकि remaining amount है आपका payable निकल के आएगा example के तोर पे मेरी tax liability 10 करोड की निकल के आती है लेकिन साल के दौरान ये कुछ चीज़े होती है पढ़ेंगे आगे जागे detail में इन तरीकों से मैंने 7 करोड रुपे already pay कर दी है तो अब कितना payable amount निकल के आ जागा 3 करोड रुपे का और alternatively सोच के देखिए मेरी tax liability निकल के आ रही थी 10 करोड रुपे की मैंने इन तरीकों से पूरे साल में 12 करोड रुपे already दे दी है तो जादा दे दी है तो भैस अब 2 करोड रुपे तुम्हें मुझे refund करने पड़ेंगे मुझे कुछ नहीं देना है तो जो भी amount है वो ऐसे ही निकल के आएगा जब आप compare करेंगे इसको और इसको compare करेंगे तो ये minus करने के बार तो ये भी आपको process करना होता है अभी मेरे जितनी चीज़े आपको बोली उसमें आपको ये भी समझने आयोगा ये सारी terms क्या है ये भी समझने आयोगा ये सारी terms क्या है समझ आएगा कैसे detailed chapters है आगे जाके बहुत detail में सब कुछ समझ आ जाएगा बहुत easy लगेगा लेकिन अभी तरक आपको समझ आ क्या जाना चाहिए था आपको दो चीज़े round off करनी है ये वाली और ये चीज़े round off करनी है तो ये ये नहीं ये round off करना है tax payable or the refundable जो भी case को minus करने के बाद निकल के आता है from this figure तो ये दोनों ही चीज़े आपको round off करनी होती है in sections के अंदर provide कर आ गया है rounding off का तरीका क्या है वो मैंने आपको यहाँ पर बता है same तरीका यहाँ पर भी लगता है तो ये तरीका आपके दिमाग में chapters laid down है जैसे कि सबसे पहला chapter हमारा ये निकल के आएगा जिसमें ये निकालना सीखेंगे उसके बाद ये incomes निकालनी सीखेंगे हम बगेरे बगेरा तो एक ही करके सारे chapters पढ़ते जाएंगे सब कुछ आपको clear होता जाएगा syllabus complete करने के बाद आप इसको देखेंगे बहुत easily सब कुछ समझ आ जाएगा अभी जितना overview लेना था मैं पूरे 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 act का वो हमने ले लिया है अब हम चालू कर पाएंगे main act को और कोई चीज रहगी है क्या ये देखें presentation tips ये भी आपको मेरे material के अंदर देखने को मिलेगी और कापी सारे chapters में end में आपको कुछ मैने tips ये भी दे रखी है कि ICA के question solve करने के लिए कौनसी कौनसी चीज़े हैं जो कि आपको extra पता होनी चाहिए act में नहीं है circular notification किसी भी law के अंदर कहीं पर भी आपको लिखी नहीं मिलेगी लेकिन अगर आपको question solve करने हैं तो कुछ extra चीज़े हैं जो कि ICA आपको trick करने के लिए confuse करने के लिए वो भी मैंने आपको chapters के end में दे रखी है अब ये तो overview वाला chapter था इसके कोई questions अपने आप में नहीं होते which is why यहां पर आपको ऐसा कोई देखने को नहीं मिल रहा है इसा कोई provision यह चीज़े आपको tips की तरह बताई जारे हैं question solve करने के लिए लेकिन बाकी सारे chapters में आपको chapter के end में some tips to solve questions इसा वाला एक portion मिलने वाला है जहां पर आपको multiple tricks देखने को मिलेंगी जो की आपको आई से confuse करने की कोशिश करेगी मैंने आपको पहले ही बता दी हैं तो paper में घुसने से पहले जब आप module को पढ़े रहोंगे वो भी चीज़े आप पढ़के जाएंगे as a result of which आप गलतिया नहीं करने वाले जहां पर आई से expect करती है कि आप गलतिया करने वाले हैं तो हम एक step आगे होगे चलेंगे ताकि paper में दिक्कत ना हो कुछ presentation tips देख लीजे you do not have to necessarily write the bare act language in the exam यानि कि student का question उट क्या आता है कभी-कभी यहां पर हमने जो language use कर रहे है मैंने bare act खोल के देखा bare act में थोड़ी different language है या मुझे वो ही language लिखनी होगी या फिर ये language लिखके काम चल जाएगा वो ही मैंने आपको बताए bare act की जो language होती है यानि कि जो भी document पास करा जाता है act, notification, circular उसकी कोई एक language होती है जिसको analysis करके बहुत deep तरीके से chart format में आपको किसी भी format में आपको समझाया जाता ही materials के अंदर दिमाग में आएगा अगर मैंने वो ही language follow नहीं करी word by word सेम चीज नहीं लिखी कहीं मेरे marks तो नहीं कट जाएंगे doubt बिल्कुल valid है इसलिए मैंने का पहली class के अंदर पहले chapter में ही आपको वो ही चीज समझाय जाए कि आपको वो format यूज करने की ज़रत नहीं है और इसी चीज को back करने के लिए मेरी statement को back करने के लिए मैंने आपको बोला ICI के material एक बार खोल के देखेगा बेराक मैंने आपको बता दिये कहां से देखने को मिल जाएगा ICI के material भी खोल की देखेगा आपको देखने को मिलेगा multiple sections के अंदर ICI ने बेराक के language को use नहीं कर रखा बस technical words जो भी हैं उस particular बेराक के अंदर same copy करे जाते हैं ICI के material में यहां पे भी आपको ICI के material की ही language मिलने वाली है लेकिन क्या word by word आपको same चीज़ लिखने है paper में नहीं, that is not required refer the bare acts of any section and then see how ICI has presented them in their material to reassure yourself that modifying the language a bit to make things simpler is allowed till the time you do not change the intent or the meaning of the provision आपको intention change नहीं करनी provision की meaning change नहीं करना words जो भी technical words हैं वो आपको use करने ही पड़ेंगे, इस material में भी मिलेंगे ICI के material में भी मिलेंगे उनका आप change नहीं कर सकते, उनका आप skip नहीं कर सकते लेकिन बाकी जो चीज़े हैं उन words का थोड़ा बहुत play कर सकते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली word by word आपको चीज़े रटने की ज़रूरत नहीं है इतने बड़े जो subjects होते हैं यहाँ पर ICI को रट्टू तोते नहीं चाहिए होते हैं लेकिन EIS के सम्से subject की बात करेंगे वहाँ पर ICI को चाहिए आप रट्टू तोते बने जो भी हमने pointers बना दी हैं headings बना दी हैं उनमें आप एक word भी उपनीचे करके देखेगा marks कर जाएंगे 200 pages का पूरा module है और उसमें सिर्फ रटने वाली चीज़े हैं तो ICI कहती है इतना basic सा material है यहाँ पर रटके जाओ चीज़े point के अंदर की चीज़े चेंज करनी है कर दो heading change नहीं कर सकते लेकिन taxation जैसा subject जहाँ पर सारी इतनी logical चीज़े है learn करने वाली चीज़े और इतना बड़ा subject है यहाँ पर practically possible ही नहीं कि आप word by word चीज़े learn कर भी लें अगर मैं आपको बूल भी दूँगा ना कि पूचा जाए का word by word तो भी नहीं कर पाएंगे आप क्या मैं भी नहीं कर सकता और यहाँ पर expect भी नहीं करा जाता हमें professionals मनना है जिनको पता होना चीज़े taxation laws के अंदर provided क्या है हमें रट्टू तो तो नहीं मनना जो कि word by word same चीज़े repeat कर सकते हैं तो आप जब तक सारी की सारी चीज़े जानते हैं सही technical words उस करते हैं presentation का आपका तरीका सही है आपको provision सही से पता है आपके कोई इंसान marks नहीं काट सकता कोई काटना चाहेगा भी नहीं वह चीज़ अपने दिमाग में टालिएगा और चीजों के logics, चीजों को present करने का तरीका questions की practice, सारी चीज़े हम कहां पर करने वाले हैं class के अंदर करने वाले तो बेफेकर होके सारी की सारी classes attend करिए logic समझे सारी चीज़ों के मज़े आएंगे आपको पढ़ने में भी और paper में भी जब marks निकल के आएंगे लगेगा सारी सारी मैनत वहत वाल थी चलिज़े, आगी देखे Throughout this material, you will observe that important stress words are highlighted by capitalizing them and certain sentences are put in between inverted commas जैसे की ये देखे From tax liability, यहाँ पे inverted commas है Subtract the advanced tax paid TDS, TCS, etc, यहाँ पे inverted commas बंद हो गए, to arrive at tax payable or refundable, अभी inverted commas आपको paper में use करने क्या, कभी नहीं करने पूरे material में भर भर के आपको ऐसे चीज़े देखने को मिलेंगी, चीज़े capitalize करी गई है जैसे की यहाँ पे देखी lower, capitalize करके लिखा है पेपर में आप ऐसे लिखेंगे नहीं, आप normally लिखिएगा जो की grammatically correct तरीका है उसी तरीके से लिखिएगा उस तरीके से आपको लिखने की ज़रुत नहीं नहीं capitalizing इसे follow करिएगा नहीं inverted commas को follow करिएगा दिमाग में आता है फिर मैंने ऐसा क्यों कर दिया आपके लिए readability चीजों को learn करना वो बहुत असान हो जाएगा अगर ऐसे आपको मेलेगा पूरे का पूरा material तो क्यूं? capitalize जहां पर भी कर रखा है आप इसको stress से पढढ़ेंगे आपका दिमाग ही वैसे पढ़ने वाला है तो आपका emphasis जाएगा न सारे-सारे words पर जहां पर जाना चाहिए और दूसरी चीज ये inverted commas को क्या होता है आप sentences को जैसे break करकर पढ़ना चाहिए चीजों को अच्छे से interpret करने के लिए वैसे कर पाएंगे इन words को आपको साथ में पढ़ना है इन words को आपको साथ में पढ़ना है तो confusion नहीं होती नहीं तो कापे बार होता गया है आप गलत words के साथ गलत चीज़ को पढ़ जाते है जिसकी एवर आपको कापी sections में दिछाउंगा भी अगर आप inverted commas वाले जो words है इनको ना साथ पढ़के मान लीजे, इसके साथ पढ़ लेते हैं in words को, मतलब बदल जाएगा, यहाँ पर नहीं बदल रहा, लेकिन काफे sections में दिखा दूँगा, मतलब बदल जाता है, तो आपके लिए असान बनाना, interpretation कैसे करी जाए, उसके लिए करा गया है, यह दोनाई चीजों को use, capitalization को भी, inverted commas को भी, और multiple जबब आपको देखेगा भी, यह help भी करेगी, लेकिन paper में यह चीजे मत करिएगा, आपको grammatically सही तरीके से करना है paper में present, बस learn करने के लिए, चीजे समझने के लिए, इन tools का भरपूर फायदा उठाइएगा, आपको मज़ा भी आएगा, और आपको पता भी चलेगा, आके पढ़ते पढ़ते कि कैसे यह चीजें बहुत जादे important हो जाती है, ओकी जी, chapter number 1 हमारा totally complete हो गया है, page number 4, page number 5 in fact, यहां तक हमने पूरा पढ़ लिया है, अब आते हैं next chapter पे which is chapter number 2, which tells us about residence and scope of total income, मैं सोच रहा हूँ यह भी मैं आपको आज ही करवा हूँ या फिर यह कल वाली class में करें, मतलब आपके लिए जादा ही load ना हो जाए पहले टेपे, कर लेते हैं, आज भी इसको पढ़ लेते हैं, इसके बारे में काफी सारी चीज़े पढ़ लेते हैं, जैसे कि person की definition, यह बहुत बड़ी होने वाली है, GST में मैंने आपको multiple times बोला था, कि GST में भी आपको ऐसी terms देखने को मिली थी, जैसे कि HUF, company, firm, AOP, BOI, तब मैंने आपको बोला था, अभी इस पे जादा stress मन दीजे, क्योंकि GST में बहुत जादा implications नहीं हैं चीज़ों की, कि कौन HUF है, कौन company है, कौन firm है, इससे taxation का तरीका ही change हो जाएकर, नहीं, वहाँ पे सारे ही लोग जो भी tax पे निकल के आ रहे थे, चाहिए किसी भी form के हो, सब पे similar tax लगता था, लेकिन income tax में बहुत major implications हैं, individual, HUF, company आप जो भी बनते हैं, उसके basis पे आप पे लगने वाला tax उसका तरीका ही बतल जाता है, which is why, यहाँ पे बहुत detail में पढ़ना पड़ता है, आप हैं कौन, ताकि आपको पता तो चले, कि जिस भी इंसान ने income कमाई है, उसको किस capacity में tax करना है, individual की capacity में, HUF की में, company की में, इसका मतलब क्या है, क्योंकि पहली बार आप पड़ने अपनी जिंदगी में इस टर्म को, तो यह समझना बहुत important हो जाता है, कि यह है कौन, बात में देखेंगे, इन्होंने जितनी भी income कमाई है, उसको tax कैसे करा जाता है, पहली यह बताओ, यह है कौन, वो ही मैप को बताने वाला हूँ, H.U.F, Company, Firm, A.O.P., B.O.I., वगरे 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 वट आदीस पीपल, वट आदीस फॉर्म अप पता ही है, आप और मैं, नाचरल परसंस जो होते हैं, living beings जो होते हैं, उनको बूला जाता है individual, इसके लावे जितनी भी organizations हैं, सारी fictional हैं, यानि कि paper पे exist करती हैं, लेकिन ये भी income कमा सकती है, इनकी income इनके हाथ में tax होती है, किस तरीके से होती है, किस rate से होती है, बात में देखेंगे, लेकिन ये होते कौन है, वो जानना शुरू करते हैं, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं, chapter number 2 को, which is residence as scope of total income, definition of some terms, पूरे के पूरे act के लिए, दीकिए section 2 में मैं आपको बताया था न, जो भी definition देखने को मिलेगी, वो पूरे act के लिए होगी, यानि कि पूरे act में person word, कहीं पे भी used मिलता है, मैं उसको इसी तरह से interpret करूँगा, unless otherwise specified, what do I mean by unless otherwise specified, कि इसी section के लिए मान लीजे बूल दिया गया, कि section 1, 1, 2 के लिए, person का मतलब ये होगा, और वहां पे कोई और मतलब बता दिया गया, अभी के लिए मैंने आपको क्या बता है, ये वाले section में जो भी definitions आती है, पूरे act के लिए होती है, तो समझते हैं person का, इस act के लिए क्या मतलब होने बाला है, और important क्यों है, section 4 में हमने पढ़ रहा था, every person, every year के अंदर, every previous year के अंदर, जितनी भी income कम आता है, उस पर लगने वाला income tax, उसी को बोले जाता है income tax, मतलब उस पर लगने वाले tax को बोले जाता है income tax, every person, what do you mean by a person, यहां पर पता है क्या, person के अंदर देखिए सारे-सारे लोग आ जाते हैं, individual, HF, company, firm, AOP, BUI वगर वगरा तो यहां से चालू करते हैं, individual का मतलब क्या होता है, it includes a minor person और a person of unsound mind, यानि कि कोई भी इंसान जो की बच्चा है, 18 साल से कम की एच का है, उसको भी बोला जाएगा क्या individual, includes मतलब, यह लोग तो person की definition के अंदर आएंगी ही आएंगी, क्योंकि आपने लिखके बता दिये लिए कि इनके इसके लावा किस इनसान को individual बोला जा सकता है, बिल्कुल बोला जा सकता है, क्यों यह illustrative definition है, not exhaustive, तो हमेशा includes, means, means, छोटे-छोटे words हैं, इन पर ध्यान दीजे, ऐसे ही आप सीखेंगे art of interpretation, नहीं तो, किसी भी इनसान की तरह रट के बैट जाएंगे पूरे के पूरे आट को कभी भी काम नहीं मिलने वाला, ना ही job में, ना ही business में, एक छोटी से चीज समझ के चलिएगा, income tax, B.com में भी पढ़ाया जाता है, C.E. में भी पढ़ाया जाता है, CS, C.E. में और 13 courses है, इंडिया में भर-भर के courses है, जहाँ पर आपको income tax के बारे में पढ़ाया जाता है, लेकिन, सबसे ज़्यादा एक chartered accountant जाना जाता है, taxation field में, क्यों? हमने इनाम कमाया है, हमें मिला नहीं है कहीं से, पर इनाम जो हमने कमाया है न, यह हमारी certificate से जादा, C.E. के certificate से जादा हमारी knowledge ने कमाया है, अगर आपके पास knowledge नहीं होने वाली, चीज़े आपको नहीं पता होंगी, तो उस तरीके से, अगर आप रटने की बात करते हैं, तो रटने वाला काम तो पूरी दुनिया ने कर रखा है, आप compete कैसे करेंगे, आप उन लोगों से उपर कैसे आएंगे, knowledge के basis पर आएंगे, जो कि हर इंसान को consume करने का मौका भी नहीं मिलता है, आपको मौका मिला है, इसको यूटिलाइस करिए, चीज़े समझिए, मैं आपको पूरे कोर्स के दौरान, बार-बार इसी चीज़ पर हो थोड़ा मारता रहा होंगा, कि knowledge पर focus करिएगा, exams पर focus मत करिएगा, यह देखते हैं, आपके अंदर कितनों के अंदर एक कील पहुचती है, कितनों के अंदर नहीं पहुचती है, चलिजी, इंडिविजुल इंक्लूट करता है कोई भी minor person, यानि कि 18 साथ से कम का इंसान, और परसन और अंसांड माइड, दोनों को ही बोला जाएगा, इंडिविजुल, इनकी जितनी भी इंकम होगी, वो assess होगी, इनके ही हातों में, लेकिन, but assessment, यहनकी इंकम निकालना, और उस पर tax लगाना, in such cases, is made on the guardian or the manager of such person, यानि कि जो भी इंसान इनकी देखबाल रखता है, उसको बोला जाएगा कि तुमको income tax देना पड़ेगा, क्यों यह बच्चा ही, यह नहीं समझ पाएगा, और यह इंसान भी unsound mind का है, यह income अपनी calculate करना, उस पर tax calculate करना बगएरा बगएरा, वो सारे काम नहीं कर पाएगा, तो जो भी guardian या फिर manager, और such person who is entitled to receive his income, आपकी income जो भी इंसान आपके बहाफ पर receive कर रहा है, उसी इंसान को बोला जाएगा, इस income से जितना भी tax देना बनता है, वो भी तुमें ही देना पड़ेगा, किसके बहाफ पर, इसके बहाफ पर, ठीक है जी, in the case of a deceased person, मान लिजे, किसी इंसान की death हो गई है, Mr. A की death हो गई है, तो A की death होने के बाद, इनकी जो भी legal representative होंगे, उनको देना पड़ेगा, इनकी income पे लगने बाला tax, मतलब मान लिजे, साल के दौरान अपने पूरी income कमाई थी, और जब tax देने की बारी आई, assessment year के अंदर, उस time पे आप चल बसे, तो हुआ कि आपने tax नहीं दिया, लेकिन साल के दौरान income कमाई थी, अब latest से आपके बच्चे, आपकी वाइब की property को claim करते हैं, वो कहते हैं, इन भाइसाब की latest से 10 करोड की property थी, सारी की सारी हमारे नाम होगी, तो सरकार कहते हैं ठीक है 10 करोड की इनकी property थी आपके नाम पे होगी, लेकिन ये जो 10 करोड की property आप ले रहे हैं भाइसाब की कोईने को ही liability भी थी, tax liability, इनको 25 रुपे का tax देना था, इनके legal representatives पर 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 आपको बता है आप और में natural beings, human beings, जो की physically touch करे जा सकते हैं, feel करे जा सकते हैं, उनको बोला जाता है individuals, होता है, इसको हम एंड में बढ़ने वाले हैं, अभी आप यहां से बस देख लीजे, इसको define नहीं करा गया है, इसका मतलब क्या होता है, more discussion done in the notes given below, नीचे जब आप देखेंगे, तो यहां पर, मैंने अच्छर को यह बारे में बहुत detail में आपको बता रखा है, किसको HF बोल जाता है, किसको नहीं बोल जाता है, वो सारी चीज़े देखेंगे, लेकिन यहां पर हलका पुलका आपको बताया गया, वो दीख लीजे, इवन Jain Undivided Family और Sick Undivided Family, इनको भी HF ही बोल जाता है, income tax act में, वैसे, Jain एक अलग religion होता है, हिंदू उसके साथ नहीं चलता हो, Sick अलग religion होता है, हिंदू नहीं बोल सकते हैं, तो यहां पर भी Jain Undivided Family, यह भी एक concept निकल के आता है, Sick Undivided Family, यह भी एक concept निकल के आता है, लेकिन पूरे act में, हर जगा पर यह थोड़ी लेखेंगे, Hindu Undivided Family, Jain Undivided Family, तीनों पर यह provision लगेंगे, नहीं, तीनों पर सेम प्रोविशन लगाने थे, तो यह नहीं नहीं क्या बोल दिया, यह नहीं नहीं कहा है, Hindu Undivided Family, हम पूरे act में यहीं words लिखते जाएंगे, और जहां पर भी यह लिखा होगा है, न हुए, तो मान के चलना, J-U-F, इन पर भी सेम प्रोविशन लग रहे हैं, मान की चलना, ठीके जी, कंपनी की बात करते हैं, यह section 2 में अलग से आपको बताई गई है, आगे जागे detail में देखेंगे, तो यहां पर chart में खदम नहीं करने वाले इन दोनों को बहुत detailed concepts है, नीजे notes में देखेंगे, इसका मनलब क्या होता है, same meaning as that given in the Indian Partnership Act 1932, यानि कि अगर हमने firm term उसकर लिए है, आप मान के चलिएगा partnership firm उसी की हम बात कर रहे है, and it includes LLP also, यानि कि limited liability partnership, unlimited liability partnership, दोनों ही include हो जाती है, इस वाली term के अंदर, दोनों के लिए taxation के अगर बात करी जाती है, same तरीके से होती है, unless otherwise provided, यानि कि कुछ cases में हमने बोल रुखा है, LLP के लिए अलग तरीका है, taxation का normal partnership के लिए अलग तरीका है, जहाँ पर बोला है, वहाँ पर उस तरीके से interpret करिएगा, otherwise जहाँ पर भी हमने सर्फ firm term use करी है, मान के चलना है, LLP, normal partnership, दोनों के लिए ही same चीज़ बोली जारी है, even a minor, जो भी admit करा जाता है, partner की तरह वो valid होता है, for the purpose of income tax act, very very important word, for the purpose of income tax act, partnership act खोड़ के देखिएगा, minor के लिए अलगी तरीका बताया जाता है, सारे ही चीज़ों के respect में, liabilities, assets, वगेरा वगेरा, आपको exceptions बताई जाती है, minor को बहुत सारे फायदे दिया जाते हैं, लेकिन income tax के जब भी बात करी जाती है, कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं, you are just like any other partner in the firm, चाहे major partner हो, चाहे minor partner हो, आपकी दोनों की जितने भी incomes निकल के आ रही है, उनकी taxability exactly same होने वाली है, तो इस act के लिए minor का मदब अलग होने वाला है, अलग-अलग treatment होने वाले हैं, लेकिन हमारे act के लिए income tax fact के लिए आप दोनों ही same हो, चाहे minor चाहे major, AOP, अब ये क्या है, AOP का मदब होता है association of persons, लिकना चाहते हैं तो लिख लीजे, चाहते हैं तो क्या लिखी लीजे, और इसका मदब होता है body of, इंडिविच्ड़ल्स, मेरी राइटिंग दे के कोई भी मुझे जज नहीं करेगा, starting classes मैं आपको ऐसी राइटिंग देखने को मिलती है, जब मैं छोटा लगता हूँ या पर जल्दी जल्दी रखता हूँ, आगे जाके आपको पते चलेगा मेरी असली राइटिंग क्या है, उसके basis पे जज करेगा, इसके basis पे जज मत करेगा, अभी मैं कोशिश नहीं कर रहा हूँ, डंकी राइटिंग लाने के लिए, इसलिए ऐसी राइटिंग आ रही है, जब कोशिश करूँगा, अट इलीस्ट पांच परसन बेटर राइटिंग आएगी, उतनी बेटर होगी, उससे जाधे बेटर नहीं होने वाली, तो देखिए, AOP, जिसकी हमें फूल पॉर्म देख ली, अब तो आपको मतलब समझ आ गया होगा, पूरा का पूरा Association of Persons क्या होता है, कुछ भी नी समझ जाया है, मैं समझ जाता हूँ, Association of Persons, तोड़ के पढ़ने की कोशिश करते हैं, English में Person का मतलब क्या होता है, वो तो हम देखी रहे हैं, किसी को भी Person बोला जा सकता है, चाहे Human Being, चाहे बाकी Organizations, जो की Paper पर exist करती हैं, Association का मतलब क्या होता है, दो या फिर उससे जादा लोगों का साथ हाना, तो अगर मैं Association of Persons साथ में पढ़ता हूँ, क्या ऐसा बोला जा सकता है, Individual HF Company, मानली ज़िए साथ में आके कोई भी काम करते हैं, income कमाते हैं, साथ मिलके, तो वो बोली जाएगी AOP की income, बिल्कुल ऐसा बोला जा सकता है, कुछ-कुछ concept आपके दिमाग में आ गया होगा, जितनी भी चीज़े मैंने बोली, आपके भी दिमाग में आया होगे, चलो यह तो शायद मैंने जादा बोल दिया, आपके AOP के हाथ में, यहनि कि बोला जाता है, AOP ने कोई भी income कमाई है, और detail में यहाँ पर पढ़ाता हूँ, जाद अच्छे से समझाएगा, persons, not just individuals, तिर्फ individuals नहीं, यह कि multiple individuals, आप भी साथ में आ सकते हैं, कोई भी साथ में आ सकते हैं, इंडिविजोल भी हो सकते हैं, इंडिविजोल और कमपनी भी हो सकती है, इंडिविजोल कमपनी फर्म, कोई भी combination हो सकता है, इसलिए हाँ पर वर्ड यूज करा गया है, persons, not individuals, नीचे देखी वर्ड क्या यूज करा गया, individuals, उपर बोला गया है persons, इसलिए अबाइडर है, persons who get together for a common purpose or action, and object must be to produce income, यानि कि तीनों आप क्या कर रहे हैं, तीनों, चारों जितने का भी आपने combination मनाया था, सारे के सारे साथ आए हैं, common purpose के लिए, common action के लिए, common goal अचीव करने के लिए, जो कि business करना हो सकता है, पर कोई भी चीज़ हो सकती है, और आपको objective क्या होना चाहिए, कि आप income कमाएं, यह निकी बस साथ आगए, income वैसे ही हो गई, वैसे हो गई ही सोचा था, साथ आए ही से लिए थे, ताकि income हो पाए, किसी नगी सी तरीकी से income कमा पाएं, तो आप सब के साथ आने को बोला जाएगा, association of persons, example, co-airs, codonies, वगेरा वगेरा, जो की जॉइन होते हैं, for a common purpose, they are accessible as an association of persons, co-airs का मतलब क्या होता है, मान लीजए, कोई इंसान थे Mr. A, उनके बच्चे थे, B and C, and उनकी वाइफ थी, इनकी डेथ हो जाती है, और इनकी डेथ होने के बाद, कि इनकी डेथ हो जाती है, इनकी डेथ हो जाती है, इनकी चांदनी चौक में एक दुकान थी, जो कि चांदनी चौक की दुकान, बहुत शानदा चलती थी, नाम बन चुका था, क्योंकि एक दुकान तीन लोगों में डिवाइड नहीं करी जा सकती, बेचनी पड़ीगे और जितना भी पैसा निकल के आया, मान लीजे, 45 करोड निकल के आते हैं, तो तीनों को 15-15 करोड मिल जाएंगे, यह जिस भी तरीके से बढ़वारा होगा, वो हो जाएगा, बढ़व अपने पास चानी चौक वली जो भी दुकान थी आपकी, उसको वैसे ही चलने दीजे, और इसको Association of Persons की तरह चलाएगा, जहां पर आप दोनों लोग साथ आ गए हैं, किस चीज के लिए, आप दोनों तीनों जो भी लोग हैं, सब साथ आ गए हैं, और साथ आए किसले हैं, income कमाने के लिए, objective क्या था, to produce income, तो साथ आ गए हैं, आपकी जितना भी share निकल के आता था इस property में, one third, one by two, जो भी था, उसको आपने पूल इन कर दिया, कि ठीक है, दुकान को चलने दो, हमें बटवारा नहीं करना है, यह दुकान income कमाईगी, और जो भी income कमाईगी, वो कि किसके हाथ में tax करी जाएगी, वो question out क्या आता है, सरकार इसको बोले, पूरा का पूरा इस दुकान की income से तुमें tax देना पड़ेगा, नहीं, इसको बोले तुमें देना पड़ेगा, नहीं, इसको बोले तुमें देना पड़ेगा, नहीं, इंकम पे तीनों ही हाथ खड़े होगा physically आप responsible हो जाएंगे tax देने के लिए लेकिन सरकार tax किसको करेगी association को करेगी जिसके नाम पे दुकान चल रही होगी तो ये तो पहले example होगा co-airs ये चला सकते हैं किसी भी चीज़ को co-donies, donies मतलब जिसको भी donation दिया जाता है किसी भी asset का उसको बोला जाता है donies, अब मैं एक बार में कोई भी asset किसी भी इंसान को donate करता हूँ तो तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, उसके नाम पे होगी आने वाली income उसके हाथ में tax हो जाएगी, चाहे वो जो भी इंसान हो, individual हो, HFO company हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर मैंने multiple लोगों को एक बार में donation दे दिया है मैंने कोई donation दिया है, जिसमें donation की owners कौन होने वाले है, multiple लोग, कोई भी combination हो सकता है, multiple individuals individual है, जिए आप company कुछ भी हो सकता है तो यहाँ पर recipient जो है, अगर इस साथ आते हैं, उस particular asset को use करने के लिए, उससे income कमाने के लिए, दो नोई ही चीज़े, भाई साथ बीच में and लिखा है, और नहीं लिखा, या तो आप साथ आए हो, या वे आप income कमाना चाहरे हो, नहीं, दोनों चीज़े साथ भी आये हो, और उसके साथ साथ income भी कमाना चाहते हूँ, दोनों चीज़े अगर यहां पर satisfy हो जाती है, तो code donies, जो भी इस asset का use करते हैं, income कमाने के लिए, आने वाली income, किसकी income बोली जाएगी, किसी एक donie की, नहीं सब की मिला के, collectively, और बोला जाएगा AOP ने इतनी income कमाली है, जिस पे AOP को इतना tax देना होगा, किस तरीक से देना होगा, आगे जाके detail में देखेंगे आगे देखेंगे, it is not enough that the persons receive income jointly, just because आप साथ में कोई भी income receive कर रहे हैं, does not mean बोला जाएगा AOP ने income कमाई है, आपकी intention होनी चाहिए थी, objective होना चाहिए था कि हमें income कमानी भी है, साथ में बस income आगी है, वो example नहीं होने वाला AOP का, example की तोर पे आपको बोले गया है यहाँ पे, profit making should be the objective वो objective नहीं होगा, आप धक्के मारके नीचे पहुँचा दिये जाएंगे, कहाँ पे, आपको बोले जाएगा body of individuals, इसको बढ़ते हैं इसको divide नहीं करा जा सकता, example दूँगा भी आपको and also because they did not get together with the object of producing income, hence they are not accessible as AOP, इनको BOI यहाँ पे ही धकील के पहुचा दिया जाएगा मैने बताया था न, इस वाली condition को satisfy नहीं करते सीधर धक्के मारके यहाँ पे पहुचा दिया जाते है आपकी income भोली जाती है, BOI ने कमाई है and accordingly पूरे act में आपको जहाँ भी देखने को मिलता है कि BOI की income ऐसे tax करी जाती है उसी तरीकिसा आपको interpret करना होगा पूरे act को, example देखिए mutual trade associations, members club बगेर बगेर, यह सारी-सारी organizations जो है, यह BOI की तरह tax होती है mutual trade associations, मान लीजे हम market के अंदर multiple traders थे हमें लगा कि हमें पैसे कठे करने चाहिए और traders के benefit के लिए जो भी काम होता है वो काम करवाना चाहिए, जैसे की road बनवाना है वगरे वगरे कोई भी काम, तो उसके लिए हमने जो पैसे पूलिन करके और वो ही जो trade association की property थी वो let out कर देगी कि इसी third party को और let out करने पर, let us say वहाँ पर कोई भी शादी गया फिर कोई भी function हो गया 25,000 रुपे की organization को income आ गई है तो 25,000 रुपे की income किसी बोले जाएगी मेरी, यानि कि मेरे एक trader की या मेरे जैसे और 50 traders जोने फॉप करी थी वाली association हमारी individually बोले जाएगी income 25,000 रुपे की या फिर हम सबने collectively income कमाई है collectively कमाई है और साथ में हमने ये जो organization बनाई थी, ये income कमाने के लिए बनाई थी क्या? नहीं, idea ये था कि हमारे favor में, हमारे hit में कोई ना कोई decisions लेगी, हमें help करीगी trading activity के अंदर अब वो तो club खाली पाड़ा था, इसे लिए उसको let out कर गए, कुछ ना कुछ handy income कमाली गई तो इसे लिए एओपी के अंदर नहीं आ पारी swimming pool बना देंगे, golf club बना देंगे, कुछ भी बना देंगे, जो कि आपके benefit के लिए होगा, अब ये ही अगर किसी third party को दे दिया जाता है, तो income निकल के आ सकती है, जो भी income आईगी taxable होगी, आप सब की individual income की तरह taxable नहीं होगी, एक POI की income की तरह taxable होगी, similarly co-executors, co-trustees वगेरा वगेरा ये भी POI की capacity में tax होते हैं, क्यूँ, आपको पता नहीं चलेगा किसका कितना title है, किसका कितना interest है, और उसके साथ साथ, ये साथ हमें नहीं आये थे income कमाने की objective के साथ, एक्जाम मिल के तौरपे co-executors, आपको पता ही नहीं होगा, शायद की होता क्या है, मानली जागें, इस इस इनसान की death हो गई है, और death होने की time पे सको पता है, चाननी चौकी दुगान, हम दोनों के जाने के बाद, ये दोनों बेटे-बेटिया, जो भी हैं, ये एक-एक eat तोड़के, उसका बटवारा कर लेंगे, और उसको बेच के जितना भी पैसा आएगा, ले लेंगे, इनमें इतनी समझदारी नहीं है, कि इस business को चालू रखेंगे, तो जाता इंकम निकल के आएगी, तो ये क्या करते हैं, इनकी जितनी भी estate होती है, अपनी will के अंदर लिख देते हैं, document में लिख देते हैं, कि मेरे जाने के बाद, मेरी जितनी भी estate है, सारी की सारी उसके लिए co-executors बन जाएंगे, या इनकी साथ में property चलाना, इनका conscious decision है, कि ये साथ में आये थे, कि इस चीज़ के लिए income कमाने के लिए, नहीं, अरे बे जबरदस्ती कर देगी थी तुम्हारे साथ, तुम्हें करना ही पड़ेगा अगर property चाहिए तो, तो यहाँ पर जो भी तुम काम कर रहे हो, अपनी कुद की own free will के साथ नहीं कर रहे हैं, कि हम साथ में आये हैं, income कमाने के लिए, नहीं, तुम डाल दिये गए हो साथ में, और यहाँ पर अब तुम्हारे पास income आ रही है, consequently साथ में डाल जाने की वज़े से, तो अब जो भी तुम income कमाऊगे, बोली जाएगी, BOI की income है, और BOI के हाथ में tax कर दी जाएगी, उसके बाद तुम income निकाल सकते हो, कैसे tax करी जाएगी, BOI के हाथ में, कैसे निकाल सकते हो, सब कुछ बताऊँगा आने वाले chapters में, similarly, co-trustees, अब यह भी concept होता है, देखिए, लिखना चाहते हैं, लिख सकते हैं, रब बुक में लिखिएगा, मैंने आपको बताया था ना, logic register के अंदर, वो सारी सारी चीज़े लिख लिया करिये, जो भी मैं आपको बताता हूँ, logic की तार, जो भी syllabus का पार्ट नहीं होती, लेकिन, आप अपनी दिमाग में डालना चाहते हैं, पूरा syllabus खतम करिये, उसके बाद, पूरो का पूरा register, go through करिएगा, कि इस register में कोई ऐसी चीज़ है, चूकि मेरे दिमाग में अभी तक नहीं बैटरी और बैटनी चाहिए थी, अगर ऐसी कोई चीज़ है, उसको रहने दीजे, जो बीचीज़ इंग में बैट गई है, पूरा syllabus करते करते, उनको एंड में काट दीजेगा, नापशनाब पैसा है मेरे पास, लेकिन लेटर से कोई घातक बिमारी हो जाती है, जिससे उनको पता चल जाता है, अगले 6 मेने के अंदर उनकी डेथ हो जाएगी, बच्चे की बात करी जाए तो बच्चे की एज बहुत चोटी है, लेटर से शादी अभी तक नहीं हो रखी है, अपर हो गई थी, डाइवोर्स हो चुका है, बच्चे की कस्टडी उनके पास है, अब इनको चिंता है मेरी डेथ जैसे ही 6 मेने के अंदर हो जाएगी, मेरी प करने की कोशिश करेगा, मेरे बच्चे के लिए assets को, कोशिश करेगा कि सारी की सारी assets उस इनसान के नाम पे हो जाए, unnecessary dealings करके अपने enterprises के साथ सारी मेरी wealth को अपने पास transfer करता जाएगा, जब तक मेरा बच्चा होगा, जब तक मेरा बच्चा बढ़ा होगा, वो realize करेगा कि उ almost सारी wealth खतम हो चुकी होगी, तो मुझे इसके लिए tension हो रही अपने बच्चे के लिए, मुझे नहीं मतलब Elon Musk को, मिरे पास तो इतना पैसा नहीं है, लेकिन Elon Musk को इतनी tension हो रही है, उस पैसे का होगा क्या, तो Elon Musk क्या करता है, Elon Musk इस beneficiary के लिए, यानि कि अपने बच्चे के इतना दिमाग नहीं आ जाता कि वो खुद से इन assets को manage कर पाए, तब तक यह सारे लोग चलाएंगे मेरी assets को, किस तरीके से चलाएंगे वो भी मैं deed के अंदर लिख दूँगा, ताकि एन आप्शना management ना कर पाएं ये लोग मेरी assets का, पूरा detail में लिखा जाएगा किस तरीके से मेरी assets को utilize कर सकते हैं, और किस के लिख करेंगे मेरे बच्चे के benefit के लिख करेंगे, अब ये लोग कहेंगे भाई हमारे पास बीतना खाली time नहीं है, हमारे पास बीज़िन देगी दी कुछ ना कुछ काम था करने का, हम क्यू करेंगे काम तेरले, जब बच्चे के benefit के इनकी expertise के लिए, वो भी contract के अंदर लिखा होगा, deed के अंदर लिखा होगा, तो ये मनने से पहले लोग उसे बात कर लेगा, कि तुम्हे 18 साल तक जब तक मेरा बच्चा नहीं हो जाता, इतनी इतनी वीज़ दी जाएगी हर साल के अंदर, मन्जूर है तो काम करिए नहीं तो और जैसे ही बच्चा बड़ा हो जाता है, 18 का हो जाता है, फिर उसे इचका हो जाता है, जितनी ये जिलॉन मस्क ने बोली होगी, उस पे सारी trust की assets, प्लस जितनी वी income इतने सालों में आई होगी, सब transfer कर दी जाएगी, beneficiary के नाम पे trust खतम हो जाएगा, अभी पूरा कपूर process में आपको क्यों बताया, यहाँ पे निकल के आए हमारे trustees, और जब तक ये बच्चा बड़ा नहीं हो जाता, ये assets किसके नाम पे हैं, trust के नाम पे, Elon Musk की सारी assets, trust के नाम पे होगी, जो की चलानी किसको है, trustees को चलानी है, अभी जो trustees हैं, यह साथ मिलके multiple assets को चला रही है, उन ने बोली थी कमानी है, मेरे बेटे के लिए कमानी है, तुमारे लिए नहीं कमानी, तुम बस साथ में आये हो, यहाँ पर fees कमाने के लिए, जो भी तुमें fees मिलने वाली है, trust से, यहाँ पर सरकार ने के बोला, co-trustees, आपको साथ में जब assess करा जाएगा, किस capacity में करा assets उसके नाम पे नहीं आ जाती, तो trust जो भी आप चला रहें, जिसे कोई भी income निकल के आ रही है, सारी किस के हाथ में tax होने वाली है, BOI के हाथ में tax होने वाली है, और आप में से किसी एक के हाथ में tax क्यों नहीं होरी, अर भी तुमारे कोई share नहीं है, अस income के अंदर और तब तक BOI के हाथ में tax होंगी, अगर जो भी मैंने आपको बोला है, उसमें 50% भी आपके दिमाग में घुस गया है, बहुत है, क्योंकि ये सारी चीज़े आपके syllabus का पार्ट नहीं है, लेकिन मेरे को आपको बतानी पड़ेगी क्यों, co-trustees, ये जो term लिखी है कि इनको BOI बोला जाता है, ये आपके syllabus का पार्ट है, तो जिब तक मैं आपको ये ही नहीं बताऊंगा, मैं आपको कैसे बोलके आगे बढ़ा दू, कि co-trustees को BOI बोला जाता है, अरे पता तुछले trust क्या होता है, तब जाके पता चलेगा trustee क्या होता है, और तब ही पता चलेगा co-trust जादा नहीं इससे कम, कोई भी municipal committee, district board, any other authority which is entrusted by the government with the management or the control of a municipal or local fund, आपकी छोटी मोटी bodies होती है न, जिसलिके अगर आप Delhi की बात करते है, तो MCD यहाँ पर body निकल गयाती है, municipal corporation of Delhi, ऐसे ही local bodies हर state के अंदर होती है, जिनको काम क्या होता है, road manage करना, कूडा कचरा कलिक करना, उस सारे के सारे काम करने के लिए, central government ने इनको पैसा दिया होता है, local fund दिया होता है, यहाँ पर जो भी local authority का part form करते हैं, उनका काम होता है, fund को utilize करके, जो भी छोटे मोटे काम है, यह आपको करने पड़ते हैं, जो भी central government ने आपको दी है, तापकि इस society का कोडा का चरा collect करन It includes, includes मितलब इनके लावा भी लोग हो सकते हैं, लेकिन ये तो होने ही वाले हैं, It includes every artificial person, includes का मदब क्या होता है, ये लोग तो होने ही वाले हैं, इस definition के अंदर, इसके लावा भी बाकी लोग हो सकते हैं, ये बस illustrative list है, और यहाँ पर किन को include कर दिया गया, every artificial person, यानि कि दो ह human beings, या फिर artificial person, जो कि वैसे exist नहीं करते हैं, लेकिन person उनको माना जा रहा है, किसी भी act के लिए, किसी भी purpose के लिए, तो every artificial person with a juristic personality, यानि कि law के अंदर exist करने वाले लोग, not falling under any other category of persons, कोई भी इंसान अगर income कमा रहा है, आपको देख रहे, income कमा रहा है, इसको income tax देना चाहि है, कभी-कभी समझने आ तक इसकी बात हो रही है, example की तरह बताया गया, कोई भी idol, कोई भी dt, मतलब भगवान की मूर्तियों की बात करिए, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ donation आता है, सामने गल्ले में, अब कोई भी इंसान कहता है, यहाँ पे गल्ले में 2 करोड रुपे की collection ह होगे है, लेकिन यह तुम tax ही नहीं कर सकते है, क्यों, यह तो भगवान जी ने कमाए है, और क्योंकि भगवान ने कमाए है, उनको तो परसन थोड़ी बोल सकते हो, बताओ इनमें से क्या बोलना चाहोगे, हम कहेंगे इनमें से कुछ नहीं बोल सकते है, इसलिए क्या बोला sections जो कि religious institutions की सारी की सारी income को exempt कर देती है उस पर tax collect नहीं करती है लेकिन पहले taxable बनाया जाता है conditions लगाई जाती है कि ये condition satisfy करो तब जा कि आपकी income को tax नहीं करा जाएगा क्यों अगर आपने पहले ही tax नहीं करा तो उस इंसान को कोई भी condition satisfy नहीं करनी पड़ेंगी तो सरकार को conditions मनवानी थी which is why what they did is उन्होंने पहले बोला आप AJP माने जाएंगे और माने जाने के बाद आपकी जितनी भी income निकल के आती है उस income पे अगर आप condition satisfy कर देते हैं जो भी हमने आपको बता रहे हैं section 11 12 वगर वगर अगर अंतर तो आपकी जितनी भी income निकल के आएगी it will not be taxable condition satisfy नहीं करते हैं it will be taxable आप यह नहीं बोच सकते हैं तो भगवान की मूर्तिकी भी पसंद नहीं करेंगे lawyers की body होती है जिसे हमारे chartered accountants के लिए ICI होती है वैसे lawyers की अगर आप बात करेंगे तो उनको regulate करने वाली body जो होती है उसको बोला चाता है learn कर लीजेगा क्यों आपके material में provide करेंगे हैं मैंने अलग से नहीं दिये हैं जो भी चीज में आपको अलग से दे रहा होंगा यानि कि आपके syllabus का पार नहीं होगी बस आपकी knowledge enhance करने के लिए आपको बता रहा होंगा वो चीज या तो आपको material में नहीं मिलेगी और अगर material म मिलेगी उस पे लिखा होगा just for extra knowledge जैसे की यहाँ पर देखें point number 4 just for extra knowledge ये सारी जितनी भी चीजे हैं ये आपके syllabus का पार नहीं है which is why मैंने ऐसे लिखके बताई ताकि आप पढ़ लें उसके मज़़े लें concept के लेकिन उसको रटने ना बैट जाए ताकि आपको पता होना च कौनसी चीज़ syllabus का पार्ट है कौनसी चीज़ syllabus का पार्ट नहीं है clearly बता चल जाएगा material को दिखते ही मेरे को बतानी की जरुरत नहीं पड़ेगी और यहाँ पर क्यों किया सा मैंने नहीं लिखा just for extra knowledge मान के चलिए ये चीज़ आपके syllabus का पार्ट है पूछी जा सकती है MCQ की जरुरत है तो जब मैं बोलता हूं ब्रेक ले लीजे ले लीजे मैं भी कुछ खाना भी ना खालूँगा energyry gather कर लेता हूं आप भी सेम काम कर लीजे ब्रेक के बाद मिलते हैं चलिजी ब्रेक के बाद का session continue करते हैं person की जो definition थी 231 के अंदर chapter 2 के अंदर वो हमने totally discuss कर लिया है बस इसकंद दो चीजे हमारी रहती है majorly पहली हो के definition और दूसरी company की definition दोनों को कहां पर पढ़ेंगे notes के अंदर detail में पढ़ेंगे तो चालू करते है notes को बाकी ओपर की चीजे हमने सारी discuss कर ली है section 231 यन की यही section आपको एक और चीज प्रवाइट करता है it also provides that AOP, BOI, Local Authority and AJP यह चारो, they shall be, shall be का मतलब ऐसा आपको करना ही पड़ेगा, they shall be treated as a person irrespective of whether or not they were formed with the objective of deriving income, profits or gains या या यह कमाने के purpose से आप create करे गए थे, या पर नहीं करे गए थे, सारी cases में आपको क्या बोला जाएगा, person बोला जाएगा, जिसकी income पर tax लग जाता है, कहाँ पर income tax act के अंतर, कुछ जादा important चीज नहीं थी, category C मान सकते हैं, learn करने का यहाँ पर कुछ नहीं है, आगे द यह income tax act में defined नहीं है, which is why, इस term को समझने के लिए हम कहाँ पर चाते हैं, Hindu law पे, और यह जो law है, अपने आप में बहुत बड़ा act है, Hindu succession act, वहाँ पर इसके बारे में बहुत कुछ बताया गया है, कैसे form होगी, कैसे चलेगी, कैसे खतम होती है, बगेरा बगेरा, कि वो सारी portion पढ़ें के उस act का, जितना relevant है, for the purpose of income tax act, देखेजी, यहाँ पे हमें क्या बताया गया, देखे, portion of the Hindu law, which is relevant for the purpose of income tax act, a Hindu undivided family, यानिकी HOF, एक tax entity है, which is not created, इसको अलग से create करनी की ज़रुत नहीं पड़ती, आपको कोई deed बनानी पड़ेगी, उससे create होगी, बगेरा बगे registered under any act, कोई प्याक नहीं बोलता कि इसको आपको register करवाने ही पड़ेगा, कोई registrar है, जिसकी companies का होता है, partnership firm का होता है, इनके लिए कोई registrar अपने आपने बैठा नहीं होता, कि वहाँ पे जाओ, अपने HF को register करवा के हो, नहीं, ज़रूरी नहीं है, but recommend करा जाता है, recommended है to form a deed to govern the HF, यानि कि HF बनाने के टाइम पे अगर आप deed बना लेते हैं, ज़्यादा असानी होगी आपको इस particular HF को चलाने में, क्यों? तो कि पता होगा किस इंसान की क्या roles हैं, क्या responsibilities हैं, वगेरा वगेरा, कल को लड़ाई नहीं होने वाली, लेकिन अगर आप deed नहीं बनाते है लड़ाई हो सकती हैं, कि किस इंसान का क्या role होगा, क्या responsibilities होगी, तो recommendation है, लेकिन mandatory नहीं है, कोई भी act नहीं बोलता, आपको register करवाना ही पड़ेगा HF को, ठीके जी, आगे देखिए, सच deed, अगर आप बना लेते हैं, तो वो mention कर देती है, क्या क्या चीज़ है, है है, है क् सबसे important member, जिसके बारे में आम याँ पर पढ़ेंगे भी, co-partsners कौन होते हैं, जिनके बारे में याँ पर पढ़ेंगे, and members, वो कौन होगे, जिनके बारे में याँ पर पढ़ने वाले, तो इस सारी चीज़ आपकी कहां पर पता चल जाएंगे, आपको deed में, अगर बनाई ह तो, otherwise यह सारे के सारे लोग फिर भी exist करेंगे, बस deed नहीं होगी, तो पता नहीं होगा कौन इंसान कौन है, कल को बहस होई, तो सरकार पता नहीं लगा पाएगी, कोर्स पता नहीं लगा पाएगी, कि actually कौन करता था, कौन को पार्सनर था, कौन other members थे, किसने क्या गलती करी वो male हो, चाहिए female हो, उनको बूला जाता है करता, यानि कि, जिसकी सबसे ज़्यादा बड़ी age, उस इंसान को बूला जाएगा करता, कभी आपने term सुनी होगी, करता धरता, यहीं इंसान करता धरता है family का, वो करता term यहीं से निकल के आती है, करता मतब सबसे important member क्यों, just because उ करता किस चीज के लिए responsible होता है, यह manage करता है assets and the business of the HOF, जितनी भी assets HOF के नाम पर है, जो भी business HOF चला रही होती है, उसको manage करनी की सारी की सारी responsibility किस इंसान पर होती है, eldest member और जैसे ही यह चल बसते हैं, उनके बाद किसके ओपर responsibility आ जाती है, second eldest member पर, क्योंकि अब वो बन जा जो भी था, उसकी assets 10 करोड़ की थी, उन्हेंने कोई भी business करा, liabilities rise up होती गई, उन्हें लेटे से 12 करोड़ की liabilities बना दी, assets 10 करोड़ की थी, liabilities 12 करोड़ की निकल के आखी, दिक्कत क्या हो जाएगी, कल को अगर pay off करने की ज़रत पड़ी, तो HF के पास sufficient assets नहीं है, to pay off all its liabilities, तो कि HF को ये पूला जा सकता है कि ये जो 12 करोड़ की liabilities होगी, कल को मानलो HF बंद करना पड़ा, तो 10 करोड़ रुपई आप repay कर पाएंगे, remaining 2 करोड़ का क्या, या वो पैसे दूप जाएंगे उन लोगों के जिननों भी आपको कोई भी पैसा दिया था, या जिनको आप इस इंसान को बोला जा रहा है, तुम्हारी liability unlimited है, तुम्हारी इसकी liability unlimited, और अभी तुम्हारे कहने पर ही assets, business, सब को जो भी एच्चे अपका था, वो चल रहा था, तो तुमने liabilities को अतना बढ़ने ही क्यों दिया, कि इस liability से उपर पहुँच गए, मतलब asset की value से उपर पहु और इनकी limited की होती है, क्योंकि यह नहीं चला सकते है पूरे की पूरे business को या asset को, इसकी चलती है, करता की चलती है, तो जिसकी चलती है, उसकी liability unlimited करो, बाकियों की नहीं कर सकते, तो यह आपका law nical क्या आता है, ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, देखिए जी, co-partners, अब यह यह भी एक type के members होते हैं, इनकी क्या rules होती है, क्या responsibilities होती है, सारी चीज़ यहाँ पर हम देखने वाले हैं, members within 4 degrees, including करता, are called co-partners, these are the members who are entitled to share in the ancestral property by birth, post 2005, even daughters, चाहे वो married हो, चाहे unmarried हो, उनको co-partners बोला चाता है, कहाँ पे, अपने father के HF में, very very important words, their father's HF, यहाँ पर मैंन देर को capitalize की हो करा, कुछी देर में आपको समझ आ जाएगा, practical example से समझाओंगा, जो कि आपको next page पर देखने को मिल रहा है, देखने में अच्छा भी लग रहा है, समझने में मज़ा भी आएगा, ठीक जी, however, the children of the daughter are not considered co-partners, in short, you can be called a co-partner, only if you were born in a family, and आपके खुद के father क् co-partner थे उस वाले हैट में, समझ नहीं आया होगा, समझ आएगा, practical example से अभी समझाता हूँ, पहले आँ तक समझते हैं, और हमने क्या पड़ा, members within 4 degrees, इसका मतलब क्या है, जो भी eldest member निकल के आता है, यानि की करता है, और उसकी अगली 3 generations, इन सारी 4 generations को मिला के बोला जाता है एक particular HF, उनको बोला जाता है क्या, co-partners, including करता, करता को भी क्या बोला जाता है, एक type का co-partner ही बोला जाता है, बिस इनके पास जाधा पावस होती है, इसलिए इनको एक अलग designation दी गई है, they are all called as co-partners, these are the members who are entitled to share in the ancestral property by birth, यानि की, just because इस family किंदर मैं पैदा हो गया हूँ, तो family की, जिदनी भी होफ के नाम पर property होगी, उसमें मेरा भी हिस्सा होने वला है, क्यो, मैंने क्या करा, कुछ नहीं करा, बस मैं पैदा हो गया, इसमेरा भी हिस्सा होने वला है, कुई इंसान मना नहीं कर सकता, कि तुमारा हिस्सा तो नहीं होगा, तुम तो अच्छे पहले क्या होगा करता था, बेटा, बेटी दोना अलग है, बेटी को हिस्सा नहीं मिला करता था, फादर के एच्छे में बेटे को मिला करता था, गलत बात है, सरकार ने क्या कर दिया, 2005 के बाद, उनने का बेटी अभी, चाहे married हो, चाहे unmarried हो, इनको भी co-personals बोला जाएग और इनकी equal rights होंगे just like us, very good thing, अच्छी चीज़ है, लेकिन उनकी खुद के father के HEF में, अब यही चीज़ में आपको समझाना चाहूँगा कैसे, इस थोटे से chart से, बना लीजेगा, as it is बना लीजेए, वीडियो को pause करके आपके पासे liberty है, कि आपको मेरी wait करने की जुरक नही और इस son की जो wife होती है, उसको मैंने W से denote करा, daughter का जो husband है, उसको H से denote करा, उसके बाद son wife दोनों मिलके क्या करते हैं, एक और son daughter करते हैं, जहाँ पर son S से denote करा गया, daughter D से denote करी गई, son की wife W से, daughter का husband H से, दोनों मिलके और एक son daughter करते हैं, तो यह process चलता जाएगा, इतना कापी यहां पर देखिए AB दोनों husband wife उन्होंने जो daughter करी थी उनका husband हुआ husband daughter ने मिलके और son daughter करे और son daughter की शादी होई wife से husband से ठीक है इतना समझ जा गया है अब यहां पर मैं आपको बताना चाहरा हूँ AB का जो भी H.E.F. होगा उस H.E.F. के अंदर इन सारे के सारे लोगों में जो family चलती जा रही है इस पूरी family में कौन-कौन लोग co-partners कहलाएंगे कौन नहीं कहलाने वाले तो यहां पर आपको इस H.E.F. में बताया जा रहा है AB के H.E.F. के अंदर son co-partner होगा daughter co-partner होगी क्यूं 2005 के बाद से daughter भी आपकी co-partner होती है और दोनों की equal rights होने वाले है कोई difference नहीं होने वाला बात करते हैं son की wife की क्या ये भी co-partner होगी नहीं ये पैदा नहीं हुई थी इस family में शादी करके लाई गई है which is why क्यूंकि आप पैदा नहीं हो इस वाली family के इंदर आप इस family के इंदर co-partner नहीं होने वाले लेकिन क्या कोई जादा दिक्कत है नहीं क्य ये अपने फादर की जहां पे पैदा होई थी जिस family के अंदर उस particular family की co-partner होने वाली है उनकी होएफ में तो उनको ऐसी कोई दिक्कत नहीं हो रही इस family में नहीं भी बन पा रही है co-partner तो किसी और family के अंदर है provided उनके पास वहाँ पे assets हो बात करते हैं इनकी ये जोड़ कि ये जोड़े में daughter क्या बन गई है इस family की co-partner बन गई है क्या daughter का husband वो co-partner बनने वाला है नहीं वो इस family में पैदा नहीं हुआ है which is why इस family का co-partner नहीं बन सकता दिमाग में ऐगा फरक क्या पड़ता है co-partner बननो बनो फरक पड़ता है क्या फरक पड़ता है बाद मैं पहले identify करना सिख लीजे की co-partner कौन होता है और कौन नहीं होता है उसके बाद समझ आएगा कि यह जो भी बनते है और जो भी नहीं बनते है उसके बीच लोजिक क्या है यहां पर मैंने आपको बताया daughter यह भी co-partner है लेकिन इनके husband यह co-partner नहीं होने वाले आगे बढ़ते co-partner थी बट आप दोनो son and daughter इस family के अंदर co-partner नहीं बन पाएंगे तो आपको लगे गए तो 9 साफ ही हो रही है बेटे के लिए अलग treatment बेटी के लिए अलग treatment ऐसा क्यों होना चाहिए अगे 9 साफ ही उपर उपर से देखके लगती है लेकिन अगर हम learn करने के purposes से कोई analysis करना चाहें तो यहां पर सोच के देखिए क्या यह जो son and daughter हैं वो अपने father के hof में co-partner होने वाले हैं बिलकुल होने वाले हैं जरकार ने का है एक ही जगा आपको फायदा मिलना चाहिए इन son and daughter की बात करिएगा इनको अपने father के hof में co-partner बनने का right मिल जाता है आप दोनों को अपने father के hof के अंदर co-partner बनने का right मिल जाएगा एक इनसान को एक ही hof में co-partner बनने दिया जा रहा है multiple hof के अंदर नहीं बनने दिया जा रहा है ऐसे आप एक general सा थमरूल बना सकते हैं तो यहां पे इन में से सिर्फ daughter ही बन पाएगी co-partner इनके hof के अंदर बाकी husband, son, wife daughter, husband कोई भी नहीं बन पाएगा बट यहां की अगर आब बात करते हैं तो son, उनके son, daughter और आगे son के further son, daughter यह सारे के-सारे बन जाएगे बट यहां पे again chain आपकी break हो जाएगी इसको भी बना लीजेगा यहां पे मैं chain को आगे बढ़ाता हूँ और यहां पे मैं डाल दिता हूँ किन को एक son को और एक daughter को यहां पे इन फार्ट यह line हटानी पड़ेगी कुई son, daughter कोई husband, wife थोड़ी है तो यह दोनों आपके green बन जाते हैं बट यह दोनों आपके red बन जाएगे क्यों? इनके जो father है, father इस वाले hf के अंदर co-parsner नहीं है किसी और hf के अंदर होंगे, उसी hf के यह भी co-parsner बन जाएंगे बट अभी हम कौन से hf की बात कर रहे हैं? a.b. वाले hf की बात कर रहे हैं वो hf के नाम पे जैसे ही आ जाएगी, hf उस business को चलाने वाली है और कौन चलाने वाले hf के अंदर सबसे eldest member इस पूरी की पूरी family का मान लीजे ये सबसे eldest member निकल के आ जाती है तो ये क्योंकि eldest member होंगी, इनको बुला जाएगा co-parsner भी and करता भी और इनकी liability हो जाएगी unlimited और ये ही assets को और business को manage करने वाली है बाकी कौन co-parsner होगा इस वाले hf के अंदर कौन नहीं होगा वो भी मैंने आपको बता दिया अब ये जान लीजे, co-parsner बनने से या पर ना बननने से क्या फायदा हो सकता है पहले marking कर लीजेगा green का मतलब क्या है co-parsner आप बन जाते हैं red का मतलब क्या है आप नहीं बनते हैं co-parsner और उसके बाद implications देखेगा बनने ना बनने से फरक क्या पड़ता है co-parsners, बनने ना बनने से क्या फरक पड़ेगा roles and responsibilities क्या होंगी यहाँ पर पता चलेगा co-parsners can demand partition of the HR यानि कि किसी भी टाइम पर अगर यह इनसान चाहता है कि यह बोले फ़िस अब मुझे तो समझ नहीं आ रहा जैसे business चला रहा है करता या जैसे पूरी पूरी पामली चला रही है कर सकता है पास्टनर कर सकता है यह लोग demand नहीं कर सकते अगर यह बोलेंगे son की wife बोलेगी मेरे असाब सर्थ को business नहीं चल रहा बटवारा करो मुझे तो मेरा हिस्सा दो कतम करो तो HF क्या बोलेगा तुम तुमारा हिस्सा कौन छोड़के गया था मेरे को welcome का डायलोग यादा रहा है है रहने देते हैं उसको class की मरियादा थोड़ी हिल जाएगी तो wife जिब भी ऐसा demand करेगी उस case में तो उनको बोला जाएगा भाई साब आपका HF है ही नहीं आप demand नहीं कर सकते AST का राइट आपके पास नहीं होने वाला है as a result of this EHF का partition demand नहीं कर पाएंगी ठीक है जी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं co-partners को और क्या राइट मिलते हैं their liability is limited liability तो limited होती है हर इंसान की चाहे करता के अलावा किसी की भी बात करिए co-partners की उपन के फादर जो है वो इस EHF के अंदर co-partner नहीं थे short सा, चोटा सा test है अगर आप किसी family के अंदर पैदा हुए थे and आपके फादर co-partner थे उस वाले EHF के अंदर दोनों conditions अगर satisfy हो जाती है तो आप क्या बोल सकते हैं इस particular family के, इस particular EHF के आप भी co-partner बोलेंगे लेकिन भाई सब दोनों में से एक भी conditioner के satisfy होने से रह जाती है आप co-partner नहीं बन पाएंगे जिसमें मैंने आपको right क्या बताया है ये वाला है अब आपकी दिमाग में आएगा बाकी जो लोग होते हैं इनको member बोला जाएगा HEF का या पर नहीं बोला जाएगा बिल्कुल बोला जाएगा लेकिन co-partner वाला member नहीं बोला जाएगा और ये जो बाकी members होंगे इनको क्या rights होने वाले हैं इस particular achieve में देखिए आपको बताया गया इनी member of the HEF other than the karta और co-partners इसके और इसके अलावा जितने भी members निकल के आते हैं they do not have any co-partnery rights यानि की they are not entitled to a share in the ancestral HEF property and cannot demand partition नहीं partition demand कर सकते हो नहीं अगर बटवारा हुआ भी तो तुम्हें कोई share मिलेगा तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला share किनके नाम पे होगा इसके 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 और इसके हमने और आगे बढ़ गी तो और लोगों के नाम पे बटवारा हो सकता है जैसे जैसे नई पीडी आते जाएंगी इस list में लोग add होते रहेंगे लेकिन कितने तक सिर्फ 4 degrees of generations तक और इस अ 4 degrees तक क्यों बोला गया तो इतने लोगों में ही बटवारा होता अब इतने सारे लोगों में बटवारा होना हो जैसे जैसे नई नई लोग add होते रहेंगे सबका share काम होता जाएगा पुराने जाते भी जाएंगे वैसे तो share दुबारी बढ़ सकता है उन सब चीज़ों पर ध्यान मत डालिएगा आगे देखिए तुमने ये तो बता दिया हम क्या नहीं कर सकते हम partition demand नहीं कर सकते हमें कोई हिस्सा नहीं मिलने वाला तो फिर member बनाई कि रहेंगे क्यों है अचेफ को member बनके बोलेंगे एसेट को बेचो मेरा हिस्सा मुझे दो तो भाई तेरा कोई हिस्सा नहीं है तो में कुछ नहीं मिलने वाला यहाँ पर इंग्जांपल daughter-in-law, son-in-law, daughters-children वगेरा वगेरा इन सब की liability भी limited होती है सारे other members की और यह सब मैंने आपको examples बताए जो कि आपको यहाँ पर red में देखने को मिल भी रहे हैं वो ही है daughter-in-law, daughter-in-law, daughter-in-law या फिर son-in-law ठीक है चीछ चलिए आगे बढ़ते हैं जैसे ही कोई भी शादी होती है नए members आ जाएंगे other than co-partners जैसे ही बच्चे होते हैं नए members आ जाएंगे चाहे co-partners, चाहे other than co-partners बगेरा बगेरा तो ऐसी ही आपकी cycle आगे बढ़ते रहती है आगे बढ़ते हैं और कुछ तो नहीं रहे गया उपर हमारा नहीं करते हैं schools of thoughts और दोनों क्या-क्या बोलते हैं पड़ते हैं नीचे दया भागा school of Hindu law and the other one is मिदाच्रा school of Hindu law अभी सारा आपके सिल्वस का part है but this is not very important यह से नहीं बहुत पूछा जाता है एक मार्ग दो मार्ग का सकता है पूरा यह जितना भी मैं आपको हेचेव के बारे में बता रहूं तो मार्क के लिए मत पढ़िएगा इसको यह समझने के लिए पढ़िएगा पूरे चाप्टर रहे पूरे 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 सिल्वस में आपको multiple times बताया जाएगा कि हेचेव की taxability ऐसे होती है तो पता तो हो है हेचेव का मतलब क्या होता है तभी तो taxability देखोगे किस इंसान को बता पाओगी तो में हेचेव बन सकते हो ऐसे tax बचा सकते हो वगरा वगरा उसके लिए जानना बहुत important हो जाता है हेचेव का मतलब क्या होता है समझने की कोशिच करिएगा not for the marks but for your own knowledge बट जितनी भी चीज़े में आपको बढ़ा रहो all of this is a part of your syllabus तो यह मत सोचेगा से knowledge के लिए ही आपको बताया जा रहा है वैसे भी आपको बढ़ाया जा रहा है जो भी syllabus का part है तो देखी यह वाला school of Hindu law क्या बोलता है यह prevail करता है West Bengal में है निसाम में दो ही जगाओ पे और यह बोलता क्या है नोबड़ी एक्वाइस दे राइट और शेर इन दे प्रॉपटी बाइट बाइट उस एचुएफ के अंदर यह नहीं कि जब तक तक तुम्हारा बाप सिंदा है तब तक तक तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला यह बोला चाहरा है यहाँ पे इस स्कूल अफ़ दोट के अंदर एंस फादर और उनकी जो ब्रदर्स निकल के आएंगे वो ही को पासनाज होने वाले हैं किसी भी एचुएफ के अंदर क्यों जब तक महा लिजए फादर की डेथ नहीं होती तब तक बच्चे आपको कोई हिस्सा नहीं मिलने वाला फादर उनकी बेहन उनके भाई जो भी निकल के आते हैं वो ही क्या होने वाले हैं SHF के मेंबर्स होने वाले हैं इनकी डेथ होगी तो इनके बच्चों को मिल जाएगा कितना राइट मिल जाएगा चितना इनका था और इनका राइट अभी भी इनके पास ही रहेगा क्योंकि ये जिन्दा है इनके बच्चों को राइट नहीं मिलने मला है ये गए तो इनके बच्चों को राइट मिल जाएगा ऐसे कुछ चलने वाला है कहां पर इस के हिसाब से जो कि दो ही स्टेट्स में प्रिवेल करता है, वेस्-बंगौल एंडर साम बात करते हैं इसकी मिताक्षरा स्कुल अफ इंदुलो जो की पूरे के पूरे इंडिया में प्रिवेल करता है, जिसके बारे में उपर अमने पड़ा भी था बड़े जिंदा है बहुत बड़ीया बात है लेकिन मैं पैदा हो गया हूँ मैं को पासनर बन गया हूँ मैं जब चाहूँगा मैं पूरका पूरा पार्टिशन के बदा सकता हूँ एचेर की असेट्स का इतनी भावर मुझे मिल जाती है क्योँ just because मैं पैदा हो गया, बहुत बड़ा काम कर दिया मैंने, मुझे चाहिए full इज़त right from the day when I am born, thus every child born in the family acquires a right or share in the family property, ठीक है जी, अब इतना ही आपके syllabus का पार था, लेकिन स्टिल मेरा मन कर रहा, उससे आगे आपको थोड़ा पढ़ाया जाए, लेकिन आपको बताने भी था, ये चीज़ सिल्वर्स का पार नहीं था कि आप रटने ना लग जाए, तो इसलिए मैंने लिखा just for extra knowledge, यानि कि point number 4 के अंदर indentation होने की तरीके से, आपको जितनी भी चीज़े देखने को मिलेंगी यहाँ पे, point 4 के अंदर, वो सारी की सारी आपको सिल्वर्स का पार नहीं है, लेकिन पढ़िएगा जुरू मजा आएगा, देखिए, HF जो भी है, वो own कर सकती है assets on which it earns incomes, and also has a separate bank account in its name, यानि कि यह अपने अपने paper में एक organization होने वाली है, जिसके नाम पे assets भी खरीदी जा सकती है, जिसके नाम पे bank account भी हो सकता है, अपना खुद का, यानि कि individuals के अपने bank account, अपनी assets अपने नाम पे, और HF की अपनी assets अपने नाम पे, और यह जो assets हैं, ही HF उस नाम पे transfer कर देते हैं, सारी assets को, ताकि single piece में इनको चलाया जा सके, आगे business इन में conduct करा जा सके, और जो भी सबसे eldest member होगा, हम मानने को त्यार हैं, कि वो जो भी बोलेगा, कि assets ऐसे चलनी चाहिए, वैसे ही चलेगी, हमें system समझ आता है, तो उस case में आप HF बना सकते हैं, लेकिन ध्यान से बनाएगीगा, क्योंकि सबसे eldest member, अगर पागल निकला तो हमारे HF का, तो वो पूरो का पूरा हF एक बार में खतम कर सकता है, सारी assets, 0 तक लेगी आ सकता है, बट ये लोगों को थोड़ी security क्या होती है, अगर ऐसा कोई पागल member बन गया, eldest member, जो कि आपको सही नहीं लगता, अब सीधा क्या कर दीजे, partition की demand कर दीजे, assets बढ़ जाएंगी, तो इतना भी कोई risk नहीं होता, बट स्टिल आज की टाइम पे बहुत बढ़िया तरीका नहीं है, बहुत ज़्याद़ प्रिवेल नहीं करता, क्यों, आपको बताऊंगा कुछी देर में, देखेजे, तो किसी भी इंसान के मनने के बाद, अगर उसकी property, उसकी जो legal air है, वो अपने नाम पे, individual नाम पे transfer नही लो, किसी भी price में ले लो, अगर बाकी members दिकरी करते हैं, transaction हो जाएगी, लेकिन, sell और gift their individual property to the HF, by transferring it in the name of HF, and finally, HF को मिल सकती है assets, it gets the asset from any person, other than its members, by paying for it, or getting it as a gift, यानि की gift की तरा से, या फिर खरीदने के तरीके से, आप किसी और इनसान से भी ले सकते है assets, सरुरी थोड़ भी होता है income कमाने के लिए, assets own करने के लिए, अगरा अगरा, अगरा, since it is a separate person in the income tax act, individual के लावा, जो ये individual members होंगे HF के, ये अपने आपे individual capacity में, ये तो एक taxable entity होते ही है, taxable person होते ही है, लेकिन उसके साथ साथ, जो HF इनका निकल क्या आया है, उसको अलग taxable person माना जाता है individual के साथ नहीं माना जाता है कि ये दोनों तुम सेम हो, नहीं, individual जो भी अपने नाम पे income कमाता है, उसपे वो इंसान tax देता है, HF जो भी अपने नाम पे income कमाता है, उसपे HF एक taxable person की capacity में, खुच से tax देता है, और कौन देता है, उसके बेहाब पे tax करता देता है, क्योंक हमार पास return जमा करवाई है वगर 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 ये नहीं होना चीए कि मैं क्या करूँ, मैं सरकार के गावन में पैसे डाल दूँ, लेटे से 50 लाग रोपे और उसके बाद, सरकार को बूलो, अरे पहचान कौन, पहचाना नहीं, अरे हर साल tax देता हूं, मुझे भूल गए, इ सरकार कहती है, आपको एक unique ID दिया जाएगा, unique number दिया जाएगा, जिसके basis पर आप हमारे साथ जो भी correspondence करेंगे, हमें पैसा देते हैं, कोई document देते हैं, कुछ भी देते हैं, उस पर वो number code करिएगा, क्योंकि हम आपको पहचानते नहीं हैं, और हमें पहचानना पड़ेगा, तब ही पता चलेगा, इस इंसान ने पैसा दिया है, इसने return दी है, बगेरा बगेरा, which is why everybody in the income tax act is issued a PAN before doing any correspondence with the income tax department, तो आपको बोला जा रहे, क्योंकि आप एक separate इंसान है, HF की capacity में आपका separate number होने वाला है, कौन सा number, PAN number, a separate man is required to be obtained for an HF, and consequently income of the HF, जो भी निकल किया आती ह वो tax होने वाली है, HF के हाथ में, and HF को क्या करना पड़ेगा, अपनी खुद की return file करने पड़ीगी, अभी खुद तो नहीं कर सकता, क्योंकि ये paper पे exist करता है, इसके बहाफ पे कौन करने वाला है, करता file करने वाला है, लेकिन इसके बहाफ पे file करने वाला है, इसके of each member, consent of all the members for partition has some of the disadvantages of forming an HF, यानि कि अगर आपने HF बना लिया है, तो आपके साथ जितने भी go-personals निकल के आएंगे, सबका equal right होगा, सब ही partition demand कर सकते हैं, business चली नहीं पाएगा, बहुत जल्दी-जल्दी partition की demand आएगी, ऐसे ही कोई भी काम करने के लिए, सारे लोगों का consent ह बना चाहिए, सब की हामी होनी चाहिए, वो भी चीज कैसे ensure करोगे, बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे, बट बनाना चाहते हैं, इतनी आपसी सहमती है, पूरी की पूरी family में, बना लीजे कोई दिक्कत नहीं है, we will discuss the taxability of the income of HF in the coming chapters, यानि कि आने वाले chapters में आपको पत चल किया होगा, HF का मतलब किया होता है, मोडे मोडे दौर पर तो पता चल गया होगा, ज्यादा detail में पढ़ना चाहते हैं, Hindu लोग, पूरो को पूरा पढ़ लीजेगा, सब को समाझ आ जाएगा, कैसे बनता है, कैसे खतम होता है, क्या कैसे चलाई जाती है, कैसे चलाई जा यानि कि उपर आपको persons में, वो भी sole proprietor देखने को नहीं मिला, तो आपकी दिमाग में आएगा, मान लीजे, आप कल को कोई भी business start करते हैं, अकेले owner होके, दुकान खोल देते हैं, showroom खोल देते हैं, कुछ भी खोल लेते हैं, तो आप pan कैसे लेंगे, आप अपने आपको क्या कह correspondence करेंगे, अलग से sole proprietor के लिए, कोई और pan लेनी की जरूरत नहीं होती, यह अगेन आपके silvers का part नहीं है, लेकिन बहुत students का question आता है, बहुत valid question भी लगता है मुझे, which is why, मैंने just for extra knowledge करके, आपको यह चीज़ बता दी, a person conducting business as sole proprietorship is not required to take another pan for the same, profits from the sole proprietorship business are merged with the income which the proprietor earns as an individual, since sole propriet और उसका business, they are the same person in the eyes of law, law की eyes में दोनों एकी इंसान है, which is why, दोनों का एकी बैन होता है, ठीक एची, चली, अब आगे बढ़ते हैं, और person की definition में company का मतलब क्या होता है, उसको समझ लेते हैं, because this is again a very very important part of this particular charter, यह पढ़ने के बाद हमारा section 231 totally complete हो जाएगा, person की definition में जो जो लोग आते हैं, सब को हमने detail में पढ़ लिया होगा, अब पढ़ते हैं company को, very very important, what is the definition of a company, इसको company बोल जाता है, section 2 clause 17 आपको बताता है, as per section 2 clause 17, the following are covered in the definition of company, यह सारे के सारे company की definition में आ जाते हैं, सबसे पहले Indian company को बोल जाएगा company, दिमाग में आएगा company की definition बोलने के ल यहां पर, तो उसको बाद में पढ़ लेंगे, लेकिन जो भी यहां पर cover हो जाएगी, उसको company भी बोला जाएगा, ठीके जी, आगे बढ़ते हैं, any body corporate, यानि की a corporate entity having legal existence, और इसका मतलब क्या होता है, कोई भी entity, जो की in the eyes of law, exist करती हो as an artificial person, तो कोई भी body corporate, जो की बनाई company, यानि की foreign companies, जो की India के laws के हसाब से नहीं बनती, companies act 2013, उसके हसाब से नहीं बनी होगी, बाहर की किसी law के हसाब से बनी होगी, facebook की बात करिए, बाहर की company, US की company है, तो वह वहां की laws के हसाब से बनी होगी, उस foreign company को भी India के act के हसाब से company ही बोला जाएगा, चाहे वो बाहर किस इसी भी form of organization की तरह बनी हो, आगे देखिए, any institution, association और body which is accessible, यानि कि आज के time पर accessible है, या फिर accessible थी, was assessed as a company, company की तरह accessible आज के time पर है, या फिर पुराने जमाने में company की तरह accessible थी, कहां पर in any assessment year under the Indian Income Tax Act 1922, year पर गौर फरमाईएगा, Indian Income Tax Act की बात हो रही है, Income Tax Act 1961 की बात नहीं हो रही है, ये पुराने आक की बात हो रही है, जो कि अंग्रेजों के जमाने में लगा करता था, उस time पर भी Income Tax Act 1961 आने से पहले ऐसा नहीं था, उस time पर income tax लगता है नहीं था, लगता था, लेकिन अलग-लग act से लगता था, तो उस time पर जो पुराना act हुआ करता था, ये बाला, अंग्रेजों के जमाने का, अगर उसके यसाब से भी आप company की तरह assess हो चुके हैं, और आज के time पर, same form of organization की तरह business कर रहे हैं, तो आज भी आपको क्या बोला जाएगा, company बोला जाएगा, अभी भी क्या माने जाएगे, company ही माने जाएगे, ठीके जी, lastly, कोई भी institution, body of a association, चाहे वो incorporated हो या पर नहीं हो, चाहे Indian हो, चाहे नहीं हो, जिसको हमने declare कर दिया है, किसने declare कर दिया है, CBDD के general order ने या पर special order ने, CBDD मतलब Central Board of Direct Taxes, बताया था ना, income tax के professionals, जो भी सरकार की side से बैठे होते हैं, वो इस particular organization में बैठे होते हैं, तो इसने, अगर कोई भी order pass करके बोल दिया है, चाहे general order या पर special order, कि ये इनसान क्या बोला जाएगा, company माना जाएगा, तो चाहे तुम कुछ भी हो, चाहे तुम individual हो, चाहे partnership firm हो, चाहे कुछ भी हो, अगर हमने specifically लिखके बोल दिया, कि तुम्हें company माना जाएगा, for the purpose of income tax act, तो तुम company बन जाओगा, ये point जो है, वो इतना जादे important नहीं निकल किया था, ये order pass करा गया था, इस इंसान को आज के time पर company माना चाहता है, आपको ऐसे कुछ पढ़ने की ज़रग नहीं है, तो मोटे मोटे तॉर पे, इन दोनों कमनी दिमाग में रखिएगा, ये दोनों comparatively इतने important नहीं है, mark कर लिजे, this is, ये फिर उसको मद mark करिए, सारी चीज़े आपके लिए category A है, unless मैं कुछ भी आपको लिखके बता दू, ये आप mark कर लिजे, this is category B, not very important, बाक B भी नहीं, C mark करिए, अब होगा क्या category A, B, C mark करने से, मैं बहुत जगाओ आपको बताऊंगा, ये चीज category C है, ये चीज category B है, ये category A है, आपको मैं कोई भी चीज नहीं बोलूँगा, straight away छोड़ के चले जाओ, क्यों जितनी भी चीज़ आपको पढ़ाई जारी हैं, सब आपके module में, ICA के study material में, तो पूछी तो देखे जा सकती हैं, कभी भी दमाग भूमा examiner का, तो टेड़ी मेरी चीज़े पूछने वाला है, सेंस नहीं बनती हैं पूछने के, लेकिन पूछ सकता है, बच स्टिल, आपको जब भी prioritize करना है, कि सर टाइम की कमी बढ़ रही है, अगर बिल्कुल ही टाइम बच जाता है, सारे subjects complete हो गए हैं, इसको भी by hard learn कर लीजएगा, otherwise पढ़िए, questions में जितना apply होता है, उतना देखिए, otherwise learn करने के आपको ज़र रही है, उससे ज़्यादा learn करने की ज़रत नहीं है, यह आप देखेंगे, question में बिल्कुल भी use नहीं होंगे, यह होंगे, तो कोई भी foreign company, या पर Indian company, दोनों को ही बोला जाएगा company, अब जानते हैं Indian company, किसका मतलब क्या होता है, यहाँ आपको बताया गया, point number B, classes of companies, कौन से page में हम चल रहे हैं, page number 2.2, यान की chapter number 2 का page number 2, ऐसे ही कर करके, 238 pages में पूरा syllabus आपका खतम हो जाएगा, चलिजी, आगे बढ़ते हैं, Indian company, किसको बोला जाता है Indian company, जिसको हमने उपर cover कर लिया था और बोल दिया था, यह तो company कहलाई जाएगी, देखिए, as per section number 226, an Indian company means a company which satisfies both of the following, means का मतलब क्या होता है, दोनों ही satisfy करोगे, तब ही जाके आप Indian company कहलाओगे, नहीं तो नहीं कहलाई जा सकती, क्यों exhaustive definition है, इलुस्टेटिव नहीं है, तो दोनों condition satisfy करनी है, दोनों की दोनों, क्या क्या conditions हैं, companies formed and registered under the Companies Act 2013, latest जो हमारा India का Companies Act है, उसके तहत आप form होए हो, and register होए हो, और उसके साथ-साथ एक और condition, आपका जो registered office है, या पर principal office है, वो कहाँ पर होना चाहिए, इंडिया के अंदर होना चाहिए, दोनों satisfy करोगे, इंडिया कैसा आप से Indian company कहला होगे, दोनों में से एक भी अगर satisfy करने से चूग गए, Indian company नहीं कहला होगे, तो दिमाग में आए, सर Companies Act 2013, ये तो अभी अभी आया, इससे पहले Companies Act 1956 हुआ करता था, वो सकता है, इसके बारे मैं आपको पता हो, वो सकता है, नहीं पता हो, मैं आपको पता रहूँ, तो कोई भी company जो 1956 और 2013 के बीच में बनी थी, तो सारी companies को आप Indian company बोलने हैं नहीं वाले, नहीं, ऐसा नहीं है, नीचे बाला पाट भी तो पड़िए, अगर इनका भी रेजिस्टर्ड प्रिंसिपल ओफिस इंडिया के इंदा निकल किया आ जाता है, इन में से किसी का भी, इनको भी Indian company बोला जाएगा, यानि कि second condition, इससे तो आप नहीं बच सकते, ये तो satisfy हो नहीं पड़ेगी, तब जाके आप Indian company बनेंगे, लेकिन अगर पहली condition नहीं भी satisfy कर पाते, उपर cover नहीं भी हो पाते, chances हैं, आप अभी भी Indian company बन सकते हैं, अगर आप नीचे इन में से किसी भी conditions को satisfy कर देते हैं, पर यहाँ पर क्या लिखा है, और है, या तो ये, या तो ये, या तो ये, तीनों में से एक भी satisfy कर दो, क्योंकि दूसरी condition भी आपने satisfy कर दी है, आप बन जाएंगे Indian company, तो नीचे की conditions देखे, कोई भी corporation जो भी establish करी गए है, by or under a central state or provincial act, जैसे की financial corporation और state road transport corporation, ये कैसे बनाई जाती है, सरकार के acts के द्वारा बनाई जाती है, तो कोई भी organization जो कि सरकार के किसी भी act के द्वारा बनाई गई है, even if not companies act 2013 or 1956 or any other such act, तो आपको क्या बोल जाएगा, क्योंकि आप इसके तेहत बनाए गए है, आपका registered principal office इंडिया के अंदर है, तो आप क्या कहलाएंगे, Indian company. Next is, any institution, association or body which is declared by the board to be a company under section number 217, यानि की, उपर हमने जब 217 पढ़ा था, तो मैंने आपको बताया था ना, जिस भी इंसान को declare कर दिती है, CBDD की तुमें, हम order के थूँ बोलते हैं, तुम्हें company माना जाएगा, तो तुम्हें company ही माना जाएगा, ऐसे इंसान को अगर declare करके order से बोल दिया गया है, तुम्हें company ही माना जाएगा, तो तुम कैसी company मन जाओगे, Indian company मन जाओगे automatically, लेकिन उसके लिए condition उसको भूल मत जाएगा, नहीं तो गलती कर बैठेंगे, हर केसे आप Indian company नहीं बनेंगे, सिर्थ तब ही बनेंगे, जब आपका registered या फिर principal office कहां पे हो इंडिया के इंदर, ये condition के साथ साथ इस condition को भी याद रखिएगा, mostly students इसको तो याद रखते हैं, इसको भूल जाते हैं, मत भूलिएगा नहीं, तो paper में गलती कर बैठेंगे, आगे तेखे, कोई भी company जो की form and register हुई है under any law relating to companies which was or is in force in any part of India, example की तोर पे अगर आप companies at 1956 उसके तहट register हुए थे, तो भी आप बच जाएंगे इस वाले point की वरे से, ये plus ही, दोनों satisfy कर दीजे, आप क्या बन जाते हैं, Indian company बन जाते हैं, any law for the time being enforced, जो की लगता है, in the state of Jamo and Kashmir, और यहाँ पे in the state of क्यों काड़ दिया गया, क्योंकि अभी अभी recent, पी last year में हुआ क्या है, री organization हुई है, जो की एक state हुआ करती थी, इसको convert करके, दो union territories में convert कर दिया गया है, पहली union territory आपकी निकल के आई, Jamo and Kashmir, दूसरी निकल के आई है, ले, तो दोनों क्योंकि आज के time की union territories बन गई हैं, पुराने जो words हुआ करते थे, the state of, ये amendment से हटाए गए हैं, बहुत latest amendment है, चैसलन करिएगा, कि यहाँ पर state नहीं आने वाल, जमन कश्मीर आने वाला है, और इनी लोग for the timing info, जो की कहाँ पर लगता है, union territories में लगता है कौन सी, दादर नागर हवेली, दमनें दियू, या फिर पॉंटी चैरी में, और in the state of Goa, यहाँ पर भी कोई भी law लगता है, उसके तहट कोई भी company register हुई है, और उसके साथ साथ उनका register, या फिर principal office कहाँ पर इंडिया के अंदर है, तो उसकेस में क्या होने वाला है, आप सीधा सीधा कहलाएंगे, कोई भी Indian company, अब यह वाला point, not very important, यह दोनों आप उपर उपर से पर सकते हैं, थोड़े important है comparatively, ठीक है जी, चलिए, आगे बढ़ते हैं, a domestic company, domestic company किसको बोला जाएगा, it means, means मतलब इनको ही बोला जाएगा domestic company, तुमारे हिसाब से जो भी तुमारे दमाग में चल रहा हूँ, इसको domestic हम बोल सकते हैं, इसको नहीं बोल सकते, खुद के अपने हिसाब से दमाग के घोड़े मत दोड़ाएगेगा, जितना हम बता रहे हैं, उतना ही दिमाग को चलाएगेगा, तो इनको बोला जाएगा domestic company, किनको कोई भी Indian company को automatically बोला जाता है domestic company, अगर आप Indian company बन जाते हैं, 226 के अंदर cover होनी की वज़े से, आप domestic company भी कहलाएगे, यानि कि एक ही company दो-दो चीज़े कहलाएगी, बिल्कुल, Indian company भी कहलाएगी, domestic company भी कहलाएगी, same company अगर आप यहाँ पर आ जाते हैं तो, जिसकी बरिशों से होगा क्या, पूरे income tax act में हमने जहां पर भी बुला होगा, यह यह provision Indian company पर लगेगा, यह provision domestic company पर लगेगा, तुमारे उपर दोनों ही provisions लग जाएगे, क्यों, तुम Indian company भी हो, domestic company भी हो, अब अगर एक ही चीज़ दोनों पर apply करनी थी, तो दोनों को एक ही term देते थे, दो-दो terms बनाई क्यों, यह domestic company के अंदर Indian company के लावा, एक और company को हमें डालना था, तो अगर आप Indian company हैं, आप कह रहेंगे domestic company, और उसके साथ साथ अगर आप Indian company नहीं भी हैं, तो भी आप domestic company बन सकते हैं, कैसे अगर इसको satisfy करते थे हैं तो, a company which in respect of, IR होगा मतलब क्या होता है, in respect of, पूरे material में आपको ये short form देखने को मिलेगी, समझ जाएगे का मतलब होता है, in respect of, a company which in respect of, its income which is liable to income tax, has made prescribed arrangements, prescribed का मतलब क्या होता है, income tax rules में आपको देखने को मिल जागा, क्या क्या arrangements करने पड़ेंगे, पूरे act में, not just income tax act, income tax act, GST act, customs act, companies act, contracts act, वगेरा वगेरा, कोई भी act की बात करिए, अगर आपको ये word देखने को मिल जाता है, act के अंदर किसी भी section में, तो उसका मतलब होता ही, जो भी corresponding rules बनाए गए है, act के तहर्र, उन rules के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, कि ये चीज क्या होने वाली है, मैंने आपको बढ़ाया था है, जब मैंने आपको structure बताया था, income tax law कैसे बनाया गया है, तो मैंने आपको बताया था, कुछ छोटी मोटी चीज़े rules के अंदर डाल दी गई है, कैसे, act में लिख देते हैं, notification से rule निकाले जाते हैं, और rule में बता दिया जाता है, कि हमें जो power मिली थी, उसको utilize करके हमने ये provision बना दिया है, in the income tax rules 1962, चब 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 समझा रहा है, दिमाग में थोड़ा थोड़ा बैट रहा है, थोड़ा थोड़ा बैटना चाहिए, ये पूरा detail में बठा दूँगा, जब तक पूरा मारा income tax complete होगा, चलिज़े, आगे बढ़ते हैं, इंक्लूडिंग देविडेंट जो भी दिया जाता है, परेफेरेंट शेर्स पे, विदिन इंडिया, आउट अप सच इंकम यानि की, जो भी कंपनी है, कौन से अरेंजमेंट्स आपके सिरेबस का बाठ नहीं, ना ही इंटर लेवल पे, ना ही पाइनल लेवल पे, लिकन अगर जो भी हम आपको अरेंजमेंट्स बताते हैं, कल को income taxones में, वो आपने इंडिया में कर दिये हैं, उस case में क्या होगा आपने जो भी arrangements कर दी इसकी वज़से सरकार आपको बोलेगी आप बन जाते हैं domestic company क्यों अगर आप बाहर की ही company होते तो आपने इंडिया में कोई भी arrangements नहीं करे होते payment के लिए वो बाहर करे जाते हैं क्योंकि आप इंडिया में काम कर रहे हैं तो आपके major shareholders इंडिया के होंगे जिसकी वज़स आपको बोले के जा रहा है हो सकता है आप बाहर incorporate होए हो आप Indian company की definition को satisfy नहीं कर रहे हो still आपको domestic company तो बोले जाएगा और पूरे के पूरे आक में जो भी provisions किसी भी domestic company लगते हैं वो तुम पर भी लगने वाले हैं ठीक है इतना आपको बत आए गया सारी companies यह सारी बोले जाएंगी इनको company बोला जाएगा जो भी company आपकी domestic company नहीं बन पाती उस company को क्या बोला जाएगा आप सीधा सीधा बन जाते हैं एक foreign company तो यानि कि अगर मैं summarize करने के लिए चार्ट बनाना चाहूं तो देखिए ऐसा-एसा कूछ चार्ट निकल हैं तो भी domestic तो बन पाएंगे अगर आप यह satisfy कर देते हैं तो यानि कि आपकी income जिसपे इंकम tax लगने वाला है उसको इंडिया में distribute करने के लिए पे करने के लिए आपने इंडिया में क्या कर दी हो प्रस्क्राइब arrangements कर दी हो तो भी आप कहलाएंगे domestic company अगर तुम दोनों में ही cover नहीं हो पाते हैं यानि कि domestic company नहीं बन पाते हैं लेकिन company बन गए हो section 217 के एसाप से तो उस case में तुमें बोला जाएगा foreign company है as per section number 223a section number learn करने की बिल्कुँ ज़रुत नहीं है तीनों में से किसी भी cases में लेकिन provision बिल्कुल learn करना पड़ेगा by heart करना पड़ेगा क् जाके पूरे के पूरे income tax act में यही terms देखने को मिलीगी domestic company पर यह लगता है Indian पर यह लगता है foreign पर यह लगता है अगर यह नहीं पता होगे तीनों में difference क्या है तो आप चीज़े रट जाएंगे और paper के लिए डंक से answers दे नहीं पाएंगे और paper में बहुत खेला जाएगा इ चाहिए कि बैस अब इसमें दोनों आती हैं अगर domestic company यह हुई तो तो लग जाएगा अगर यह हुई तो नहीं लगेगा ऐसा मुझे answer देना पड़ेगा लेकिन वो answer तो तब देंगे ने जब इतनी clarity होगी domestic Indian में difference क्या है तो दोनों चीज़े अपने दिमाग में डालिएगा normally किसी भी इंसान से चलते फिरते इंसान से पूछेंगे Indian company, domestic company दोनों में difference बताओ, कोई नहीं बता पाएगा, दोनों से मिला sound करती हैं लेकिन आप professionals हैं, आपको definition बताई गई है, यहाँ पे 226 के अंदर आपको पता होना चाहिए, दोनों में difference गया और बिलकुल अच्छे से बता होना चाहिए, learn होना चाहिए, तो चली हाएगे से आज की class को हम यहीं पे खतम करते हैं, sufficient time हमने लगाया multiple चीजों को समझने में, अच्छे से समझा सारी चीजों को, हमने दो चीज़े cover कर ली है, chapter number 1 जहाँ पे आपको overview दिया गया, पूरे के पूरे income tax law का, वो भी detail में मैंने आपको बताया, multiple चीजों logics के साथ हमने देखी, मस्ती करते करते देखी, उसके बाद chapter number 2 के अंदर, residential status को अभी तक हमने start भी नहीं करा है, जिसके लिए chapter है, अभी हमने बस यह देखा है, person का मतलब क्या होता है, क्योंकि वो ही नहीं समझाएगा, तो आगे जाके मैं को बताऊंगा, individual का residential status ऐसे निकाला जाता है, हेच एफ का ऐसे निकाला जाता है, company का ऐसे निकाला जाता है, और आपको पता ही नहीं होगा, हेच एफ हो था क्या है, company होती क्या है, individual होता क्या है, तो इससले पहले हमने यह देख लिया है, person का मतलब क्या होता है, पूरह detail मे मेरी आपसे expectations क्या हैं, हमेशा की तरह वही expectations होने वाली हैं, जो कि GST में थी, कि अभी तक आपको जितना पढ़ा दिया गया है, उसको अच्छे से learn कर लीजेगा, कोई भी doubt आता है, सीधा मुझसे class खतम करते ही, पूछ लीजे, वहीं पर मैं आपको rectify कर दूँगा, within a day आपक class में मिलना है, with all of that, जो भी हमने पढ़ लिया था भी तक, वो learn होना चाहिए, ताकि आगे आपको अच्छे से समझ आने लग जाए, तो अगली class में मिलते हैं, यानिक नेक्स class में, in the lecture number 2, we'll start with the remaining portion of this chapter, take care of yourself, goodnight, bye-bye.